Vlookup के ऊपर तीन घंटे का वीडियो। अब आप सोचोगे कि ऐसा क्या है vlookup में कि भाई मैंने एक vlookup के ऊपर पूरा पिक्चर ही बना डाला। जी हाँ दोस्तों, एक पिक्चर ही मैंने बनाया है, लेकिन ये पिक्चर बहुत काम का है। ये जो वीडियो है vlookup का, ये है कंप्लीट vlookup का एक्सप्लेनेशन। Vlookup अगर आप बिल्कुल नहीं जानते तो वहां से इस vlookup की शुरुआत है, यानी कि vlookup को मैं जीरो से हीरो बनाने तक लेके जाने वाला हूं आपको। Vlookup बेसिक एक्सप्लेनेशन है, जैसे कि vlookup के अंदर lookup value, table array, column index number या फिर रेंज लुकअप क्या होता है, vlookup में table must be sorted in ascending order, ये डेफिनेशन क्यों दी गई है, इसका भी मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है। कल जाकर अगर आप कोई इंटरव्यू अटेंड करो और वहां पे आपको पूछा गया कि vlookup थियोरेटिकल एक्सप्लेन करो, तो उसे कैसे एक्सप्लेन करना है ये भी मैंने इस वीडियो में बताया है। साथ ही में मैं आपको बताऊं कि vlookup के अंदर हम एमआईएस रिपोर्ट भी बना सकते हैं, ये भी आपको पता चलेगा कि vlookup के अंदर एमआईएस रिपोर्ट, ये भी एक एग्जाम्पल मैंने एक्सप्लेन किया है। टोटल फिफ्टीन एग्जाम्पल है। Vlookup के अंदर रिवर्स vlookup कैसे करते हैं, vlookup के अंदर नेस्टेड vlookup क्या होता है, vlookup के अंदर डबल vlookup क्या होता है, IFERROR क्यों यूज किया जाता है, vlookup में मैच एंड इंडेक्स यूज होता है कि नहीं होता है, vlookup में चूज फॉर्मूला का यूज क्या है, चूज का बेस्ट यूज भी vlookup में हम सीखने वाले हैं। और इतने सारे कॉम्बिनेशन मिला के vlookup आखिरकार हम क्यों कर रहे हैं, रियल जॉब प्रैक्टिकल क्वेरीज क्या होती है vlookup की, ये भी इन 15 एग्जाम्पल में मैंने कवर की है। मैंने vlookup के यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस देखे और उसमें मैंने देखा कि उन्होंने बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन करना छोड़ी है, तो जो उन्होंने छोड़ी है वो मैंने पकड़ी है। आई मीन टू से मैं वो सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो अगर आप चाहते हैं vlookup पूरा सीखना, आप चाहते हैं vlookup में मास्टर बनना, आप चाहते हैं अपनी कंपनी में अपना इंप्रेशन जमाना और आप उम्मीद करते हैं कि आपका बॉस आपको थोड़ी सी सैलरी बढ़ा दे, तो आपको पहले ये वीडियो देखना पड़ेगा कि जो आपको मास्टर बना देगा vlookup के अंदर। वीडियो देखोगे ना तो आप मुझे बोलोगे कि भाई Satish Sir ये बढ़िया वीडियो है। मैं खुद अपनी तारीफ नहीं कर रहा हूँ, आप ही तारीफ कीजिए कमेंट में, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैंने इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत मेहनत ली है, अपना हंड्रेड परसेंटेज दिया, तो आप अपना हंड्रेड परसेंटेज दे दो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके। दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब कुछ कीजिए, लेकिन अभी पहले ये वीडियो तो देखिए। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ आज का ये vlookup का तीन घंटे का वीडियो। मैं Satish Learn More चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं, आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब और बेल आइकन पे तो क्लिक कीजिए। साथ ही में मैं आपको बताऊं कि हमारी एक वेबसाइट है जो कि आपको ज़रूर चेक करनी चाहिए, जिसका नाम है Learn More pro dot com, जिसके ऊपर चल रहे ढेर सारे कोर्सेज के ऑफर। और ये कोर्सेज टैब पे जब जाओगे वेबसाइट को विजिट करके तो आपको यहाँ पे ढेर सारे कोर्सेज दिखाई देंगे, जो कि Excel एम I S का कोर्स है पूरा डिटेल में, फोटोशॉप कोर्स है, देन गूगल शीट का फुल कोर्स है, जिसमें गूगल शीट के अंदर जितने भी फॉर्मूलेज है वो मैंने एक्सप्लेन करने की यहाँ पे कोशिश की है। और पावर क्वेरी का भी कोर्स है, M I S plus power query का भी एक कंबाइन कोर्स है, और Excel का एक है बड़ा कोर्स जिसमें आपको मिलने वाले हैं लगभग डेढ़ सौ से ज़्यादा ट्यूटोरियल। अगर आप कोई भी कोर्स की इंफॉर्मेशन जानना चाहते हो तो उस कोर्स पे क्लिक करें। यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ excel के कोर्स पे मैंने क्लिक किया, ये ऑफर में चल रहा है फिलहाल। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है 150 प्लस वीडियो ट्यूटोरियल्स है, 150 प्लस प्रैक्टिस फाइल भी मिलेगी जो भी वीडियो में यूज़ की गई है। थ्री टेस्ट ऑन excel है, कोर्स कंप्लीशन Certificate भी मिलेगा, डाउनलोड और course videos, Excel shortcut PDF भी डाउनलोड के लिए मिलेगा, लाइफ टाइम एक्सेस है, thirty hours plus course content है इसमें। तो आपको ये कोर्स इसलिए इनरोल करना चाहिए क्योंकि ये इंस्टेंट एक्सेस है, जैसे आप खरीदोगे वैसे ही ये कोर्स स्टार्ट हो जाएगा। ये सारे वीडियो आपके लिए अनलॉक हो जाएंगे और ये सारे वीडियो मैंने न्यूली रिकॉर्ड किए हैं। बहुत सारे लोग मुझे सवाल पूछते हैं कि ये वीडियोज़ यूट्यूब के तो नहीं, नहीं दोस्तों, लॉकडाउन में मैं फ्री था और मैंने सोचा कि यार कुछ नया करते हैं, तो मैंने ये वेबसाइट स्टार्ट की और ये वीडियोज़ मैंने न्यूली रिकॉर्ड किए हैं और इसमें आपको सिक्वेंशियली सारी चीज़ें नई सीखने मिलेगी। आप यहाँ पे अनलॉक किया हुआ एक पहला वीडियो है जो कि ट्रेलर वीडियो, वो आप देख सकते हैं और बाकी भी यहाँ पे बहुत सारे वीडियोज़ है, आप देखेंगे तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको वो वीडियोज़ मिलते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे एडवांस excel के भी पूरे पार्ट, सारे फॉर्मूलाज को यहाँ पे एक्सप्लेन किया, आप खुद जाके चेक कीजिए। और कोर्स खरीदने से रिलेटेड कुछ भी क्वेरी है तो ऊपर सपोर्ट पेज मैंने दिया है, जिसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं how to buy course, why should you buy, course completion percentage issue वगैरह क्या है, या फिर how to download videos, practice files, और यहाँ पे आपको Certificate कैसे मिलने वाला है उसका फॉर्मेट भी मैंने दिया है, जो कि मैंने नया फॉर्मेट डिज़ाइन किया है, ये Certificate आपको मिलने वाला है। तो इतनी सारी चीज़ें जो कि आपको लाइफ टाइम एक्सेस के लिए, मतलब आपने आज कोर्स खरीदा, आप एक साल के बाद देखना चाहते हैं देख सकते हैं, दो साल के बाद देखना चाहते हैं देख सकते हैं, डाउनलोड भी करके रख सकते हैं और सारे सवालों का जवाब दिया। और कुछ और सवाल है तो यहाँ पे है व्हाट्सअप सपोर्ट, हमारी टीम आपको सपोर्ट करेगी या फिर मैं उस टाइम पर लाइव रहूँगा, आपको मैं हेल्प करूँगा, राइट। तो ये कोर्सेज में अगर आप इनरोल करना चाहते हैं तो इस वेबसाइट पे ज़रूर विजिट कीजिए, जो कि आपको कोई और वेबसाइट पे नहीं मिलेगी। इसकी गारंटी, इतने कम फीस में इतने बड़े-बड़े कोर्सेज आपको नहीं मिलने वाले हैं। तो जल्दी से इस कोर्सेज में आप इनरोल करो, 90 टू 95% डिस्काउंट चल रहा है, क्या पता ये ऑफर कब खत्म हो जाए। तो मैं मिलूंगा आपको कोर्स के पहले वीडियो में अगर आपने इनरोल किया रहेगा तो। फिलहाल यहाँ पे हम देखते हैं हमारा आज का vlookup का ये तीन घंटे का वीडियो। चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे बढ़ते हैं। सो, दोस्तों, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि हम vlookup basic to advance सीखने वाले हैं, तो इसके लिए मैं आपके सामने एक फाइल लेके आया हूं जहां पे 15 शीट्स है vlookup की, राइट। 15 एग्जांपल के साथ हमें इसे सीखना है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हमारा जो शीट है ये है Introduction ऑफ Vlookup. हम इस पार्ट में देखेंगे कि vlookup हम देते कैसे, देते क्यों है और उसका डेफिनेशन क्या होता है। अगर आपको इंटरव्यू में पूछा गया कि vlookup बताओ, जहाँ पे प्रैक्टिकल करके नहीं दिखाना है, जहाँ पे पहले आपको पूछा गया कि vlookup को पहले एक्सप्लेन करो, थियोरेटिकल एक्सप्लेन करो, तो वो कैसे करना है वो भी मैं आपको इस पार्ट में बताने वाला हूं। तो अगर ये पार्ट आप अच्छे से देखते हो फर्स्ट पार्ट, तो आपको आगे के पार्ट भी डेफिनेटली समझ में आएंगे, क्योंकि Introduction पार्ट बहुत ज़रूरी है।
तो यहाँ पे मैंने डेटा लिया है, अब डेटा का Introduction देख लेते हैं। यहाँ पे सेल्समैन आईडी है और सेल्समैन है, जो कि हमारे सेल्समैन के नाम आपको दिखाई दे रहे हैं। सेल्समैन में Shaktimaan, Iron Man, Superman, Thor, ये हमारे सेल्समैन है। क्या बात है, ये हमारे कंपनी में ये वाले प्रोडक्ट बेच रहे दिखाई दे रहे हैं। Iodex, Tiger toothpaste and so on, like Ratman यहाँ पे बेच रहा है। ये रैटमैन मैंने खुद ही जनरेट किया है, पता नहीं है कि नहीं है। <laughs> ओके, तो ऐसे बहुत सारे मैन है तो हमने रैटमैन भी ले लिया। झंडू बाम बेच रहा है, ये झंडू ये बाम बेच रहा है, I mean sorry Ratman Zandu balm बेच रहा है। ओके, तो यहाँ पे आपको अलग अलग जोन दिख रहे हैं और उनकी सेल्स क्वांटिटी दिख रही है। तो मैं चाहता क्या हूँ, मैं चाहता हूँ कि अगर मैं यहाँ पे सेल्समैन आईडी इनपुट करूँ, वो सेल्समैन आईडी जिसका है उस सेल्समैन का रिपोर्ट यहाँ पे आ जाए। जैसे मैंने यहाँ पे 1005 एंटर किया तो यहाँ पे बैटमैन आयोडेक्स बेच रहा है नॉर्थ सिटी में और सेल्स उसने 98 किया है। चलो यहाँ पे मैं लेता हूँ 1008, तो ये आ रहा है हिटमैन झंडू बाम बेच रहा है नॉर्थ सिटी में, 65 सेल्स उसने किया। तो ये डिटेल्स ऐसा आ जाए, या फिर मैं यहाँ पे एंटर करूँ 1007, तो यहाँ पे आ रहा है एंटमैन टूथ ब्रश बेच रहा है साउथ सिटी में और उसने बेचा है 32। तो ये रिजल्ट ऐसे आ जाए, ये vlookup आपके लिए काम करता है। सबसे पहले तो आपको प्रीव्यू दिखा कि vlookup कर क्या रहा है। अब vlookup क्या कर रहा है, ये कॉलम जो है इस कॉलम में से वो वैल्यू मांग रहा है आपसे। ये रहा vlookup आपसे ये वैल्यू मांग रहा है, ये आपने वैल्यू दे दी उसको, राइट। और उसके अकॉर्डिंग उस रो में, सपोज मैंने आपको 1008 इंटर करने के लिए कहा था तो आपने एंटर किया और उसके अकॉर्डिंग उस रो में जितनी भी, उस रो में आगे की कॉलम में जितनी भी वैल्यूज है वो डिस्प्ले कर रहा है, राइट। तो vlookup आपके लिए ये काम कर रहा है कि आप जो रो की वैल्यू इंटर कर रहे हो उस रो में जितने भी कंटेंट है आगे के कॉलम में, आगे के कॉलम में जितने भी कंटेंट है, ध्यान से सुनिए, वो सारे के सारे आपको ऐसे डिस्प्ले कर रहा है वर्टिकली या हॉरिजॉन्टल डिस्प्ले कर रहा है, वो आपके ऊपर आप कैसे दिखाना चाहते हैं, ये vlookup की मदद से कर रहा है। So V stands for vertical lookup. सबसे पहले तो ज़्यादातर हम वर्टिकल वैल्यूज़ देख रहे हैं यहाँ पे, तो वर्टिकल वैल्यूज़ के टाइम पे हम vlookup use करते हैं। अब ऐसे जो भी vlookup के साथ मैं चीज़ें अप्लाई करने वाला हूँ वही hlookup के साथ होती है जब आपका डेटा हॉरिजेंटल होता है। हॉरिजेंटल यानी कि ये सेल्समैन आईडी इधर है, सेल्समैन इधर है, प्रोडक्ट इधर है और ऐसे हॉरिजेंटल डेटा पड़ा हुआ है आपका, तो आपको hlookup use करना रहता है। फिलहाल आप vlookup समझ जाएंगे तो hlookup आसानी से यूज़ करेंगे क्योंकि वो हॉरिजेंटल डेटा पे hlookup होता है और ज़्यादातर डेटा हमारा वर्टिकल ही रहता है। कंपनीज में आप देखेंगे तो डेटा ऐसे ही मेंटेन किया जाता है, तो इसलिए वर्टिकल लुकअप या vlookup ज़्यादा यूज़ होता है। क्लियर है? अब हमने ये तो जान लिया vlookup यानी वर्टिकल लुकअप और वर्टिकल डेटा पे काम करता है और किस तरह से काम कर रहा है ये तो अब मैंने आपको बताया, लेकिन इतने नहीं, इसमें बहुत सारे अलग अलग ट्विस्ट है, आगे चलकर अलग अलग एग्जाम्पल में हम समझने वाले हैं। अब हमें इसमें क्या क्या चीज़ें होती है मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे vlookup का फॉर्मूला दूँ, ये चीज़ें मैं समझाने चाहता हूँ आपको। vlookup देने के दो तरीके हैं अलग अलग। एक इस तरह से आप vlookup formula यहाँ पे लिखिए। लिखने के लिए क्या करना है, किसी भी सेल में अगर आप इज इक्वल टू साइन लेते हो और उसके बाद vlookup ऐसे टाइप करते हो, vlookup दिखाई दे रहा है आपको, मैंने टाइप किया और मैं टैब बटन प्रेस कर रहा हूँ। Vlookup मैंने टाइप किया, टैब बटन प्रेस किया तो आपके सामने कीबोर्ड पे टैब बटन प्रेस करना है। Vlookup पूरा नहीं टाइप किया तो भी चलेगा, आपने वी एल टाइप किया तो भी ऑटोमेटिकली नीचे आपको फंक्शन दिखाई देता है। वी एल टाइप किया, टैब बटन, कीबोर्ड पे टैब बटन प्रेस करो, पूरा फॉर्मूला या फंक्शन आ जाता है।
अब ये जो फंक्शन है इसमें आपको दिखाई दे रहा है नीचे एक सिंटैक्स, vlookup का सिंटैक्स दिखाई दे रहा है, lookup value, table array, column index number, range lookup. ये चार चीजें vlookup में आपको जानना बहुत जरूरी है। सबसे पहले लुकअप वैल्यू यानी वो वैल्यू होती है जिसे आप ढूंढना चाहते हैं, राइट। आपको एग्जांपल मैं और एक बता देता हूँ। जैसे आप किसी कस्टमर केयर को फोन करते हैं, आपने फ़ोन किया रिलायंस एनर्जी में, रिलायंस इलेक्ट्रिसिटी आपके घर पे आती है, तो वहाँ पे आपने फ़ोन किया कस्टमर केयर को कि भाई हमारे घर की लाइट चली गई, तो वो सबसे पहले आपको क्या पूछते हैं, आपको पूछते हैं कि आपका मीटर नंबर दो, यानी आपके जो बिल नंबर रहता है, अकाउंट नंबर या बिल नंबर या मीटर नंबर जो भी है, वो आपको पूछा जाता है। क्यों? क्योंकि वो आपका डेटा उनके टेबल में देखते हैं कि वो भाई आप सही में कॉल किया तो आप उनके कस्टमर, रजिस्टर कस्टमर हो कि नहीं है, कौन सी एरिया से हो, वो सारी चीज़ें उनको पता चल जाती है आपके बस उस एक नंबर से, क्योंकि वो वहाँ पे vlookup लुकअप करते हैं आपकी वैल्यू को। और ऐसे बहुत सारी जगह पे यूज़ होता है vlookup कस्टमर केयर के डेटाबेस को हैंडल करने के लिए, आप बहुत सारी जगह पे अलग अलग आगे के एग्जाम्पल में पता चलेगा। तो मैंने एक सिनेरियो बताया आपको, तो आपको एक लुकअप वैल्यू प्रोवाइड करनी रहती है vlookup को, जो कि हमें देखनी उस वैल्यू के अकॉर्डिंग हमें आगे का डेटा मिलेगा, तो इसी को हम लुकअप वैल्यू बोलते हैं। क्लियर है लुकअप वैल्यू क्या होता है आपको सबसे पहले समझ में आया। अब लुकअप वैल्यू के बाद आता है टेबल एरे। टेबल एरे मतलब कौन से टेबल में आप देखना चाहते हैं इसे। अब जो लुकअप वैल्यू आप कौन से टेबल में देखना चाहते हैं, मतलब आपने जो लुकअप वैल्यू दिया है ये one zero eight, one zero zero eight salesman ID, ये कौन से टेबल में देखना चाहते हो? ये पूरा टेबल जो होता है ना, ये टेबल ये दिख रहा है आपको, salesman ID, salesman, product, zone और सेल्स, ये सारे कॉलम्स आपके लिए होंगे table array. Okay, so table array यानी वो टेबल जिसमें आप अपनी लुकअप वैल्यू चेक करना चाहते हो और जिसमें आपकी lookup value left most column में है। याद रखिए, फिर से मैं दोबारा बोल रहा हूँ, लेफ्ट मोस्ट कॉलम यानी सबसे लेफ्ट जो कॉलम आता है टेबल में, उसी में आपकी लुकअप वैल्यू होनी चाहिए। हाँ, आपकी कॉलम में ये वैल्यूज नहीं है लेफ्ट मोस्ट कॉलम में, राइट कॉलम में है, तो उसे हम रिवर्स लुकअप अप्लाई करेंगे। रिवर्स vlookup कैसे अप्लाई किया जाता है उसके लिए आगे एग्जाम्पल में हम समझने वाले ही है। लेकिन ज़्यादातर vlookup में आपको ये रही चाहिए कि भाई हमारी लेफ्ट मोस्ट कॉलम में ही चाहिए वो वैल्यू, तब आपको आसानी से vlookup यहाँ पे अप्लाई हो जाता है। और दूसरी चीज़, वो यूनिक होनी चाहिए। वो अगर रिपीटेड है तो उसके लिए क्या करेंगे, वो भी एग्जाम्पल है हमारे पास, लेकिन वो यूनिक होनी चाहिए, राइट। दो चीज़ें आपको समझ में, वो यूनिक है और लेफ्ट मोस्ट कॉलम में होनी चाहिए। ओके, क्लियर है आपको ये तो समझ में आया कि लेफ्ट मोस्ट कॉलम में रहना चाहिए और यूनिक होनी चाहिए। यूनिक यानी वो जैसे कि 1001 नंबर यहाँ पे एक ही बार आना चाहिए, बाद में सीरियल नंबर, तो आपको सेल्समैन आईडी, एक सेल्समैन को एक ही आईडी असाइन होगा तो यूनिक ही वो रहेगा वहाँ पे। ठीक है, टेबल एरे हमने जान लिया, लुकअप वैल्यू दोनों चीज़ें हमने जान ली। Column index number, column index number मतलब आप क्या चाहते हो कि आपने जो टेबल सिलेक्ट किया है, ध्यान से देखिए मैं कॉलम इंडेक्स नंबर के बारे में बता रहा हूँ। ये चीज़ें जो है थ्योरेटिकल है, लेकिन आपको प्रैक्टिकली समझ में आएगी जब हम इस फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे। तो पहले थ्योरी समझो थोड़ा सा, फिर प्रैक्टिकल आप समझ जाएंगे। तीसरी चीज़ हम कॉलम इंडेक्स नंबर को समझ रहे हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन लोगों को यहाँ पे रहता है कि कॉलम इंडेक्स नंबर क्या होता है। तो यहाँ पे हमारा ये टेबल है, ये पूरा का पूरा, यहाँ पे ये टेबल एरे है।
जो टेबल आपने सिलेक्ट किया है उस टेबल में हर एक कॉलम को यहाँ से शुरुआत करेंगे तो यहाँ पे इसका एक नंबर रहेगा, इसका दो नंबर, इसका तीन नंबर, इसका चार नंबर, इसका पाँच नंबर। कॉलम इंडेक्स नंबर हमारे लुकअप वाले जो वैल्यू है उस कॉलम से स्टार्ट होगा। ये दो नंबर रहेगा, ये तीन नंबर रहेगा और ये चार नंबर। आगे ऐसे टेबल में आपको पाँच आगे के जितने भी कॉलम है उसको वैसे इंडेक्स नंबर्स रहेंगे। इंडेक्स नंबर यानी वो ज़रूरी चीज़ है क्योंकि आप कौन से कॉलम में से वैल्यू देखना चाहते हैं, क्योंकि इस रो में ये रो अगर आप लेंगे तीन नंबर का तो इसमें एक ही वैल्यू नहीं है इस रो में। इस रो में आपको पहले तो आईडी तो मिल रहा है, ठीक है, इसके आगे आपको आयरन मैन का नाम चाहिए या टाइगर बाम का चाहिए या फिर नॉर्थ सिटी का चाहिए, ये चाहिए सिक्सटी फाइव। Are you getting? याद रखिए इस तरह से ये आपको चेक करना है गाइज। क्लियर है? मैंने आपको बताया कि ये कौन से कॉलम में चाहिए, वो कॉलम इंडेक्स नंबर रहेगा। एंड आखिरी आर्ग्यूमेंट्स जो होता है उसके अंदर वो आर्ग्यूमेंट्स है रेंज लुकअप, जो देख आपको यहाँ पे मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, range lookup. Column index number के बाद आता है रेंज लुकअप। तो रेंज लुकअप क्या होता है वो हम एग्जाम्पल में समझेंगे। दो टाइप के रेंज लुकअप रहते हैं, एग्जैक्ट एंड अप्रॉक्स मैच। तो अप्रॉक्स मैच और एग्जैक्ट मैच आगे के रेंज लुकअप के इस वाले पार्ट में देखेंगे, जो कि अलग सी शीट है हमारे पास, ठीक है। अब हमने vlookup के बारे में, आर्ग्यूमेंट्स के बारे में समझ लिया थोड़ा बहुत। अब vlookup के दो टाइप होते हैं, दो तरीके होते हैं। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे मुझे vlookup देना है, मैंने इसे डिलीट कर दिया इस डेटा को, और मैंने यहाँ पे नंबर टाइप किया एक वन ज़ीरो ज़ीरो वन, उसके अकॉर्डिंग मुझे यहाँ पे सेल्समैन का नाम डिस्प्ले करना है। तो मैं यहाँ पे कर्सर रखूँगा, जिसमें vlookup का फॉर्मूला देना है उस सेल्स में कर्सर रखिए, मैंने रख दिया। तो मेरा कर्सर है सेल्समैन वाले कॉलम के अंदर, याद रखिए मेरा कर्सर यहाँ पे मैंने सेल्समैन वाले कॉलम के अंदर रखा है। जो भी चीज़ें मैं हाईलाइट करके दिखाऊंगा ताकि आपका फोकस हो जाए कि हम क्या कर रहे हैं, फोकस बहुत ज़रूरी है, राइट। अब आपको यहाँ पे सबसे पहला तरीका vlookup लेने का मैं आपको बताता हूँ, आसान तरीका ये भी, एफएक्स पे क्लिक करना, इंसर्ट फंक्शन, ऊपर फॉर्मूला बार में यहाँ पे आपको एफएक्स नाम दिखाई दे रहा है, फॉर्मूला बार में एफएक्स। इस एफएक्स फंक्शन पे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। अभी क्लिक करते ही यहाँ पे आपको ये डायलॉग बॉक्स आ जाता है, आपके सामने एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स आ रहा है। इस डायलॉग बॉक्स में आपको vlookup यहाँ पे मिलना चाहिए, नहीं मिला vlookup, आपने पहले यूज़ किया रहेगा तो vlookup यहाँ पे मिल जाएगा, इसमें से अगर पहले यूज़ किया रहेगा तो, और नहीं यूज़ किया रहेगा तो यहाँ पे ऊपर ऑप्शन दिया है आपको कि यहाँ पे आप vlookup का अपना फॉर्मूला जो है मतलब आप टाइप कीजिए और सर्च कीजिए। तो मैंने यहाँ पे टाइप किया vlookup, ऊपर vlookup टाइप किया और गो बटन पे क्लिक किया। जैसे मैं गो बटन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आपको लुकअप से रिलेटेड फॉर्मूलाज आ रहे हैं। हमारा पहला फॉर्मूला आ रहा है vlookup, जो कि ऑलरेडी ब्लू में है, सिलेक्टेड है, और फिर हम ओके करेंगे। अब ये डायलॉग बॉक्स के बाद आपके सामने और एक डायलॉग बॉक्स आएगा, जैसे आप ओके करोगे। ये है हमारा फंक्शन आर्ग्यूमेंट्स वाला डायलॉग बॉक्स। बहुत सारे फंक्शन के आर्ग्यूमेंट्स ऐसे आप दे सकते हैं, लेकिन ये जो तरीका होता है ना, जो लोग नए हैं vlookup को नहीं जानते डिटेल में, उनके लिए ठीक है। आप एक बार vlookup में एक्सपर्ट बनोगे तो इस बॉक्स में जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप vlookup डायरेक्ट टाइप करके भी दे सकते हैं। लेकिन फिलहाल आप, मैं समझता हूँ कि आप बेसिक से vlookup सीख रहे हैं और आप जानना चाहते हैं कि भाई vlookup के लिए कैसे हम सिंटैक्स दे सकते हैं, कैसे हम आर्ग्यूमेंट्स दे सकते हैं।
तो यहाँ पे आपके सामने जो डायलॉग बॉक्स आ रहा है, इस डायलॉग बॉक्स में हम लुकअप वैल्यू देंगे, टेबल एरे देंगे, कॉलम इंडेक्स नंबर देंगे और रेंज लुकअप देंगे, जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी बता दिया है, राइट। तो लुकअप वैल्यू कहाँ है हमारी? लुकअप वैल्यू, लुकअप वैल्यू ये है। सो याद रखिए लुकअप वैल्यू हमारी जी टू में है। जी टू यहाँ पे मेरा सिलेक्टेड है, आपको दिखाई दे रहा है। और उसके बाद लुकअप वैल्यू सिलेक्ट हो गया, हमारा एक काम हो गया। टेबल एरे में कर्सर रखना है, नीचे कर्सर रखना है, याद रखिए बहुत सारे लोग कर्सर नीचे नहीं रखते, ये भूल जाते। टेबल एरे में कर्सर रखिए और इस टेबल को पूरा सिलेक्ट कीजिए। ए से लेकर ई कॉलम तक हमारा टेबल ये पूरा सिलेक्ट करना है। आपको लगता है कि यार ये जो डायलॉग बॉक्स है ये बीच में आ रहा है, तो यहाँ पे एक छोटा सा बटन आपको दिया है इस डायलॉग बॉक्स को मिनिमाइज करने के लिए। रेड बटन दिख रहा है ना, ये डायलॉग बॉक्स छोटा होता है आपके एक काम के लिए। आपको टेबल नहीं दिख रहा है सपोज, ये डायलॉग बॉक्स बड़ा आ रहा है, तो उस टाइम पर ये छोटे से बॉक्स पे ये रेड बटन पर क्लिक कीजिए, टेबल छोटा होता है। और आप इस सेल्समैन आईडी से लेकर ध्यान दीजिए, ये टेबल को मैं पूरा सिलेक्ट करता हूँ। अब देखिए इस रेंज को सिलेक्ट करने के दो तरीके हैं। एक तो मैंने ऐसा सिलेक्ट किया है ए वन से लेकर ई इलेवन, इससे क्या होगा, और दूसरा एक तरीका होता है सिलेक्ट करने का, एक ऐसा है कि ए से लेकर पूरा का पूरा आप ऐसा भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ए से ई कॉलम। ए से ई कॉलम में सिलेक्शन का बेनिफिट क्या है मैं आपको बताता हूँ। ए से ई कॉलम में जब आप सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे जितना भी डेटा आप बाद में भी ऐड करोगे, जैसे यहाँ पे वन जीरो वन वन ऐड करा आपने, तो भी वो vlookup की लिस्ट में मतलब सर्चेबल रहेगा या फिर आ जाएगा। ए से ई कॉलम, यानी कि इसे एक्सपांडेबल रेंज बोल सकते हैं आप। ये रेंज पूरा का पूरा एक्सपांड हो चुका है अभी। लेकिन आप चाहते हैं कि नहीं मुझे इतनी रेंज चाहिए तो मैं यहाँ पे कर्सर रखूंगा और मैं ऐसे ड्रैग करके इतना सिलेक्ट करूंगा। लेकिन आपका डेटा इतना ही है ऐसा ज़रूरी नहीं है, मैंने छोटा एग्जांपल लिया है, आपके पास यहाँ पे थाउजेंड्स ऑफ डेटा हो सकता है, राइट। तो उस समय में आप कर्सर यहाँ पे रखिए, कंट्रोल शिफ्ट यहाँ पे right arrow, control shift down arrow keyboard पे, control shift right arrow, control shift down arrow. दोबारा देखिए मैंने कर्सर यहाँ पे रखा है ए वन सेल में, आप देख सकते हैं कर्सर मेरा ए वन सेल के अंदर है यहाँ पे। और उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट होल्ड करके राइट एरो प्रेस कीजिए, कंट्रोल शिफ्ट प्रेस करके डाउन एरो प्रेस कीजिए। कंट्रोल शिफ्ट ये शॉर्टकट की है आपका सिलेक्शन जो है करने के लिए। तो आपने यहाँ पे किया सिलेक्शन और ए वन टू ई इलेवन ही आया है क्योंकि हमने उतना ही डेटा है हमारा, उतना ही सिलेक्ट किया है। अब आपको सिलेक्शन पता चला, आप दोबारा इस पे आ जाइए, ये छोटा बटन दिख रहा है आपको, यहाँ पे क्लिक कीजिए और जब आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे टेबल एरे सिलेक्ट हो चुका है। अब टेबल एरे मैंने इतना ही सिलेक्ट किया, आगे चलकर सिलेक्शन के और भी तरीके हमारे पास, हम सिलेक्शन को नाम भी दे सकते हैं, वो हम आगे देखने वाले हैं। तो यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर क्या है मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा अभी, क्योंकि हमें क्या चाहिए, सेल्समैन चाहिए। तो सेल्समैन कौन से कॉलम में है वो आपको देखना ज़रूरी है इस टेबल में। एक नंबर कॉलम में सेल्समैन आईडी, दो नंबर कॉलम में सेल्समैन, तो दो नंबर कॉलम में सेल्समैन है। ऑफकोर्स हम यहाँ पे टू लिखेंगे, फिलहाल के लिए आप टू लिखो, इसका तरीका अलग अलग है लेने का। तो टू लिखिए और यहाँ पे रेंज लुकअप लेना है हमें जीरो। अब यहाँ पे मैंने जीरो क्यों लिया इसके बारे में डिटेल एक्सप्लेनेशन होगा आगे दोस्तों। फिलहाल तो आप जीरो लिखो क्योंकि ये एग्जैक्ट मैच देगा, हमारा वैल्यू एग्जैक्टली मैच करेगा। दो मैच रहते हैं, एक एग्जैक्ट मैच, एक अप्रोक्सीमेशन मैच। जब आप जीरो लिखते हो और यहाँ पे फॉल्स लिख के आता है तो इसका मतलब होता है एग्जैक्ट मैच। यहाँ पे यहाँ पे फॉल्स भी लिख सकते हैं, यहाँ पे जीरो की जगह फॉल्स लिखेंगे तो भी वो फॉल्स बड़ा हो जाता है, इसलिए मैंने जीरो लिख दिया। फॉल्स और जीरो सिमिलर होगा। और वन लिखेंगे तो यहाँ पे आता है अप्रॉक्सीमेशन मैच, यानी कि ट्रू, वन यानी अप्रॉक्सीमेशन मैच। इसके बारे में जानना है तो ये नीचे का वाला पढ़ सकते हैं आप, अप्रॉक्सीमेशन मैच क्या होता है और एग्जैक्ट मैच क्या होता है। ओके, मैं उसके बारे में आपको आगे भी डिटेल समझाऊंगा, यहाँ पे नीचे दिया है आपको, आगे डिटेल में समझेंगे हम इसके बारे में। लेकिन यहाँ पे जीरो रखो और ओके करो और रिजल्ट चेक करो। देखो लुकअप वैल्यू हो चुकी है, टेबल एरे हो चुका है, कॉलम इंडेक्स नंबर हो चुका है और रेंज लुकअप होने के बाद ओके करो, यहाँ पे आपका आंसर आपको मिल रहा है, राइट। Vlookup का ये जो जवाब आपको मिल रहा है वो शक्तिमान है। और अगर आप यहाँ पे आईडी चेंज करते हो तो आपको सुपरमैन मिल रहा है। ग्रेट, आईडी सुपरमैन के सामने वाला जो दो नंबर कॉलम में वैल्यू है वो आपको डिस्प्ले कर रहा है। लुकअप वैल्यू जिस रो में से है उसी रो में से दो नंबर कॉलम में जो वैल्यू है वो आपको यहाँ पे मिल रही है, राइट। यही काम कर रहा है vlookup आपका। आपको अभी प्रोडक्ट निकालना है, आगे सारी चीज़ें निकालनी है, वो भी देखेंगे। लेकिन मैं आपको बताऊं कि यार vlookup आपको यहाँ पे ऐसा नहीं देना है। मतलब आपको यहाँ पे मैंने एफएक्स में से लिया था ना, अभी एफएक्स में गए हम यहाँ पे और एफएक्स में जाकर vlookup क्लिक करके फिर vlookup लिया, ऐसा नहीं करना है आपको। आपको vlookup क्या करना है, टाइप करना है। जैसे आप यहाँ पे इज इक्वल टू करते हो vlookup, यहाँ पे भी वही चीज़ें कर रहा हूँ मैं सेम। अब मैंने टाइप किया, टाइप करके देना है सारी चीज़ें, तो वैसे भी दे सकते हैं, ध्यान से देखिए क्या करना है। अब थोड़ा सा प्रो लेवल की तरफ बढ़ेंगे, राइट। तो लुकअप वैल्यू, लुकअप वैल्यू में यहाँ पे हम ये वाली लुकअप वैल्यू लेंगे, ध्यान दीजिए। एच फाइव मैंने लुकअप वैल्यू ले ली है क्योंकि अभी सेल्समैन आईडी वहाँ का ले ले या यहाँ पे ले ले, हमें अलग अलग तरीके से डिस्प्ले करना है बस। लुकअप वैल्यू यहाँ पे मैंने लिया। अब मैं यहाँ पे कॉमा करता हूँ, कॉमा जैसे मैं करूँगा तो इससे ये पता चलता है एक्सेल को या vlookup को कि भाई अभी हमें पहला आर्ग्यूमेंट मिल चुका है, हमें दूसरे आर्ग्यूमेंट की तरफ जाना है, राइट। अगर आप कोमा नहीं दोगे तो दूसरा आर्ग्यूमेंट यानी टेबल एरे हाईलाइट नहीं होगा, जो कि अभी हाईलाइट है, अभी आपको दिख रहा है वो हाईलाइटेड है, राइट। तो अभी आप टेबल एरे की तैयारी में लग जाओ। टेबल एरे के लिए मैंने आपको कमांड बताया था, आप कर्सर ए वन में रखो, यहाँ पे अभी कर्सर लाके यहाँ पे क्लिक करो, ए वन यहाँ पे दिख रहा है आपको। Control shift right arrow press कीजिए, control shift down arrow press कीजिए, देखिए क्या हो रहा है। Control shift right arrow, control shift down arrow, या फिर माउस से सिलेक्ट कीजिए सीधा, छोटा डेटा है तो ओके, ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है, यहाँ पे बड़ा डेटा है तो उसके लिए शॉर्टकट की मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ आपके लिए। अब टेबल एरे तो हो गया, चलो vlookup को ये भी पता चला कि टेबल एरे नहीं, अभी तक तो पता नहीं चला, जब हम कोमा देंगे तो vlookup को पता चल जाएगा कि टेबल एरे खत्म, right. A one to E eleven आपका टेबल है जिसमें उसे ढूंढना है वन जीरो जीरो सेवन, यानी कि ये लुकअप वैल्यू। अब वो पूछ रहा है कि कौन से कॉलम के, उसने ढूंढ लिया वहाँ पे है वो वैल्यू सपोज, लेकिन उसके सामने वाले कौन से कॉलम की वैल्यू वो दिखाए, कॉलम इंडेक्स नंबर पूछ रहा है। तो सेल्समैन का कॉलम नंबर है दो हमारे केस में, तो हम यहाँ पे लेंगे दो, राइट। और फिर कोमा, और यहाँ पे एग्जैक्ट मैच चाहिए। एग्जैक्ट मैच के लिए आप लिख सकते हैं यहाँ पे फॉल्स दिखाई दे रहा है, वहाँ पे लिख के भी आ रहा है। एग्जैक्ट मैच के लिए आपको, अब मैं कोमा दोबारा करता हूँ, एग्जैक्ट मैच के लिए फॉल्स लिखो। अप्रॉक्सीमेशन मैच के लिए ट्रू होता है और अप्रॉक्स मैच क्या होता है तो आगे के एग्जाम्पल में समझने वाले, इसलिए एग्जैक्ट मैच की तरफ जाओ, जीरो लिखो और एंटर करो। देखिए हर एक पार्ट को मैं डिटेल में एक्सप्लेन करने की यहाँ पे कोशिश करूंगा। मैं अपना हंड्रेड परसेंटेज दे रहा हूँ, तो आप भी अपना हंड्रेड परसेंटेज दो, मतलब प्रैक्टिस करने में जब आप प्रैक्टिस करो तो इस ट्यूटोरियल को, इस वीडियो को साइड में चालू रखो। Okay, got it. Now next, यहाँ पे मैं इसको क्या करूँगा, अभी मैं इसे ड्रैग करना चाहता हूँ, लेकिन अभी प्रॉब्लम क्या है, अभी एंटमैन का आंसर आ गया, ये भी मैं इसे हॉरिजॉन्टल ड्रैग करना चाहता हूँ। तो आप इसे हॉरिजॉन्टल ड्रैग नहीं कर सकते अभी के लिए, इसे भी हॉरिजॉन्टल वर्टिकल ड्रैग ऐसे नहीं कर सकते क्योंकि आपको जवाब नहीं मिलने वाला है, एरर आने वाला है। आप बोलोगे यार फिर तो vlookup मुझे बार बार देना पड़ेगा क्या, और ये अगर इसे हॉरिजॉन्टल भी ड्रैग करते तो इसका भी जवाब आने के चांसेस यहाँ पे नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि इसका रीज़न ये है क्योंकि हमारी जो लुकअप वैल्यू है वो जो है वो हमें पहले फिक्स करनी पड़ेगी। फिक्स का मतलब क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ, आप पहली बार जान रहे हो इसे। तो vlookup में फिक्स करना या excel में फिक्स करना मतलब क्या होता है कि इस वाले सेल में जो वैल्यू है वो जब मैं इस फॉर्मूला को हॉरिजॉन्टल ड्रैग करूँगा, ऐसे हॉरिजॉन्टल या ऐसे वर्टिकल ड्रैग करूँगा, तो ये वाली सेल में जो भी वैल्यू दिखाई दे रहा है एच फाइव या फिर यहाँ पे जो वैल्यू दिख रही है जी टू, ये वैल्यू हमेशा की तरह वही रहे। क्योंकि अगर आप नोटिस करोगे, जब मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, इसमें दिखाता हूँ, इस एग्जाम्पल में जब मैं इसे एक ड्रैग कर रहा हूँ तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि लुकअप वैल्यू एच सिक्स हो रही है, इसकी लुकअप वैल्यू क्या थी एच फाइव। तो हम सीरियल नंबर एंटर करने वाले हैं, मतलब सेल्समैन आईडी एंटर करने वाले हैं, और उसके अकॉर्डिंग मुझे एंटमैन मिल गया। तो यहाँ पे अगर मैं देखूंगा तो ये एच सिक्स हो गया, तो मैं तो एंटमैन नहीं एंटर करने वाला हूँ, ये एंटर करने वाला हूँ। तो जब मैं फॉर्मूला ड्रैग कर रहा हूँ तो मेरा ये वाला वैल्यू तो फिक्स होना चाहिए, साथ में ये भी रेंज फिक्स होना चाहिए। अब ये रेंज फिक्स क्यों होना चाहिए, ये भी देखो A two to E twelve आ रहा है और हमारा रेंज क्या है पहले का A one to E eleven आ रहा है। अगर मैं इसे और भी ड्रैग करूँ तो इसमें भी प्रॉब्लम हो जाएगा। नीचे वाले में देखो, लास्ट वाले में ये ए फोर से रेंज सिलेक्ट हो रहा है, ए फोर से देखो डेटा देखो क्या हो रहा है, ए फोर मतलब क्या हो रहा है, आधा ही डेटा आ रहा है, ऊपर का तो डेटा उसने लिया ही नहीं, तो ये गलत है। ये रेंज ऐसे नीचे क्या हो रहा है, रिलेटिव में आ रहा है। जब आप कोई भी फॉर्मूला excel में करते हो, आपने यहाँ पे फोर्टी फाइव लिखा है और यहाँ पे भी आपने कुछ लिखा है, और मैं आपको एग्जांपल दिखा रहा हूँ बस समझाने के लिए, और यहाँ पे आप चाहते हैं इसका एडिशन, तो आपने एक फॉर्मूला लगा दिया, ये दिस प्लस दिस, आपको पता है G five J J five K five, इनका एडिशन आ गया। जब आप इसे ड्रैग करते हो तो ऑटोमेटिकली excel बताता है कि ये रिलेटिव में है और रिलेटिव कर लेता है, क्योंकि by default Excel relative format लेता है, जे सिक्स के सिक्स। वहाँ पे जे फाइव था, ऑटोमेटिक excel को पता चला कि भाई इसके सामने की टोटल ये आ रही है, तो इसके सामने वाली टोटल ये लेनी चाहिए। excel खुद करता है रिलेटिव फॉर्मेट में, चेंज कर रहा है अपने आप को।
तो मुझे ऐसा नहीं करना है, मुझे रिलेटिव फॉर्मेट नहीं चाहिए, फिक्स फॉर्मेट चाहिए। तो मैं एच फाइव में कर्सर रखूंगा और मैं यहाँ पे एफ फोर की प्रेस करूंगा। एफ फोर की इस पे प्रेस करने से यहाँ पे डॉलर साइन ऐड होता है दोस्तों। डॉलर साइन आप शिफ्ट और डॉलर प्रेस करके भी दे सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कीबोर्ड पे एफ फोर प्रेस करो ताकि यहाँ पे डॉलर साइन आ जाए। डॉलर साइन दोनों तो दोनों को होनी चाहिए, मतलब एच को भी होना चाहिए और रो को भी होना चाहिए। रो है पाँच, राइट, रो है हमारा पाँच वहाँ पे उस केस में, और कॉलम है हमारा एच, तो एच कॉलम को भी डॉलर है, रो को भी डॉलर साइन है, और ये फिक्स हो गया। अब मैं एग्जांपल दिखाता हूँ आपको, मैं बस ड्रैग करके दिखा रहा हूँ यहाँ पे। अब आपको यहाँ पे कुछ मिलेगा, सबका आंसर एंटमैन आ रहा है। आप सब जगह पे देखोगे तो यहाँ पे एच फाइव ही है, लेकिन एक और दिक्कत आ रही कि ये ए थ्री हो रहा है, जो कि यहाँ पे देखेंगे तो ए वन है, राइट। तो ये रेंज को भी सिलेक्ट करो, पूरे रेंज को ए वन टू ई इलेवन को एफ फोर करो, पूरे रेंज को सिलेक्ट करके एफ फोर। और किसी भी फॉर्मूला में आ, अंदर जाना है फॉर्मूला पे तो डबल क्लिक करो या फिर उस सेल पे कर्सर रख के एफ टू बटन प्रेस करो, याद रखिए, राइट। तो यहाँ पे डबल क्लिक करो या एफ टू बटन प्रेस करो, उस फॉर्मूला को आप एडिट कर पाएंगे। एफ टू बटन कीबोर्ड से प्रेस करके एडिट होता है, एफ फोर से यहाँ पे फिक्स होता है, एफ फोर रेंज से यहाँ पे फिक्स हो चुका है। अब इस केस में मैंने ये पूरा पूरा रो और कॉलम दोनों फिक्स रखे, और जब मैं इसे ड्रैग, अभी तो ये ये एक ही आंसर बताएगा आपको, क्योंकि हमारे पास कॉलम इंडेक्स नंबर यहाँ पे एक ही है। यहाँ पे देखिए कॉलम इंडेक्स नंबर क्या है हमारे पास, कॉलम इंडेक्स नंबर हमारे पास बस यहाँ पे दो ही है। यहाँ पे भी कॉलम इंडेक्स नंबर क्या है, दो ही है, तो सबको तो एंटमैन ही बताएगा, एंटमैन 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 ही बताएगा। इस केस में भी हम वही करते हैं। यहाँ पे हमें क्या करना है, जी टू को फिक्स करना है, जी टू को फिक्स किया, और यहाँ पे भी इसे भी फिक्स करना है तो इसे सिलेक्ट करना है। मैं ये दो दो बार बता रहा हूँ क्योंकि हॉरिजॉन्टल केस में भी आपको कहाँ पे फिक्स करना है समझ में आएगा। और अभी इसे मैं ड्रैग करता हूँ, इसमें भी आपको सब जगह पे मिलेगा सुपरमैन, सुपर, राइट। लेकिन सुपरमैन सब जगह पे क्यों मिल रहा है भाई, प्रोडक्ट मिलना चाहिए। तो यहाँ पे क्या होगा, इस फॉर्मूला में जब जाएंगे तो ऑफकोर्स आपने क्या दिया है, कॉलम इंडेक्स नंबर दो दिया है, आपने सब में कॉलम इंडेक्स नंबर दो ही रहने वाला है। तो सब में कॉलम इंडेक्स नंबर अगर आप दो दोगे तो इसी कॉलम में से रिजल्ट आएगा। तो आपको हमें यहाँ पे चाहिए कॉलम इंडेक्स नंबर टू की जगह थ्री, तो मैं इस फॉर्मूला में जाऊंगा और टू की जगह यहाँ पे थ्री करूँगा, राइट। यहाँ पे तीन, देखिए टूथपेस्ट आ गया। यहाँ पे क्या रहेगा कॉलम इंडेक्स नंबर मुझे बताइए, चार नंबर कॉलम है इसका, क्योंकि इस जोन जो है उस टेबल एरे में चार नंबर पे है, और सेल्स जो है देखिए वो पाँच नंबर पे है, तो आपको उस पाँच नंबर आएगा। अब आपको बात समझ में आई होगी कि अगर मैं यहाँ पे कुछ चेंज करूँगा तो उसके हिसाब से बैटमैन, आयोडेक्स दिखाई दे रहा है आपको, और नॉर्थ सिटी और 98, ये जो दिख रहा है आपको Batman, Iodex, north city and 98, ये आपको हाईलाइट यहाँ पे मिल रहा है। तो इसमें क्या करेंगे, इसमें भी वही चीज़ करनी पड़ेगी, दो की जगह यहाँ पे तीन करना पड़ेगा।
तीन करना पड़ेगा, चार करना पड़ेगा, सॉरी यहाँ पे नीचे तीन करना पड़ेगा। तीन करेंगे तो तीन नंबर के हिसाब से तीन नंबर कॉलम में जो लिखा है है वो आ जाएगा। लेकिन ऐसा कितनी बार करते रहेंगे भाई मैन्युअली, ये तो दिक्कत की बात है ना, मैन्युअली करते रहेंगे तो आपका टाइम भी यहाँ पे वेस्ट होने वाला है। तो पहली चीज़ तो हमने समझी कि हमें फिक्स करना है, वो क्यों करना है वो हमने देख लिया, ड्रैग भी कर लिया हमने, लेकिन हमारा आंसर नहीं आ रहा है। तो अगर मुझे यहाँ पे जो कॉलम इंडेक्स नंबर मिल रहे हैं, ये वाली कॉलम इंडेक्स नंबर, ये मैं डायनेमिक बना दूँ, यानी कि यहाँ पे दो है अभी, तो दो मैं हटा के इसको सिलेक्ट करूँ, इस सेल को। देखिए इस सेल में कुछ नहीं लिखा है, एंटर करता हूँ तो एरर आ जाएगा, वहाँ पे कुछ नहीं आएगा। लेकिन इस सेल में मैं दो लिखता हूँ, इस सेल में मैं तीन चार पाँच लिख देता हूँ। ध्यान दीजिए मैंने क्या किया है, इस कॉलम इंडेक्स नंबर की जगह जो दो था उसकी जगह मैंने एफ सिक्स सेल ले लिया है, एफ सिक्स सेल पे क्लिक कर दिया। अब एफ सिक्स सेल में दो है तो बताएगा कि यहाँ पे इसकी वैल्यू दो आने वाली है, ऑफकोर्स ये दो बताएगा, तो दो के हिसाब से आंसर आ रहा है। और जब मैं इसे ड्रैग करूँगा तो आपको उस आंसर आ रहा है, वाओ तीन चार पाँच, क्योंकि यहाँ पे क्या कर रहा है वो एफ सेवन की वैल्यू उठा रहा है, यहाँ पे क्या कर रहा है वो एफ एट की वैल्यू ले रहा है, यहाँ पे क्या कर रहा है एफ नाइन की वैल्यू ले रहा है। आपको वहाँ पे पाँच है तो पाँच कॉलम इंडेक्स नंबर आ रहा है। और ये मैंने फिक्स नहीं किया है, यहाँ पे फिक्स करना भी ज़रूरी नहीं है वैसे भी, क्योंकि इसे फिक्स नहीं रिलेटिव रखना है, एफ सिक्स का एफ सेवन होना चाहिए आपको, यहाँ पे जो वैल्यू वो आनी चाहिए। तो ये एक कॉलम एक्स्ट्रा ऐड करके आप ये चीज़ों के ऊपर इस तरह से सोल्यूशन ले सकते हैं। इस कॉलम को चाहिए तो आप हाइड कर सकते हैं, लेकिन ये परफेक्ट सोल्यूशन नहीं है, आपका और डेटा जा रहा है, एक कॉलम एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ रहा है आपको, या फिर ये कॉलम डिलीट हो गया तो आपका फिर से वैल्यू एरर आने वाला है, तो ये तो वही प्रॉब्लम फिर से आने वाला है। तो कुछ और चीज़ें इसके लिए ढूंढनी पड़ेगी हमें। तो हम क्या ढूंढेंगे, मेरे पास एक सोल्यूशन है इसके लिए, मेरे पास एक नहीं दो तीन सोल्यूशन है जो आगे के एग्जाम्पल में हम समझने वाले हैं, लेकिन एक जो सोल्यूशन अभी मैं बता रहा हूँ आपके लिए बताता हूँ, सिंपल है। यहाँ पे देखिए, अब हम vlookup में थोड़ा सा एडवांस की तरफ जा रहे हैं कि vlookup को हम डायनेमिक कैसे कर पाएंगे। मैं ड्रैग करूंगा एक ही बार में तो सभी के लिए कैसे आएगा। ओके, तो ये हम देखने वाले हैं। Vlookup में हमने अभी तक vlookup का डिस्क्रिप्शन या डेफिनेशन नहीं बताया मैंने आपको। एक बार ये Introduction पार्ट कंप्लीट होते ही मैं आपको थियोरेटिकली vlookup कैसे एक्सप्लेन करना है डिटेल में बताने वाला हूँ। ओके, सो, uh, सबसे पहले करेंगे क्या गाइज, हम यहाँ पे करेंगे एक फॉर्मूला को एक्सप्लोर या समझ लेंगे उसको। मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ एक फॉर्मूला excel के अंदर का, row formula, row function row formula बोल सकते हैं आप इसे। अब excel में फंक्शन और फॉर्मूला क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ पहले ही। आप इसे फॉर्मूला भी बोल सकते हैं, फंक्शन भी बोल सकते हैं, लेकिन फंक्शन क्या होता है मैं इसका डिफरेंस बता देता हूँ, कल जाकर आपको इंटरव्यू में पूछा गया तो। फंक्शन यानी pre defined formula in Excel. यहाँ पे हम कोई भी मैथमेटिकल साइन नहीं लिखते, फिर भी हमें एक जवाब मिलता है, उसे हम फंक्शन बोलते हैं। याद रखिए, फंक्शन यानी pre defined formula in Excel. I will just show you. यहाँ पे ये जो है ना, this is not function, ये फॉर्मूला है।
क्योंकि J five plus K five यहाँ पे एक मैथमेटिकल साइन यूज़ किया गया है हमने। तो यहाँ पे एक excel में से प्री डिफाइन कुछ नहीं यूज़ किया हमने, plus plus sign, multiplication sign, minus sign कुछ भी यूज़ किया हमने, तो वो होता है फॉर्मूला, क्योंकि हमने वहाँ पे फॉर्मूला टाइप किया है। अगर मैं ये वाला एडिशन, ये वाला एडिशन मैं सम से करूँगा, अगर आपको excel में सम आता होगा, आता ही होगा आपको, आप vlookup सीख रहे हो तो सम तो आता ही होगा, मजाक कर रहा था, पूछ रहा था बस। यहाँ पे सम आपने लिया तो this is called a function, लेकिन ये वही काम कर रहा है, 110 ही रिजल्ट दे रहा है। सो फंक्शन एंड फॉर्मूला क्या होता है? Pre defined formula in Excel, पहले से डिफाइन किया हुआ फॉर्मूला है जो आपको एक टास्क करके देगा। जैसे सम आपको एडिशन का टास्क करके देता है, आपको एडिशन का फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, मतलब प्लस साइन लगाने की जरूरत नहीं, एडिशन का जो सिंबल है। So without using any mathematical sign we can get the result with using function, that is what our function. तो आपको फंक्शन समझ में आया होगा, pre defined formula in Excel. तो ये रहा पे रो नाम का एक फंक्शन है, ज़्यादातर लोग फॉर्मूला भी बोलते हैं इसे, मैं भी फॉर्मूला फंक्शन दोनों भी बोलता हूँ, तो आप इसे फॉर्मूला भी बोल सकते हैं। रो, रो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ तो यहाँ पे आ रहा है 9, ओके, इसमें मैं रो लिखता हूँ और open bracket close bracket, okay enter. ये रो जो है टेक्स नथिंग आर्ग्यूमेंट वाला फंक्शन है। अगर आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बोलेंगे इसे टेक्स नथिंग, यानी कि इसमें से, इसमें ब्रैकेट में हम कुछ नहीं लिख रहे फिर भी आपको रिजल्ट दे रहा है, क्योंकि टेक नथिंग फंक्शन है। टेक नथिंग मतलब कुछ भी नहीं लेता है, टेक्स नथिंग कुछ भी नहीं लेता है फिर भी रिजल्ट देता है, इसको देने की जरूरत नहीं कुछ भी। तो ये ऑटोमेटिक ले रहा है कि इसका रो नंबर क्या है। ये excel का इनबिल्ट फॉर्मूला है, इनबिल्ट फंक्शन है कि आपको रो नंबर बताता है। आप जिस रो में इसे टाइप करते हो वो रो नंबर बताता है। आप कोई भी रो ले लो, आप मैं यहाँ पे, यहाँ पे आता हूँ, नीचे यहाँ पे आता हूँ, चलो ठीक है, मैंने यहाँ पे रो टाइप किया तो उसका रो नंबर क्या है, देखिए 23 रो नंबर में हम टाइप कर रहे हो और वो बता रहा है इसका नंबर 23 है। अगर आप कॉलम के लिए वैसे करते हो, जैसे इस कॉलम में आके कुछ समझ लीजिए इस चीज़ों को, ये आगे कॉलम और रो ये वाला फॉर्मूला बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है आपको बहुत सारे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। सो कॉलम मैंने लिया, कॉलम टाइप किया अभी और एंटर किया, तो ये कॉलम नंबर 4 में आपने टाइप किया है, यहाँ पे इसके आगे भी कॉलम है दिखाई दे रहा है, डी मतलब कॉलम नंबर 4। और अगर आप इसे ड्रैग करते हो, आप कॉलम नंबर 5 में इसको लिखते हो, कॉलम नंबर 6 में लिखते हो, कॉलम नंबर है ना, ड्रैग करते हो तो ऐसा आने वाला है, कॉलम नंबर बताता है ये। तो आपको कॉलम नंबर भी पता चला, रो नंबर भी पता चला। अब यहाँ पे किसकी ज़रूरत है आपको, आप ऐसे ड्रैग करने वाले हो तो आपको उसे यहाँ पे रो में ज़रूरत है। यहाँ पे रो अगर आप साइड में देंगे तो कितना आ रहा है, देखिए रो आ रहा है 6, तो 6 तो मुझे नहीं चाहिए ना, हमें चाहिए यहाँ पे 2 चाहिए। Row index number, column index number यहाँ पे डिफाइन करनी है। हमारी जो कॉलम इंडेक्स नंबर है ये, ये कॉलम इंडेक्स नंबर का इस रो से संबंध क्या है, रो और कॉलम इंडेक्स। आप बोलोगे यहाँ पे तो कॉलम लिखा है, आप रो क्यों लिख रहे हो, क्योंकि इसका क्या संबंध है, ये कॉलम इंडेक्स नंबर हमें 2 3 4 5 ऐसे चाहिए, 2 से स्टार्ट करना है ये नंबर, राइट, क्योंकि हमारा कॉलम 2 है वहाँ पे इसका सेल्समैन का, तो हमें उसे 2 से स्टार्ट करना है ये कॉलम इंडेक्स को। तो यहाँ पे मैंने रो लिखा है तो ये तो 6 से स्टार्ट हो रहा है। अगर इस रो में मैं इस फॉर्मूला में थोड़ा सा कुछ ऐड करूँ, रो माइनस फोर, तो आपको क्या होने वाला है, 3 आने वाला है, 2 आने वाला है। और अगर मैं इसे ड्रैग करूँगा गॉट इट गाइज, ये क्या हो रहा है, row minus four, row minus four, row minus four, row कितना है इसका नाइन, नाइन माइनस फोर कितना आ रहा है फाइव। तो वही चाहिए था हमें, दो तीन चार पाँच, यही चाहिए था हमें। तो ये हमने जो लिया है ना, ये वाली चीज़, ये याद रखिए, ये यहाँ पे जो लिखा है मैंने, यही हम इसके अंदर लिखेंगे एफ सिक्स के अंदर, अलग सा नहीं लिखेंगे। एफ सिक्स की जगह हम यहाँ पे इसमें लिखेंगे। हम एक फार्मूला के अंदर बहुत सारे फार्मूलाज यूज़ कर सकते हैं। ये इसका एग्जांपल यहाँ पे आपको समझ में आया होगा। मैंने रो लिखा और रो माइनस फोर, अब मैंने फोर ही क्यों लिया है ये आपको डेफिनेटली समझा होगा। आगे और एक एग्जाम्पल के साथ मैं नीचे जो दिया है मैंने यहाँ पे, इसमें भी मैं आपको दिखाऊंगा कि वहाँ पे क्या आएगा। फिलहाल आप एंटर कीजिए और रिजल्ट देखिए कि हमारा रिजल्ट आ रहा है कि नहीं हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से। ओहो ग्रेट, बल्ले बल्ले हमारा रिजल्ट आ गया। इसे डिलीट कीजिए क्योंकि हमने डायरेक्ट उस फॉर्मूला को यहाँ पे लिखा है। ओ रो माइनस फोर आपको क्या देने वाला है आपको अच्छे से पता है, राइट राइट राइट। एक काम कीजिए, यहाँ पे लिखिए वन ज़ीरो ज़ीरो सेवन, वही लिख देते चलो। और मुझे यहाँ पे चाहिए तो यहाँ पे क्या फॉर्मूला रहेगा, V lookup, right, lookup value. सबसे पहले लुकअप वैल्यू फिक्स कीजिएगा, फिक्स का शॉर्टकट की बताइए F four, you know that, मैंने बता दिया पहले से, कॉमा, उसके बाद table array, where is our table, ये है हमारा टेबल, इसे क्लिक कीजिए, control shift right, control shift down, great, control shift right, control shift down, ये हमने कर लिया। यहाँ पे मैंने ये तो कर लिया रेंज, और रेंज के लिए एफ फोर प्रेस करेंगे, फिक्स कर देंगे, रेंज को भी एफ फोर प्रेस कर दो, देखिए रेंज को भी फिक्स कर दिया मैंने। उसके बाद नीचे आ गया फॉर्मूला, कोई बात नहीं है, कॉमा कीजिए, बस आगे बढ़ते रहिए। यहाँ पे देखो ए वन से ए इलेवन फिक्स कर दिया है, dollar sign, column index number. अब कॉलम इंडेक्स नंबर क्या रहेगा, थोड़ा सा इस तरफ जाते हैं हम, एक मिनट इसे डिलीट करते, ओके। अब कॉलम इंडेक्स नंबर क्या रहेगा बताइए मुझे, यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर क्या रहेगा, can you tell me. Column index number यहाँ पे रहेगा दो ही, कॉलम इंडेक्स नंबर दो ही लेना है। लेकिन कॉलम इंडेक्स नंबर दो कैसे आएगा, अगर मैं यहाँ पे रो लिखूंगा तो रो माइनस चार करके चलेगा क्या, फोर ही करेंगे या कुछ और करेंगे। देखिए ये देखना है आपको, ये कौन से रो में फॉर्मूला लिखा जा रहा है। पहला जो फॉर्मूला लिखा जा रहा था छः नंबर रो में था, तो उसमें से चार माइनस करने के बाद हमें दो मिले। तो अभी रो नंबर बारह में ये फॉर्मूला लिखा जा रहा है और ये रो क्या बताने वाला है, ये रो को अगर आप सिलेक्ट करते हो, ध्यान से देखिए, अगर आपको देखना है ये रो क्या बताने वाला है, तो इसे सिलेक्ट कीजिए और कीबोर्ड पे एफ नाइन प्रेस कीजिए। क्या बताएगा ये रो, ये बताएगा कि ये रो नंबर बारह है। कंट्रोल जेड करता हूँ मैं, कंट्रोल जेड, देखिए एफ नाइन आपको बताता है कि उसका मतलब उस फॉर्मूला का आंसर बताएगा, जितना फॉर्मूला आपने सिलेक्ट किया है एफ नाइन, उसे सिलेक्ट करके एफ नाइन कीबोर्ड पे प्रेस कीजिए, उतने फॉर्मूला का आंसर बताता है। अगर आप कोई फॉर्मूला के अंदर, एक फॉर्मूला के अंदर दूसरा फॉर्मूला यूज़ कर रहे हैं, फंक्शन यूज़ कर रहे हैं, तो उस टाइम पे आप उसे सिलेक्ट करके एफ नाइन प्रेस करके उसका जवाब देख सकते हैं। एक नई चीज़ याद रखिए, एफ नाइन प्रेस करके उतना ही जवाब देखिए, इसका जवाब आ रहा है बारह। कंट्रोल जेड कीजिए, एफ नाइन नहीं चाहिए मुझे।
रो बारह बता रहा है तो मैं इसमें से दस माइनस करूंगा तो दो आएगा और दो ही चाहिए मुझे, कोमा जीरो। हम अपना लॉजिक खुद बिल्ड करेंगे और लॉजिक बिल्ड करना ही सीखना है गाइज, क्योंकि फॉर्मूला जो है वो फॉर्मूला का सिंटैक्स एज इट इज़ है, लेकिन जब आप लॉजिक बिल्ड करना सीख जाते हो ना तो आप कोई भी ये लॉजिक, ये तो, ये जो बोलता है ना लॉजिक, कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हैं। लॉजिक है तो मैजिक है, <laughs> ये याद रखिए। तो एंटर कीजिए एंड आपका जवाब तो वही आने वाला है जो आना चाहिए, और ड्रैग कीजिए, डबल क्लिक कीजिए, whatever you want and see the result one zero zero five, you will get it. Got it guys. तो आपको ये तो पता चला, लेकिन अब बारी आती है आपके पास हॉरिजॉन्टल डेटा है तो भाई क्या करेंगे, तो भाई इसे डिलीट कर देते। भाई हमें क्या करना है, यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर तो देना है, लेकिन ये डेटा ऐसे ड्रैग नहीं हो रहा है, अभी वर्टिकल ड्रैग नहीं हो रहा है। वर्टिकल ड्रैग करेंगे तो रो था, अब हॉरिजॉन्टल ड्रैग करेंगे तो क्या आने वाला है आपको, उसमें मैंने आपको दिखाया कॉलम। ये कॉलम वाला फॉर्मूला यहाँ पे रखिए और कॉलम में आठ आ रहा है, इसका नंबर आठ है क्योंकि वो एक्चुअली स्टार्टिंग से काउंट कर रहा है। एच कॉलम आठ नंबर पे, आई कॉलम नौ नंबर पे, ये दस नंबर पे, ये ग्यारह नंबर पे। हमें आठ तो नहीं चाहिए, हमें चाहिए यहाँ पे दो, तो आठ में से कितने माइनस करने के बाद दो आएंगे, याद रखिए उतने माइनस कीजिए। यहाँ पे दो लाइए, आठ में से माइनस किए छः, दो आ गए, और आप इसे ड्रैग कीजिए, अभी आपको दिख रहा है अभी बरोबर है ना, नौ में से छः जाएंगे, दस में से छः जाएंगे, चार आएगा, और वही चाहिए तो वही आ गया। और वही चीज़ हम यहाँ पे देखिए, इस दो की जगह हम यहाँ पे यूज़ करेंगे कॉलम। गाइस समझ में आपको, कॉलम लिखेंगे हम यहाँ पे, कॉलम लिखेंगे और माइनस कितना था वही लिखेंगे जितना माइनस करना था, सिक्स माइनस करना है क्योंकि आठ नंबर पे है। एंटर कीजिए और यहाँ पे इसे ड्रैग करके देख लीजिए, आपको रिजल्ट मिल जाएगा, मिलना ही चाहिए। आप रिजल्ट चेक करके देख सकते हैं वन ज़ीरो ज़ीरो सेवन में एंट मैन टूथब्रश है, वही है, वही है भाई, वही है। ग्रेट, आपको ये चीज़ तो समझ में आई कि भाई होता क्या है vlookup. बेसिकली आपको Introduction पार्ट में मैंने ये चीज़ बताई कि vlookup को आप ऐसे कैसे ले सकते हैं, ऐसे ड्रैग करके कैसे ले सकते हैं, इसमें फिक्स क्यों करना है वो भी मैंने आपको बता दिया, फिक्स रेफरेंस क्यों करना है वो भी हमने सीख लिया। अब बहुत कुछ चीज़ें हैं जो Introduction में मुझे और भी बतानी है, लेकिन मैं पहले vlookup को अभी थ्योरेटिकली समझा दूं आपको, vlookup काम कैसे करता है, अगर आपको एक्सप्लेन करना पड़ा इंटरव्यू में तो, राइट। तो vlookup, it's vertical lookup, look for the value in the left most column of the table, look for the value in the left most column of the table. ये अंग्रेजी डेफिनेशन है, आप इंग्लिश इंटरव्यू में अंग्रेजी बता सकते हैं, हिंदी भी बता सकते हैं, it's up to you. But look for the value in the left most column of the table and return the same row value the column number you specify. याद रखिए ये अंग्रेजी समाचार है, उसे हिंदी में कन्वर्ट करके मैं ज़रूर बताना चाहूँगा।
तो अब यहाँ पे लेफ्ट मोस्ट कॉलम की जो वैल्यू है उसे वो चेक करने वाला है। Look for the value in the left most column of the table. पहले वो लेफ्ट मोस्ट कॉलम की वैल्यू देखेगा and return the same row value. Return यानी शो करेगा। Return the same row value the column number you specify. ये यही रो की अगर आपने ये वैल्यू दी है तो इसी रो की सेम रो की वैल्यू बताएगा, लेकिन जो कॉलम नंबर आप स्पेसिफाई करोगे, आप दो नंबर कॉलम दोगे तो दो का बताएगा, तीन नंबर दोगे तो तीन का बताएगा, तीन नंबर कॉलम का, चार नंबर दोगे तो चार नंबर कॉलम का बताएगा, पांच दोगे तो पांच का बताएगा, राइट। तो आपको ये डेफिनेटली समझा होगा। And by default table must be sorted in ascending order. यहाँ पे मैं एक बार काम कर देता हूँ, ये तो मेरी बाय ही हो चुकी है, मैंने बहुत बार क्लासेस में अपने पढ़ाया है स्टूडेंट्स को, तो याद ही है मुझे डेफिनेशन, लेकिन आप भी इससे थोड़ा सा आ, आ, समझने की कोशिश करो और इसे याद रखने की कोशिश करो कि क्या हो रहा है ये। आप एक बार समझ लेंगे तो ऑटोमेटिकली एक्सप्लेन भी करोगे। अगर आपको वहाँ पे इंग्लिश में नहीं आ रहा है तो सीधा बोल देने का यार, जो भी है इंटरव्यू में याद रखने का एक बात, सच बोलने का, सीधा बोलने का। भाई देखो जो चीज़ आप पूछ रहे हो वो मुझे हिंदी में अच्छी तरह से आती है and like I have very good command on Hindi, तो मैं हिंदी में एक्सप्लेन करूँगा तो मैं आपको अच्छी तरह से डिलीवर कर पाऊँगा जो मैं बताना चाहता हूँ। वही चीज़ आप मुझे इंग्लिश में पूछोगे तो शायद मैं थोड़ा सा हड़बड़ा जाऊँ, इसलिए अगर आप चाहते हो तो मेरा इंटरव्यू हिंदी में ले लो। <laughs> और मुझे प्रैक्टिकल नॉलेज है उन चीज़ों का। आप, आपको आपको एक कम्युनिकेशन वाला बंदा नहीं चाहिए, आपको चाहिए एक काम करने वाला बंदा, बराबर। आप मुझे एक कस्टमर केयर के लिए अपॉइंट थोड़ी कर रहे हो, मुझे आप कर रहे हो एक डेटा हैंडलिंग के लिए अपॉइंट। तो इसके लिए उनको सीधा सीधा बोल दो अगर आपकी इंग्लिश वीक है तो, राइट। ये चीज़ याद रखो, जो भी है सच बोलो हमेशा इंटरव्यू में और सीधा बोलो, तब उनको पसंद है तो रखेंगे, नहीं तो कोई दूसरा इंटरव्यू यार, डोंट वरी अबाउट इट. हम इस चक्कर में हमेशा रहते हैं कि भाई इंटरव्यू में फेल होंगे तो नहीं, ये मत सोचो फेल होंगे तो दूसरा इंटरव्यू, राइट। बहुत सारे जॉब है अवेलेबल मार्केट में, बस लोग चाहिए जो स्मार्ट है। हमेशा याद रखो, don't find the opportunities, find yourself to be perfect for the opportunities. Opportunities तो आती रहेगी, आपको अपने आप को परफेक्ट बनाओ अपॉर्चुनिटीज के लिए। फिलहाल तो हम इस डेफिनेशन की तरफ बढ़ते हैं। मैंने थोड़ा सा ज्ञान बांटा आपके लिए, लेकिन फिलहाल ये देखिए, ये ज्ञान देखिए। Looks for the value in the left most column of the table and then returns a value in the same row column you specify. And नीचे एक दिया है, ये छोटा सा डेफिनेशन भी आगे पढ़ो। By default table must be sorted in ascending order. ये क्या होता है, ये आगे के एग्जाम्पल में देखने वाले कि ये क्या है, कोई एक्सप्लेन नहीं करता इसको। By default table must be sorted in ascending order मतलब है क्या भाई, क्यों दिया है vlookup के अंदर, इसका रीजन क्या, अगर आपको इंटरव्यू में पूछा गया तो ये भी हम एग्जाम्पल में समझने वाले हैं। तो आपको ये डेफिनेशन यहाँ पे मैंने बता दिया, आपको इंटरव्यू में क्या बताना है, vlookup करता क्या है आपके लिए, ये डेफिनेटली आपको ये इंट्रोडक्शन पार्ट में समझा होगा। अब इसमें एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि है रेंज को डिफाइन करना। अब वो क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। अब मैंने हर बार क्या किया है, यहाँ पे आपको पता है कि मैंने यहाँ पे रेंज को दिया है ए वन से लेकर ई इलेवन तक। रेंज को आप देख सकते हैं ए वन से लेकर ई इलेवन हमारी रेंज यहाँ पे है।
राइट। तो ये रेंज की जगह अगर मैं इस रेंज को एक नाम दे दूंगा तो मुझे उसको फिक्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस रेंज को नाम कैसे देते हैं, इस रेंज को सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के दो तरीके फिर से मैं बताता हूँ। एक तो आप इतना सिलेक्ट करके रखिए कंट्रोल शिफ्ट राइट एरो और डाउन एरो से, या फिर आप ए से लेकर ई कॉलम ये रेंज भी ले सकते हैं। एक्सपांडेबल रेंज है, इसका बेनिफिट ये होता है कि आगे चलकर जब भी अकाउंट नंबर यहाँ पे कोई भी एडिशनल टाइप होता है वो भी आप यहाँ पे लिस्ट में सर्च करेंगे तो वहाँ पे आ जाएगा। अब इस रेंज को ऐसे भी नाम दे दो तो भी चलेगा, मैंने आपको बोला था। इस टेबल को सिलेक्ट करो, नाम कहाँ से देते हैं, यहाँ पे आपको एक छोटा सा दिखाई दे रहा है ए वन, इसमें नाम देते हैं ए वन। इसमें ए से ए वन क्यों, क्योंकि ए वन से दिख रहा है, ये इसे नेम बॉक्स बोलते हैं। बॉक्स में हम नाम देंगे इस रेंज को, इसको मैं नाम दे रहा हूँ लिस्ट वन। आप कोई भी नाम दे सकते हैं लेकिन ए बी सी वगैरह नहीं दे सकते क्योंकि आपको उसको कॉलम के नाम है। तो इसे मैं लिस्ट नाम दे रहा हूँ। नाम हमेशा अल्फ़ाबेट से स्टार्ट होना चाहिए, नाम में स्पेस नहीं रहना चाहिए। आप अंडरस्कोर वगैरह यूज़ कर सकते हैं। तो लिस्ट वन मैंने यहाँ पे नाम दिया, एंटर किया, कीबोर्ड पे एंटर करो, नाम टाइप करो, एंटर करो। अब आपको यहाँ पे बस क्या करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। फॉर्मूला के अंदर आपने ये सब हटा दिया, ये डिलीट कर दो। और यहाँ पे मैं आता हूँ, इस रेंज में मैंने ये जो टाइप किया ना, ये जो टेबल एरे है उसको सिलेक्ट करके मैं डिलीट कर रहा हूँ और इसकी जगह मैं लिस्ट वन टाइप करूँगा। दिखाई दे रहा है नीचे लिस्ट टाइप करते ही लिस्ट वन आ रहा है। आपका टाइम भी यहाँ पे सेव होता है, बार बार लिस्ट का रेंज सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ऑटोमेटिक लिस्ट वन आप यहाँ पे लेते हो सपोज, तो यहाँ पे पूरा का पूरा लिस्ट सिलेक्ट हो चुका है यहाँ का। और एंटर प्रेस कीजिए, डोंट वरी अबाउट इट. अभी आप ड्रैग करोगे तो उसको फिक्स भी करने की ज़रूरत नहीं, वो फिक्स भी रहता है। ये सब जगह पे आपको लिस्ट वन ही दिखाई देगा, आपको एफ फोर वगैरह प्रेस करने की भी ज़रूरत नहीं है। इसका एक बेनिफिट होता है लिस्ट वन, समझ में आया? यहाँ पे भी आप लिस्ट वन यूज़ कर सकते हैं। A one to A E eleven इतना बड़ा हो रहा है वो रेंज, इससे अच्छा आप लिस्ट वन यूज़ कीजिए, एंटर कीजिए। ये लिस्ट वन मेथड याद रखिए, जब आप मल्टीपल शीट पे जब vlookup लगाते हो तभी हमें लिस्ट वन की ज़रूरत पड़ती है। तो अभी आपको लिस्ट वन यहाँ पे मिल रहा है, लिस्ट वन। तो लिस्ट को कैसे डिफाइन किया? अब आपको लगता है कि यार लिस्ट वन तो मैंने उसको नाम दे दिया, लेकिन अभी मुझे उसका दूसरा नाम रखना था, तो इसे सिलेक्ट करके यहाँ पे जाके नाम नहीं बदल सकते आप। यहाँ से नेम बॉक्स में से नाम नहीं बदल सकते। ये जो नेम बॉक्स है कहाँ गया, आ गया। नेम बॉक्स का जो नाम है यहाँ से नहीं बदल सकते। आपको बदलना है तो आपको जाना होगा फॉर्मूलाज में। फॉर्मूलाज हमारा टैब है ऊपर, राइट। फॉर्मूलाज टैब में जाइए और फॉर्मूलाज टैब में यहाँ पे एक ऑप्शन है name manager. Name manager option दिखाई दे रहा है, ओके फोकस हो गया नेम मैनेजर पे। आ जाइए नेम मैनेजर में। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पहले से मेरे पास कुछ डेटा भी डिफाइन किया हुआ है। इस लिस्ट को मैं यहाँ से डिलीट करना चाहता हूँ तो यहाँ से डिलीट, यहाँ से एडिट करना चाहता हूँ एडिट, लिस्ट मैं एडिट करना चाहता हूँ फिलहाल डिलीट नहीं। नाम बदलना चाहता हूँ तो नाम यहाँ से बदल सकता हूँ, लेकिन मैं नाम नहीं उसका रेंज बदलना चाहता हूँ। मैंने ए वन से ई इलेवन ही लिया था, तो मैं एक काम करता हूँ, ये वाले जो रेंज मैंने नीचे दिया है ना, यहाँ पे देखिए एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स आ रहा है, उसके रेंज पूरी डिलीट कर दो, यहाँ से डिलीट बटन दबा के डिलीट कर दो। और मैं अभी ए से लेकर ई वाली रेंज ऐसे लेना चाहता हूँ। ये एक्सपांडेबल रेंज है ए से ई, और लिस्ट वन वही नाम रहेगा उसका, लिस्ट वन ही नाम रखा मैंने, नाम बदला नहीं क्योंकि नहीं तो फॉर्मूला में जाके मुझे देखना पड़ेगा फिर। और क्लोज कर दो। अब आपको यहाँ पे ये जो नाम, ये रेंज है ना, इसको सिलेक्ट करो, इसका नाम देखो क्या आ रहा है ऊपर, देखिए रेंज का नाम अभी क्या हो गया। हमेशा जूम गलत जगह पे क्यों हो रहा है भाई, लिस्ट वन, ओके राइट, यहाँ पे लिस्ट वन जो है वो दिख रहा है आपको, राइट। इस तरह से फोकस करता हूँ मैं दिखाने के लिए आपको, ठीक है। अब इसका बेनिफिट ये होता है कि अगर आप वन ज़ीरो वन वन का रिकॉर्ड ऐड करते हो, यहाँ पे कुछ माउस मैन डाल देते हो, कोई भी मैन डाल दीजिए, रैट मैन फिलहाल यूज़ किया हमने। यहाँ पे एक और रिकॉर्ड ऐड कर दो, बस मेरे कहने का मतलब है, और उस रिकॉर्ड को आप यहाँ पे जाकर ट्रैक कर सकते, चेक कर सकते हैं। वन ज़ीरो इलेवन आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ रहा है, क्योंकि हमारी रेंज जो है हमारी एक्सपांडेबल हमने बनाई है, और इस रेंज को इस तरह से आप ले सकते हैं जब आपको आगे भी डेटा आने वाला है तो। तो रेंज को डिफाइन करना समझा, रेंज को एक्सपांडेबल करना समझा, ये भी हमने देख लिया कैसे है, लिस्ट वन नाम कैसे आ गया यहाँ पे और कैसे चीज़ होती है, ये हमने पूरा का पूरा Introduction वाले vlookup में समझ लिया है। अब Introduction Vlookup का तो हो गया। अब हम बढ़ते हैं vlookup के अंदर जो लास्ट आर्ग्यूमेंट था हमारा Range Lookup, ये Part -2 में हम समझ लेते हैं। तो इसमें इस शीट में मैंने कुछ डेटा लिया है अलग सा, क्योंकि इसे मुझे बताना है आपको डिटेल में। अब मैं क्या चाहता हूँ कि यहाँ पे जो सेल्स दिखाई दे रहा है आपको, सेल्स वाइज उनका परफॉर्मेंस मैं इधर देना चाहता हूँ, और ये परफॉर्मेंस का टेबल अलग से आपको मिलेगा। यहाँ पे टारगेट और परफॉर्मेंस आपको दिया है, जो कि टारगेट के हिसाब से परफॉर्मेंस है। जिनका सेल्स टारगेट जिन्होंने 0 से 35 के बीच में अचीव किया है उनको पुअर परफॉर्मेंस है, और जिनका 35 से 60 है उनका परफॉर्मेंस है एवरेज, जिनका 60 से मतलब 35 से 60 में एवरेज है लेकिन 60 से ज़्यादा और 80 के नीचे परफॉर्मेंस है उनको गुड है, और 80 अबव है तो बेस्ट परफॉर्मेंस है, राइट। तो ये परफॉर्मेंस टेबल तो आपने देख लिया, परफॉर्मेंस टेबल में हमने जान लिया कि हमें यहाँ पे ऐसे टारगेट, यहाँ पे मतलब परफॉर्मेंस देने इनके इस टारगेट वाइज, यहाँ पे सेल्स भी दिया है उनका। तो अब मेरे पास लुकअप वैल्यू की तरफ ध्यान देने के लिए है। लुकअप वैल्यू जो है मेरी ये है, यहाँ पे देखिए ये लुकअप वैल्यू है, इस टेबल में मुझे ढूंढनी है। लेकिन आप ज़रा ध्यान दोगे, ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे कई जगह पे आपको एग्जैक्ट मैच वाली लुकअप वैल्यू नहीं मिल रही है। एग्जैक्ट मैच का मेरा कहने का मतलब क्या है, मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये 11 जो था ना, 10011 एग्जैक्टली यहाँ पे था। ये जो 7 है ना, एग्जैक्टली यहाँ पे है इस टेबल में, राइट। ये हमारा टेबल एरे का टेबल है। इस बार याद रखिए ये हमारा टेबल एरे इधर है, ये छोटा वाला टेबल एरे है, और ये हमारा जो है यहाँ पे हमें रिजल्ट चाहिए। ये बाकी का सब डेटा ऐसे ही है।
इसका कोई अभी हमारे पास इसका लेने देना नहीं, इससे रिलेटेड लेना देना है। ये हमारी लुकअप वैल्यू है कि 45 इस टेबल में जाके ढूंढे, लेकिन 45 तो एग्जैक्ट मैच है ही नहीं है। 45 दिख रहा है क्या? नहीं है। 65 भी नहीं है, 32 भी नहीं है, 65 नहीं, 98 नहीं। तो मुझे ये जो सेल्स है ये तो इस टेबल में मुझे एग्जैक्टली नहीं मिल रहे, लेकिन अप्रॉक्स मिल रहे हैं। अप्रॉक्स मिल रहे कि नहीं? देखिए 45 कहाँ पे है, लाइक 35 और 60 के बीच में है, अप्रॉक्स है, इसके बीच में है। और 65 कहाँ पे है? 65 है 60 और 80 के बीच में, अप्रॉक्स मैच है। अप्रॉक्सीमेशन, अप्रॉक्सीमेशन मतलब नज़दीक की वैल्यू, नज़दीक की वैल्यू है ना, मतलब 65 किसके नज़दीक है, है यहाँ पे 60 के नज़दीक है आसपास, है ना, राइट। तो आपको वो पता चल रहा है। यहाँ पे 98 किसके नज़दीक है, 80 के नज़दीक है, राइट। तो आपको ये पता चल रहा है, तो इसके हिसाब से आपको परफॉर्मेंस देना है। क्लियर है? आप बोलोगे हम तो इसे इफ़ कंडीशन से भी कर सकते हैं, नेक्स्ट इफ़ लगा के। नेक्स्ट इफ़ अगर आपको आता है, आपने मेरे चैनल से ऑलरेडी सीखा हो तो, तो आप उसे नेक्स्ट इफ़ से भी कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि नेक्स्ट इफ़ आपको बहुत लंबा हो जाता है जब आपके पास यहाँ पे ज़्यादा वैल्यूज़ हो जाती है, तो vlookup आपका उतना छोटा हो जाएगा और फॉर्मूला जितना बड़ा हो जाएगा उतना फिर क्या होता है, प्रोसेसिंग में टाइम लगाता है। याद रखिए अगर आपके पास डेटा बड़ा होता है तो, राइट। डेटा बड़ा है तो मतलब मेरे पास तो 10 ही रिकॉर्ड है, आपके पास 1 लाख रिकॉर्ड है और उसके ऊपर आप इफ नेक्स्ट इफ अप्लाई करो बड़ा वाला फॉर्मूला, तो उतना टाइम लेने वाला है। तो फॉर्मूला छोटा बनाने की कोशिश करो, जो कि vlookup की मदद से हम कर रहे हैं। तो vlookup यहाँ पे अप्रॉक्सीमेशन मैच वाला यूज़ करना है, ये हमें पता चला। अब हमें करना क्या है, vlookup. ध्यान से देखिए, vlookup formula अभी हम ऐसे लिखेंगे, lookup value table array column index number range lookup. चारों आर्ग्यूमेंट्स के बारे में हमने Introduction पार्ट में जान लिया है। इसमें हम जानेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे सेल्स पे, यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ मैं सेल्स पे। जैसे मैं सेल्स पे क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे आ रहा है सेल ई टू। इसे अभी फिक्स करना है नहीं करना है, कौन बताएगा मुझे, बताओ ज़रा। आप नहीं बता सकते, आपको आप वीडियो देख रहे हो। मैं आपको बताता हूँ कि ई टू को हम फिक्स नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ई टू में ही खाली लुकअप वैल्यू नहीं, लुकअप वैल्यू हर एक सेल्समैन का सेल्स टारगेट अलग अलग है, सेल्स अचीवमेंट अलग अलग है। तो मुझे यहाँ पे सेल्स अचीवमेंट के हिसाब से वो चेंज होना चाहिए। तो ई टू फिक्स नहीं रहेगा, ई टू का ई थ्री होगा। लुकअप वैल्यू यहाँ पे फिक्स नहीं है, ये समझ में आपको। तो कोमा दीजिए, कोमा देते ही vlookup को पता चला कि अभी हमें टेबल एरे में जाना है। हमारा टेबल यहाँ पे है, इस टेबल को हम ऐसे सिलेक्ट कर सकते हैं या इसे रेंज में डिफाइन करके भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए एक काम करते हैं, इसे रेंज मतलब इसको डिफाइन कर लेते हैं। इस टेबल को सिलेक्ट करो, क्योंकि बार बार फिक्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ना। और यहाँ पे जाओ, कहाँ पे जाना है, यहाँ पे दिस इज़ व्हाट, ये नेम मैनेजर है ना, नेम यहाँ पे असाइन कर सकते हैं आपको। तो यहाँ पे जो नेम मैनेजर आ रहा है उसमें जाकर इसको नाम दे दो टारगेट, टारगेट ही नाम देते हैं हम इसको, कैपिटल में टी लिख देते चलेगा, और टारगेट एंटर कर देते हैं। टारगेट, इसका टेबल का नाम ही मैंने टारगेट रख दिया, is equal to V lookup. दोबारा देखिए मैंने टेबल को ऑलरेडी नाम दे दिया है, सिलेक्ट किया टेबल को, नाम दे दिया, इसको क्लिक किया यहाँ पे ई टू, भाई देखो ई टू मैंने लिया, ई टू कोमा, उसके बाद टेबल एरे। अभी टेबल एरे के लिए बस टारगेट नाम लिखो, टी ए आर लिख दोगे, नीचे आ जाएगा, टैब बटन प्रेस करो, टाइम सेविंग, राइट। और ये फिक्स भी होता है, आपको एफ फोर प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। तो टाइम सेविंग वाला काम हमेशा करना है अभी आपको टेबल एरे में। टारगेट, कॉलम इंडेक्स नंबर, अभी हमें कौन से कॉलम में से आंसर चाहिए। यहाँ पे हमें ना कॉलम का फॉर्मूला लेना है ना रो का फॉर्मूला लेना है। क्यों नहीं लेना है? क्योंकि हमारा एक ही कॉलम में आंसर पड़ा है, यहाँ पे और कॉलम में आंसर नहीं है। हमें इस कॉलम में से आंसर चाहिए, जे कॉलम में से, पुअर, एवरेज, गुड और बेस्ट, ये चारों भी एक ही कॉलम में लिखे गए और हम यहाँ पे दो लिख देंगे, काम खत्म। क्योंकि दो नंबर कॉलम क्यों? क्योंकि इस टेबल में ये वाला जो टेबल एरे है, ये टेबल एरे है हमारा, इस टेबल में एक नंबर कॉलम टारगेट है, दो नंबर कॉलम परफॉर्मेंस है। तो आपको दो ही लिखना है, जे का एग्जैक्ट नंबर नहीं लिखना है, जे का नंबर नहीं लिखना है आपको, वो ए बी सी डी जो नंबर है जे का वो नहीं लिखना है। क्यों नहीं लिखना है समझा होगा आप, क्योंकि आपका ये टेबल एरे टारगेट से स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ से एक नंबर कॉलम रहेगा। आपका टेबल कहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहाँ से एक नंबर कॉलम रखो, ए से काउंट मत करो अभी, राइट, अभी के लिए। तो ये कॉलम इंडेक्स नंबर वन, ये कॉलम इंडेक्स नंबर टू, और हमें चाहिए दो का आंसर, तो दो लिखा मैंने, दो सब जगह पे फिक्स ही है, तो इसके लिए इसको कोई फॉर्मूला नहीं यूज़ करेंगे। अब बारी आती है हमारी ये आखिरी, मैंने गलती से वहाँ पे ज़ीरो टाइप कर दिया, आदत पड़ गई थी। अब मैं यहाँ पे ज़ीरो लिखूंगा, तो ज़ीरो लिखूंगा तो वो आपको ये वाली चीज़ लेने वाले लेने वाला है, फॉल्स लेने वाला है, एग्जैक्ट मैच लेने वाला है। अगर मैं एग्जैक्ट मैच लेता हूँ, चलो मैं ज़ीरो लिखता हूँ और आपको दिखाता हूँ क्या होता है। नॉट अवेलेबल, एरर, एरर आ रहा है भाई, एरर। vlookup बता रहा है कि भाई वैल्यू ही नहीं है, आप कहाँ पे चल रहे हो, ओके वैल्यू नहीं है वहाँ पे, तो क्या है वहाँ पे फिर वैल्यू नहीं है, फोर्टी फाइव नंबर की एग्जैक्टली मैच वैल्यू नहीं है। लेकिन अगर मैं वहाँ पे वन लिखता हूँ अप्रॉक्सीमेशन मैच, या ट्रू लिखता हूँ कीबोर्ड से टाइप करके, ट्रू तो बहुत लंबा हो जाता है, वन ही लिखिए, और मैं वन लिखता हूँ यहाँ पे, तो क्या होता है, एवरेज आ रहा है, और इसे ड्रैग करते हैं, क्या होता है देखते हैं। वाओ, देखिए ये है सिक्सटी टू एटी के बीच में good performance, wow very good. ये है एटी अबो बेस्ट परफॉर्मेंस, ये है पुअर जीरो टू थर्टी फाइव के बीच में, और ये है सिक्सटी फाइव मतलब सिक्सटी टू एटी के बीच में। तो आपको दिख रहा है परफॉर्मेंस प्रॉपर आ रहा है और हमारा अप्रॉक्सीमेशन काम कर रहा है, ये अप्रॉक्स वैल्यू ढूंढ रहा है, इस रेंज के बीच में ढूंढ रहा है, जीरो टू थर्टी फाइव में ढूंढ रहा है थर्टी टू को, और उसके हिसाब से वो जीरो के सामने जो वैल्यू दिख रहा है। अब ये जीरो के सामने वाली वैल्यू क्यों ले रहा है, ये क्यों नहीं ले रहा है थर्टी फाइव के सामने, थर्टी फाइव तो उसके नज़दीक है थर्टी टू के, तो वो क्यों नहीं ले रहा है। मैं आपको बताऊँ कि ये टेबल असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट है, और यही मैंने आपको vlookup के डेफिनेशन में लास्ट में बताया था कि vlookup में एक चीज़ और दी है जो कि बहुत सारी जगह पे आपको इसका सवाल पूछा जा सकता है या फिर बहुत सारी जगह पे इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। Table must be sorted in ascending order. अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे table must be sorted in ascending order last है, तो ये चीज़ जो है बहुत सारे लोगों ने vlookup के ऊपर वीडियो बनाया लेकिन एक्सप्लेन नहीं किया, एंड मेरा काम बनता है कि मैंने एक्सप्लेन किया। ये असेंडिंग ऑर्डर में होना चाहिए, ये अगर उल्टा पुल्टा है एटी वगैरह नीचे ऊपर नीचे तो नहीं चलेगा ये ये बिल्कुल असेंडिंग ऑर्डर में रहना चाहिए, जीरो के बाद थर्टी फाइव, ये सिक्सटी और eighty. So table must be sorted in ascending order, ये डेफिनेशन इस वाले मैच के लिए यूज होती है, अप्रॉक्सीमेशन मैच के लिए।
So what is approximation match, definitely आपको समझा होगा। तो अभी आपकी ये गलतफहमी यहाँ पे नहीं होनी चाहिए कि अप्रॉक्सीमेशन मैच मतलब ऐसे कोई टेबल में से डेटा यहाँ पे पुल करना है तो अप्रॉक्सीमेशन मैच यूज़ होता है। नहीं, अप्रॉक्सीमेशन मैच तभी यूज़ होता है जब आपको कुछ ऐसे बीच नंबर में के बीच में से कोई वैल्यू लेनी है। तो अगर आपके पास ऐसा एग्जाम्पल है, मैंने एक एग्जाम्पल आपको देने के लिए रखा है, यहाँ पे आपको एरिया कोड निकालने के लिए बोला है, एरिया कोड, और यहाँ पे उनके जोन भी दिए हैं आपको, है ना, जोन वाइज एरिया कोड निकालो। तो इस टाइम पे क्या होगा, vlookup, ये है आपकी लुकअप वैल्यू, जोन यहाँ पे देखिए लुकअप वैल्यू यहाँ पे है, आपको ये जोन दिख रहा है, ये ढूंढना है आपको ये जोन इस, इस वाले टेबल में। तो इस टेबल को नाम भी दे देते हैं हम, हमारा नाम देने का जो तरीका है वो आपको पता चला है अभी। तो अभी हम यहाँ पे नाम देते हैं इसको। तो यहाँ पे नाम देने के लिए मैंने जूम कर दिया, मैंने आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे नाम दिया इसको, जोन ही नाम देते हैं इसको, चलो जोन नाम का ये टेबल बना दिए छोटा सा, ये जोन नाम का टेबल है हमारा, सिलेक्ट करके इसको नाम दे दिया। यहाँ पे क्लिक करो, vlookup, लुकअप वैल्यू ये वाली रहेगी क्योंकि हमें ढूंढना है ये इस टेबल में, कॉमा टेबल एरे है जोन, राइट, देखिए जोन सिलेक्ट हो चुका है, जोन टाइप करते ही कॉलम इंडेक्स नंबर है टू, और यहाँ पे आएगा, बताओ क्या आएगा। अभी आप कहोगे इसमें वन आएगा तो नहीं, मैं कहूँगा इसमें आएगा ज़ीरो, और एंटर करो, एंटर करो, एंटर करो, एंटर करो, एंटर करो, रिजल्ट आएगा। इसमें ज़ीरो क्यों आएगा, क्योंकि इसमें एग्जैक्टली मैच चाहिए, ये कोई नंबर के बीच में है नहीं है, ये बस एग्जैक्टली मैच ढूंढेगा, इसलिए यहाँ पे आएगा ज़ीरो, और उसमें वो नंबर के बीच में था वैल्यूज़, इसमें देखो इस ये नंबर के बीच में से वैल्यू थी, इसलिए यहाँ पे आया था अप्रॉक्सीमेशन मैच। अच्छा, अगर मैं अप्रॉक्सीमेशन मैच यहाँ पे नहीं भी लिखूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये रेंज लुकअप जो है आ, ये कंपलसरी नहीं है, स्क्वायर ब्रैकेट में है, कंपलसरी नहीं, नहीं दिया तो भी चलेगा, बहुत सारे लोग कहते हैं। लेकिन ये स्क्वायर ब्रैकेट में चीज़ें होती है फिर ऑप्शनल होती है, ज़रूर ऑप्शनल है ये। अगर मैं इसे नहीं भी दूँ यहाँ पे इस केस में तो भी ये आंसर आ रहा है और आपका जवाब करेक्ट आएगा इस केस में। आ, एक काम करता हूँ, मैं आपको इसे समझा देता हूँ इस एग्जाम्पल में। यहाँ पे देखिए one zero zero one eleven अभी है, लेकिन अभी ये नहीं है इस रिकॉर्ड में। तो क्या आ रहा है, एग्जैक्ट मैच होने के कारण क्या आ रहा है, ये बता रहा है कि वो नहीं है, अवेलेबल नहीं है। लेकिन यहाँ पे मैं बताऊँ कि इसे अगर मैं यहाँ पे एग्जैक्ट मैच की जगह कुछ भी नहीं लिखता हूँ, मतलब एग्जैक्ट मैच नहीं लिखता हूँ, तो भी वो बता रहा है कि one zero zero one eleven तो नहीं है रिकॉर्ड में, फिर भी वो अप्रॉक्सीमेशन मैच ले रहा है ऑटोमेटिक, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट ये अगर आप कुछ भी नहीं देते हो तो यहाँ पे अप्रॉक्स मैच लेता है। ये याद रखिए अप्रॉक्स मैच करेक्ट है, ये ठीक है। लेकिन अगर इस केस में आप करोगे तो यहाँ पे अप्रॉक्स मैच अगर वो लेता है तो इलेवन नंबर की वैल्यू नहीं है, फिर भी वो रिकॉर्ड दिखा रहा है इलेवन का नेट मैन जो कि दस का है, तो ये इलेवन का दस को भेज रहा है रिकॉर्ड। तो ये ऐसा होता है इस केस में। तो अप्रॉक्स मैच आपको नहीं दिया तो भी चलता है, अप्रॉक्स मैच मतलब आपने वहाँ पे नहीं लिखा, लेकिन एग्जैक्ट मैच के टाइम ज़ीरो लिखना कंपलसरी है। जब आप ज़ीरो लिखोगे तब आप बन जाओगे हीरो, आई मीन तभी आपको आंसर मिल जाएगा इसका। vlookup में एग्जैक्ट मैच में ज़ीरो लिखना कंपलसरी है।
लेकिन अप्रॉक्स मैच में आप कुछ भी नहीं लिखोगे तो डिफ़ॉल्ट बाय डिफ़ॉल्ट वो अप्रॉक्स ही लेता है, और आप लिखोगे तो भी चलेगा क्योंकि सामने वाले को पता चलता है कि यहाँ पे अप्रॉक्स मैच डिटेक्ट कर लिया है, अप्रॉक्स मैच लिया गया है। तो यहाँ पे आप वन लिखोगे तो भी चलेगा। तो ये अप्रॉक्स मैच होता क्या है, एग्जैक्ट मैच होता क्या है, लिखना है नहीं लिखना है, इसके बारे में जो सवाल मन में टिक टिक कर रहा होगा आपका, ये सवाल तो इस पार्ट में क्लियर हो चुका होगा। रेंज लुकअप को मैंने डिटेल में कवर करने की कोशिश की है। होता क्या है रेंज लुकअप में, ट्रू और फॉल्स। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए दोस्तों, प्रैक्टिस कीजिए। तो चलिए अब बढ़ते हैं तीसरे vlookup के पार्ट की तरफ। इस एग्जाम्पल में हम देखने वाले हैं इफ एरर कैसे यूज होता है vlookup के अंदर और क्यों यूज होता है। तो चलिए प्रैक्टिकली समझते हैं। यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि मैंने क्या किया है। अगर मैंने सेल्समैन आईडी, जैसे पिछले एग्जांपल में देखा था कि यहाँ पे सेल्समैन आईडी 10 तक है, लेकिन मैंने यहाँ पे कर दिया 11 इंटर 1011, अभी जो कि है नहीं है, है नहीं है तो यहाँ पे एरर आता था, लेकिन अभी एरर नहीं आ रहा है, लिख के आ रहा है इनवैलिड आईडी। तो ये कहाँ से लिख के आया, ये कस्टमाइज टेक्स्ट कहाँ से आया, या फिर आप इसकी जगह ब्लैंक रख सकते हैं, इसकी जगह जो चाहिए वो कस्टमाइज मैसेज रख सकते हैं। तो ये कैसे करना है यही तो हमें देखना है इस वाले एग्जाम्पल में, छोटा सा है, समझ में आएगा क्विकली। अब जब आप vlookup देते हो आपको आपको पता है कि यहाँ पे जो लुकअप वैल्यू है आपकी वन ज़ीरो ट्वेल्व, ये वैल्यू अवेलेबल तो है ही नहीं उसमें। तो ये वैल्यू अगर लुकअप वैल्यू अवेलेबल नहीं है यानी कि एरर आने वाला है। अगर आप लुकअप वैल्यू 1002 देते हो तो ये अवेलेबल है तो आंसर आने वाला है। चलिए यहाँ पे एक फॉर्मूला दे देते, पहले इसे नाम दे देते, इस रेंज को सिलेक्ट करते हैं हमेशा की तरह। ये अभी लिस्ट टू हो जाएगी हमारे लिए क्योंकि लिस्ट वन ऑलरेडी हमने डिफाइन किया है। तो यहाँ पे जो हमारा नेम बॉक्स दिख रहा है इसमें हम इसको नाम दे देंगे। इसको नाम दिया मैंने लिस्ट टू। ऑफकोर्स मैं एक काम करता हूँ, इस लिस्ट को आ, मतलब ऐसे डिफाइन करूँगा एक्सटेंड, यहाँ पे डेटा और भी बढ़ गया तो, तो उसके हिसाब से सो लिस्ट टू मैंने नाम दे दिया। ए से लेकर ई सेलेक्ट किया, एक्सपांडेबल और रेंज में मैंने सिलेक्ट किया है, जितना भी डेटा आगे आएगा वो सब यहाँ पे ऐड होगा। लिस्ट टू इसको नाम दिया, एंटर किया। टाइम सेव करने के लिए हम हमेशा नाम डिफाइन करेंगे, याद रखिए। अब हम यहाँ पे इज इक्वल टू करेंगे, vlookup करेंगे गाइज। vlookup में यहाँ पे आ रहा है lookup value, oh great. Lookup value को आपको करना है फिक्स क्योंकि हमें ड्रैग करना है, आपको हॉरिजॉन्टल ड्रैग करना है। लुकअप वैल्यू किया, टेबल एरे आपको पता है टेबल एरे अभी हमारा है list two not one, list two, right, list two. अभी देखिए जब आप लिस्ट टाइप करते हो तो सारे शीट में से जितनी भी लिस्ट है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगी, मतलब लिस्ट एल से रिलेटेड सारे आ जाएगी। आपने कुछ और नाम से दिया है, डेटा नाम से दिया तो डेटा से रिलेटेड आएगी, दिखाई दे रहा है। तो ये पूरी लिस्ट यहाँ पे डिफाइन हो जाती है, आ जाती है, राइट। तो आपको ये बेनिफिट होता है, आप कोई भी शीट में से डेटा यहाँ पे ले सकते हैं, राइट। लिस्ट टू कॉमा आगे है यहाँ पे, उसके बाद column index number. Column index number हमें चाहिए डायनेमिक, तो डायनेमिक यानी ऑटोमेटिक चेंज होना चाहिए, आगे बदलना चाहिए। तो मैं कॉलम लूँगा। अब मुझे आप बताओगे कि कॉलम लेने के बाद ये कॉलम नंबर कितना बताएगा। हम एच कॉलम में फॉर्मूला लिख रहे हैं, ध्यान से देखिए। एच कॉलम है आठ नंबर पे, अगर ए से काउंट करेंगे A one two three four five six seven eight, एट नंबर पे है तो उसमें से हम छः माइनस करेंगे। आपको छः माइनस किया तो ये रिजल्ट क्या आने वाला है, अगर आप देखना चाहते हो इतना सिलेक्ट करके एफ नाइन प्रेस कीजिए, रिजल्ट मिल गया एफ नाइन से, पता चल रहा है आपको क्या आ रहा है। और कंट्रोल जेड कीजिए, एफ नाइन करके वही मत रखिए, कंट्रोल जेड कीजिए। मैंने बस रिजल्ट दिखाने के लिए एफ नाइन प्रेस किया आपको, कॉमा, और हमें चाहिए एग्जैक्ट मैच, यहाँ पे ज़ीरो, और अगर हम एंटर करेंगे तो ठीक है आपको vlookup मिल गया, लेकिन अगर हम वन ज़ीरो ज़ीरो इलेवन लिखते हैं तो आपको vlookup नहीं मिल रहा, एरर आ रहा है। तो अगर एरर है vlookup में तो if error, तो if error वही काम करता है। नीचे देखिए मैं if error लिखता हूँ, if error, if error का जो आर्ग्यूमेंट्स है उसे समझते हैं। पहले वैल्यू देना है, वैल्यू if error. अगर वैल्यू है, पहले वाली चीज़ में वैल्यू, पहला दिया हुआ वैल्यू है तो ठीक है, अगर नहीं है एरर है तो सेकेंड वाला आंसर शो किया जाए। दिखाई दे रहा है सिंटैक्स को आप अच्छे से समझ लो, वैल्यू, वैल्यू if error. तो आप ये क्या करेंगे, ये जो वैल्यू है ना if error के अंदर जो वैल्यू नाम दिखाई दे रहा था, इस वैल्यू की जगह आपका पूरा vlookup का फॉर्मूला आएगा और वैल्यू if error में आपको जो मैसेज चाहिए वो आएगा, राइट। तो यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए और एक काम करते हैं, मैं थोड़ा सा राइट में यहाँ पे मेरा स्क्रॉल बार यहाँ पे अंदर चला गया है क्योंकि बहुत सारी शीट्स है। एक काम करता हूँ, मुझे राइट में थोड़ा सा स्क्रॉल करना है तो मेरा स्क्रॉल बार यहाँ पे नहीं दिख रहा है, मैं थोड़ा सा इस पॉइंट को यहाँ पे लेके आता हूँ। देखिए स्क्रॉल बार को आप ऐसे इस ये जो डॉटेड दिख रहा है यहाँ से आप इधर उधर कर सकते हैं। स्क्रॉल बार नीचे जो तीन डॉट दिख रहे हैं तो ये स्क्रॉल बार जो है हॉरिजॉन्टल वाला आ गया आपके सामने, तो आप यहाँ पे राइट में स्क्रॉल करके रख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे डबल क्लिक करूँ, इस फॉर्मूला के बीच में इज इक्वल टू और वी के बीच में, यहाँ पे vlookup के पहले मतलब वी के और इज इक्वल टू के बीच में ई एरर लिख दूंगा। ई टाइप करूंगा, ई एरर सिलेक्ट करो ऐसे डाउन एरो प्रेस करके कीबोर्ड पे टैब बटन प्रेस करो, पूरा लिखने की जरूरत नहीं, ऑटोमेटिक ब्रैकेट वगैरह आ जाता है टैब बटन प्रेस करने से। वैल्यू में आएगा ये vlookup का पूरा फॉर्मूला, ध्यान से देखिए वैल्यू में ये पूरा का पूरा vlookup का फॉर्मूला आ गया है ऑटोमेटिक, vlookup पहले से हमने किया था। अब अगर इसमें एरर आता है तो क्या है, ये पूरे फॉर्मूला में अगर एरर आता है तो कॉमा देंगे, कॉमा देने के बाद यहाँ पे सिंटैक्स में नीचे देखिए value if error, value if error, अगर एरर है तो हम लिखेंगे इनवैलिड, इनवैलिड नंबर, इनवैलिड जो भी लिखना है आपको, इनवैलिड नंबर, इनवैलिड नंबर और इन्वर्टेड कोमा में लिखेंगे इस तरह से। आप इधर ब्लैंक रखना चाहते हैं तो इनवैलिड नंबर की जगह कुछ मत लिखिए, स्पेस दे दिए, ऐसा स्पेस दिया तो भी चलेगा, या फिर आपको लिखना है तो इनवैलिड नंबर टेक्स्ट लिखना है तो टेक्स्ट लिख सकते हैं। इनवैलिड नंबर एंटर कीजिए। एंटर करने के बाद ब्रैकेट मैंने क्लोज नहीं किया, इसलिए ब्रैकेट का क्लोज का मैसेज आ चुका है। एक्सेल स्मार्ट है, खुद से क्लोज कर रहा है कि भाई एक ब्रैकेट आपने छोड़ दिया था वो क्लोज कर दो, लास्ट वाला ब्रैकेट खुद से एक्सेल क्लोज करता है। राइट, आपको मिल रहा है वो जवाब जो हमें चाहिए। अब आपने करेक्ट डाला तो आ जाएगा, लिस्ट में नहीं है तो ऑफकोर्स वो नहीं आएगा, और नहीं आएगा तो ई एरर अपना काम करेगा। सो ई एरर डेफिनेटली आपको समझा होगा कि एरर जब आता है तो हम vlookup को यहाँ पे vlookup में एरर आ गया तो वैल्यू आ गया तो आपको यही रिजल्ट दिखाएगा। अगर इसमें वैल्यू नहीं आ रहा है, एरर आ रहा है, तो सेकेंड वाला आंसर वो बताने वाला है जो कि आपका यहाँ पे काम कर रहा है। ई एरर को डिटेल में समझ लिया हमने कि ई एरर कब ज़रूरत पड़ता है vlookup के अंदर, उसकी जगह हम कैसे यूज़ कर सकते हैं।
एरर हटाने के लिए हम कैसे IFERROR की मदद ले सकते हैं। That's it. Video तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट भी कीजिए कि अब तक का टॉपिक आपको कैसे लगा, जरूर कमेंट कीजिए यार। थोड़ा सा बीच में आके मैंने इसीलिए तो बोला है कमेंट कीजिए। अब बढ़ते आगे के पार्ट की ओर। अब Part -4 की तरफ बढ़ते हैं जिसमें हम सीखने वाले हैं Nested Vlookup। अब Nested Vlookup कब यूज होता है, यहाँ पे Part -4 में हम जानने वाले प्रैक्टिकली। सिनेरियो क्या है मैं आपको समझा देता हूँ और कहाँ पे प्रैक्टिकली यूज हो सकता है ये भी मैं आपको समझा दूंगा प्रॉपरली। तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए सिनेरियो क्या है। हमारे पास एक टेबल है जिसके अंदर प्रोडक्ट आईडी, सेल्समैन और ये सारी चीज़ें। प्रोडक्ट आईडी से स्टार्ट हो रहा है और सेल्समैन की पूरी डिटेल्स है, और यहाँ पे है सेल्समैन और प्रोडक्ट आईडी। अब, अब मेरे सीनियर्स की रिक्वायरमेंट है कि मैं यहाँ पे सेल्समैन आईडी डालूंगा ना, तो सेल्समैन आईडी मुझे कंफर्टेबल है डालने के लिए और सीरियली है। मैं यहाँ पे सेल्समैन आईडी डालूंगा तो मुझे सेल्समैन की पूरी डिटेल आनी चाहिए जो कि इस टेबल में पड़ी है। अलग से टेबल अलग से शीट में भी हो सकता है। ये फिलहाल मैंने आपको समझने के लिए, इजी से समझाने के लिए इसी एक ही टेबल में मैंने इसे रखा है। तो मुझे ये सेल्समैन की पूरी डिटेल चाहिए, लेकिन सेल्समैन आईडी जो कि इस टेबल में नहीं है, ये इस टेबल में है। लेकिन आप देखोगे तो इसमें एक कोरिलेशन है जो कि सेल्समैन आईडी जो जो प्रोडक्ट आईडी के है, आपको दिख रहा है ना उसके सामने जो जो प्रोडक्ट आईडी, उस प्रोडक्ट आईडी का डेटा यहाँ पे पड़ा हुआ है। अब आप बोलोगे यार ऐसा सिनेरियो कब होता है, मैं आपको बता देता हूँ। और एक चीज़, जैसे आप अपने कॉलेजेस में एडमिशन लेते हो, कभी भी लिया होगा आपने, तो उस टाइम पे आपने क्या किया, अपना, अ, सीट नंबर वहाँ पे सबमिट किया एग्जाम का, जो पास्ट एग्जाम हो गई तभी तो आपको आगे एडमिशन मिला इलेवेंथ में, टेंथ का सब सीट नंबर देंगे तभी तो इलेवेंथ में एडमिशन मिलेगा, राइट। तो उस टाइम पे जो सीट नंबर आपने सबमिट किया वो तो यूनिवर्सिटी बोर्ड का सीट नंबर था एग्जाम का, और उन्होंने क्या किया आपको एक एनरोलमेंट नंबर दिया था। तो एनरोल नंबर, एनरोलमेंट नंबर उनका सीरियली रहेगा, सिंपल रहेगा, 1001234 एडमिशन वाइज उनका कॉलेज का एनरोलमेंट नंबर। और उन्होंने आपका सीट नंबर यहाँ पे डाल दिया और उसके आगे उन्होंने, अ, आपने जो मार्कशीट सबमिट किया उसका पास फेल स्टेटस या मार्क्स डाल दिए, यहाँ पे पास फेल स्टेटस डाल दिए। लेकिन वो आपने जो मार्कशीट सबमिट किया वो उनको ये भी वेरीफाई करना है कि इन्होंने डमी तो नहीं दिया मार्कशीट, राइट, वो तो चेक करना पड़ेगा ना आपको। तो वो क्या करेंगे, जो बोर्ड है या यूनिवर्सिटी उनसे एक टेबल मंगवाएंगे, जो लास्ट के टेंथ के पास स्टूडेंट्स है उनको टेबल आ जाएगा। उस टेबल में से जिन जिन का सीट नंबर आया है उनका टेबल यहाँ पे मैच करेंगे और वो देखेंगे कि भाई ये वाला जो सीट नंबर अवेलेबल है इस स्टूडेंट के सामने लिखा हुआ, इसका इस टेबल में पड़ा हुआ स्टेटस क्या है, राइट। तो तब होता है nested vlookup use. Are you getting? क्योंकि यहाँ पे तो एनरोलमेंट नंबर है ही नहीं है, एनरोलमेंट नंबर दिख रहा है कि यहाँ पे नहीं दिख रहा है, लेकिन उनको एनरोलमेंट नंबर वाइज ढूंढना है। ढूंढना कैसे? एनरोलमेंट नंबर वाइज ढूंढना है। तो वो कैसे ढूंढेंगे एनरोलमेंट नंबर वाइज इस टेबल में से? एनरोलमेंट नंबर के सामने जो प्रोडक्ट आईडी उसको रिलेट करेंगे और ऐसा क्लियर है आपको। तो एग्जैक्टली वो चेक करेंगे कि भाई उस टेबल में वो डेटा अवेलेबल है कि नहीं।
तो करना क्या है, मुझे पहले प्रोडक्ट आईडी जो है वो मुझे यहाँ पे लाना पड़ेगा। प्रोडक्ट आईडी ये जो टेबल में है ना, ये लेफ्ट मोस्ट कॉलम में है और ये टेबल में सेल्समैन आईडी लेफ्ट मोस्ट कॉलम में है। तो करेंगे क्या, तो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले इसे डिफाइन कर लो। ऑलरेडी मैंने इसे डिफाइन कर लिया। इस रेंज को सिलेक्ट करो, नाम दे दो, जो कि आप देख सकते हैं इसका नाम मैंने ऑलरेडी डिफाइन किया, लिस्ट थ्री है, राइट। और इस टेबल को भी मैंने सिलेक्ट किया, इसका नाम ऑलरेडी डिफाइन किया, लिस्ट फोर। सेव टाइम, अभी हमें पता है कि नाम कैसे डिफाइन करना है, सिलेक्ट करके आपको उस नाम देना है, एंटर करना है। तो ये मैंने पुराने एग्जाम्पल में बताया। अब हम यहाँ पे करेंगे क्या, यहाँ पे मैंने ड्रॉप डाउन लिस्ट भी बना के रखा है ऐसे। ये ड्रॉप डाउन लिस्ट कैसे बनाना है नहीं पता तो बता देता हूँ। सिंपल है, आपको कहीं पे भी ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाना है उस पर कर्सर रखना है, डेटा में जाना है बेटा, बेटा यहाँ पे डेटा टैब ऊपर दिखाई दे रहा है, डेटा टैब, डेटा टैब में क्लिक करना है। डेटा टैब में जब आप क्लिक करोगे उसके बाद आपको क्लिक करना है डेटा वैलिडेशन के अंदर। ये रहा data validation option, right. Data tab में डेटा वैलिडेशन, एक डायलॉग बॉक्स आपके सामने आ जाएगा। इस डायलॉग बॉक्स के अंदर आपको काम करना है, यानी कि यहाँ पे अलाउ एनी वैल्यू जो दिख रहा है ना, अलाउ एनी वैल्यू, उसकी जगह आपको लेना है यहाँ पे लिस्ट, अलाउ की जगह लिस्ट लेना है। छोटी सी बात याद रखो, लिस्ट आपको पहले से आती तो कोई बात नहीं, वीडियो थोड़ा सा भगा दो आगे, राइट। तो सोर्स में कर्सर रखो, लिस्ट लेने के बाद सोर्स में कर्सर रखो और ये लिस्ट ले लो। इस लिस्ट को इतना ही लोगे तो उतने ही नंबर आएंगे। अगर आप ऐसा एक कॉलम लोगे तो इसमें आगे चलकर जितने भी नंबर टाइप होंगे वो भी लिस्ट में आएंगे, वो आपके ऊपर है कितने लेने हैं। तो आप इतने लेंगे तो इतने नंबर आएंगे, याद रखिए। और आगे चलकर जितने भी नंबर है वो चाहिए तो ए पे क्लिक कीजिए, पूरा लिस्ट आ जाएगा। A one, A two to A eleven, देखिए रेंज सिलेक्ट हो चुका है सोर्स में, और ओके कीजिए, बस ये लिस्ट तैयार है आपके सामने, हाजिर है। बस सिलेक्ट करने के लिए ऐसा लिस्ट बना दिया, टाइप करने में ईजी जाएगा ना, इसलिए लिस्ट बना दिया। अब इस लिस्ट को क्लियर करना है तो डेटा वैलिडेशन में जाओ और क्लियर ऑल, नहीं चाहिए मुझे क्लियर ऑल, ओके डिलीट कर दो। फिलहाल यहाँ पे मुझे चाहिए कि मैं अगर यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ product ID, sorry salesman ID one, तो यहाँ पे उसका प्रोडक्ट आईडी दिखाई दे। पहले प्रोडक्ट आईडी दिखाएंगे, देखेंगे, लाएंगे और फिर सेल्समैन लाएंगे। तो मैंने यहाँ पे टेबल के नाम क्या दिए याद रखना है, list one, list three, sorry list four, इसका नाम है याद रखना है। यहाँ पे आना है और vlookup का फॉर्मूला पे काम करना है, is equal to V lookup. V lookup जब आप देते हो, लुकअप वैल्यू ये वाली रहेगी। आपको आप इसे ड्रैग करना चाहते हो तो इसे फिक्स करोगे, हॉरिजॉन्टल ड्रैग करना है, इसे हमें फिक्स करना है, राइट। इसे फिक्स करना मत भूलिए क्योंकि इसे हमें हॉरिजॉन्टल ड्रैग करना है आगे चलकर फॉर्मूला को। कोमा टेबल एरे हमारे पास है लिस्ट थ्री, जो कि हम लिस्ट लिखेंगे, लिस्ट वन टू थ्री, सभी टेबल की लिस्ट आ जाएगी यहाँ पे, जितने भी टेबल में हमारे पास लिस्ट है जो भी हमने बनाई है। तो लिस्ट हमारे फिलहाल तीन नंबर की है, तो लिस्ट थ्री यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया। कॉमा लिस्ट थ्री के बाद क्या आ रहा है, column index number, table array हो गया column index number, right. Column index number अभी फिक्स रहेगा, इसके लिए दो और जीरो। अभी कॉलम इंडेक्स नंबर दो क्यों लिया, क्यों फिक्स लिया है, क्योंकि इस टेबल में एक ही कॉलम है और ये है प्रोडक्ट आईडी और वही चाहिए हमें फिक्स। तो एंटर कीजिए और वही आ रहा है।
अगर आप यहाँ पे 1007 भी लेते हो, 4 भी लेते हो, तो उसी का ही पी आर ज़ीरो ज़ीरो फोर, उसके सामने जो प्रोडक्ट आईडी लिखा है वो हमारे पास एक vlookup में आ गया। इस vlookup में हमने ये देख लिया कि हमें क्या करना है, प्रोडक्ट आईडी कैसे निकालना है। प्रोडक्ट आईडी हमने निकाल लिया। अब हम नेस्टेड vlookup सीख रहे हैं, तो इस vlookup के अंदर और हमें क्या करना है, एक और vlookup लाना है। तो हम ये वाली जो वैल्यू आती है ना, ये, ये वाली वैल्यू जो आती है इस टेबल में अगर देखेंगे तो ये लुकअप वैल्यू है। ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूँ। ये जो वैल्यू आ रही है इस टेबल में ये लुकअप वैल्यू है, लुकअप, इसे हमें देखना है, इस वैल्यू को यहाँ पे देखना है, इस वैल्यू को यहाँ पे देखना है, देखना है तो इस वैल्यू को लुकअप वैल्यू बना दो। अगर मैं यहाँ पे एक और vlookup नीचे लगाता हूँ समझाने के लिए, vlookup, ये लुकअप वैल्यू आप बना देते हैं, कॉमा, ध्यान से देखिए ये वैल्यू लुकअप वैल्यू बना दी थोड़ी देर के लिए। यहाँ पे इस टेबल को सिलेक्ट करना है, यानी कि वो हमारा लिस्ट 4 है, सिलेक्ट नहीं कर रहा हूँ मैं, लिस्ट 4 ले रहा हूँ, डायरेक्ट सिलेक्ट होगा, कोमा, 2 नंबर का आंसर चाहिए यहाँ पे भी हमें, कोमा 0, 2 नंबर क्यों, क्योंकि अभी हम देखेंगे तो 1 नंबर कॉलम में प्रोडक्ट आईडी, 2 नंबर में सेल्समैन, ये टेबल में 1 नंबर कॉलम में प्रोडक्ट आईडी, 2 नंबर में सेल्समैन, 3 नंबर प्रोडक्ट, 4 नंबर जोन, 5 नंबर सेल्स। तो ये 2 नंबर का रिजल्ट चाहिए, सेल्समैन चाहिए। एंटर करते सेल्समैन आ रहा है, सेल्समैन थॉर है, 1004 का सेल्समैन थॉर है, राइट है। अगर मैं यहाँ पे 1001 लेता हूँ तो एग्जैक्टली आ रहा है शक्तिमान और पीआर। ये देखिए ये इसको शो कर रहा है और ये इसको शो कर रहा है। कुछ समझ में है आपको? तो ये नेस्टेड vlookup है, लेकिन ये vlookup अलग लिखा है, राइट। तो ये नेस्टेड कैसे हो गया भाई, ये तो दो अलग अलग हो गए। तो इससे क्या करना है, उसको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो मैंने ई फोर लिखा है ना, ई फोर्टीन, ये क्या है, ये वाली चीज़ है। तो ये वाली चीज़ जो है, ये वाली चीज़ है नहीं, ये वाला फॉर्मूला जो है, ओके, चीज़ वैसे बड़ी मस्त है। ये वाला फॉर्मूला जो है, ये अगर आप यहाँ से कॉपी करते हो और कॉपी करने के बाद ई फोर्टीन के इस प्लेस पे, इस प्लेस पे इस फॉर्मूला को पेस्ट करते हो, देखिए मैंने लुकअप वैल्यू में, ये लुकअप वैल्यू में पूरा का पूरा एक vlookup लिया है, यानी कि नेस्ट किया, vlookup within vlookup, nested vlookup हम बोलेंगे इसको। सो vlookup के अंदर ही एक और vlookup डाल दिया, लुकअप वैल्यू की जगह ये vlookup आएगा। ये vlookup क्या आंसर देने वाला है, आप एफ नाइन प्रेस करके देख सकते हैं प्रॉपरली आ रहा है कि नहीं। इसी vlookup को मैंने सिलेक्ट किया है पूरा और एफ नाइन प्रेस करते हुए ये बता रहा है कि ये, ये आंसर बताएगा जो कि ऑलरेडी ऊपर बता रहा है। कंट्रोल जेड, एफ नाइन क्या है आपको पता है, मैंने बताया था, सिलेक्ट करो किसी भी फॉर्मूला को, एफ नाइन प्रेस करो, वहाँ पे वो रिजल्ट बताता है। अगर उतने पोर्शन में वो रिजल्ट देखना है आपको तो। अब आप एंटर करोगे तो रिजल्ट वही आ रहा है, आपको हमें जो चाहिए तो वो मिल गया है। तो हम यही काम करते हैं, V lookup within V lookup, nested V lookup, और यही हम काम करेंगे। यहाँ पे कंट्रोल एक्स करेंगे इसको और यहाँ पे कंट्रोल वी करेंगे। मैंने नीचे का फॉर्मूला डिलीट नहीं किया, कंट्रोल वी, यहाँ पे इज इक्वल टू रहने दो यार, इज इक्वल टू नहीं आया, एंटर। अब आपको ये नीचे वाला डिलीट कर देना है क्योंकि मैंने एग्जाम्पल के लिए लिया था आपको दिखाने के लिए। सो आपको ये तो समझ में आया, लेकिन इसे ड्रैग कर सकते हैं कि अभी नहीं ड्रैग कर सकते, क्योंकि ये वाली चीज़ जो है ना यहाँ पे, what is I am going to say, second वाला कॉलम इंडेक्स नंबर यहाँ पे मैंने 2 दिया है।
जो दो vlookup है ना, अंदर की vlookup का कॉलम इंडेक्स नंबर दो ही रहेगा क्योंकि उसमें दो ही कॉलम है ये टेबल में। लेकिन ये वाले टेबल में दो कॉलम नहीं है, हमें प्रोडक्ट आगे ढूंढना है, हमें जोन है, हमें सेल चाहिए, तो भाई हमें ये दो नहीं चाहिए। तो हम यहाँ पे फॉर्मूला लेंगे, सेकेंड वाला जो दो कॉलम इंडेक्स नंबर है उसकी जगह हम अपना कॉलम का फॉर्मूला लेंगे। जब मैं कॉलम लिखूंगा तो उतने से बात नहीं बनने वाली। हम फॉर्मूला लिख रहे हैं पाँच नंबर कॉलम में, यहाँ पे देखना है ई, ई है एक दो तीन चार पाँच नंबर कॉलम, यहाँ से काउंट करना है हमेशा जब कॉलम फॉर्मूला की बात आती है तब। तब हमने देखा पाँच नंबर कॉलम की बारी है इसकी, तो पाँच में से अगर मैं तीन माइनस करूँ तो हमें दो मिलेंगे। दो चाहिए ना हमें, ऑफकोर्स हमें अल्टीमेटली वहाँ पे जाना है जहाँ पे जो रिक्वायरमेंट है। तो दो मिल गया और अब हम ड्रैग करने के लिए रेडी है, रेडी है कि नहीं देखते हैं, रेडी है, रेडी है, रेडी है, यस रेडी है, सब कुछ है। हमने फिक्स भी किया है लुकअप वैल्यू को, और लिस्ट थ्री और फोर तो ऑलरेडी फिक्स है, उसे करने की ज़रूरत नहीं है। ओ ग्रेट, अगर आप लिखते हो वन ज़ीरो ज़ीरो थ्री तो मिल जाएगा आपको आंसर। बल्ले बल्ले, हमने जान लिया Nested Vlookup, vlookup के अंदर vlookup कैसे होता है। कुछ नया और इंटरेस्टिंग सीखा है। इस वीडियो को लाइक तो ऑलरेडी आपने किया होगा, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए, राइट। फिलहाल तो पार्ट फाइव की तरफ बढ़ते हैं गाइड्स। सो पांचवा एग्जाम्पल vlookup का काफ़ी इंटरेस्टिंग है आपके लिए कि vlookup में हम डायनामिक फिल्टर लगा सकते हैं vlookup के जरिए। जी हाँ दोस्तों, डायनामिक फिल्टर कैसे, देखिए अगर आप यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं टाइगर बाम की जगह टूथपेस्ट, तो टूथपेस्ट के कितने बार सेल्स है वो रिकॉर्ड आ रहा है। यहाँ पे कितनी बार सेल्स हो चुका है, वेस्ट सिटी में हो रहा है, टूथब्रश साउथ सिटी में सेल्स है, और झंडू बाम, ये झंडू बाम जो है ये है वेस्ट और नॉर्थ सिटी में सेल्स, उसका रिपोर्ट आ रहा है। टाइगर बाम लीजिए उसके तीन। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है क्या फिल्टर होके इस टेबल में से डेटा आ रहा है जो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे रिपीटेड वैल्यूज़ है और रिपीटेड वैल्यूज़ होने के बावजूद भी हमें रिपीटेड वैल्यूज़ की जितना भी डेटा है वो अलग सा vlookup ला के दे रहा है। जी हाँ, ये vlookup है, लेकिन किया क्या है इसके लिए, मैंने एक सपोर्ट कॉलम यहाँ पे लिया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ध्यान से तो मेरे पास बी से लेकर डी तक की कॉलम है। ए कॉलम कहाँ पे है, यहाँ पे ए कॉलम मैं लेफ्ट साइड में लेके जा रहा हूँ, नहीं आ रहा है क्योंकि मैंने ए कॉलम यहाँ पे हाइड किया है। तो मैं इसे सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा और अनहाइड करूँगा। ये देखिए कॉलम को मैंने हाइड रखा है, राइट क्लिक करके कॉलम को अनहाइड करता हूँ। ए कॉलम को यहाँ पे एक छुपा के रखा था कॉलम, जिसमें मैंने कुछ यूनिक प्रोडक्ट निकाले थे। क्या था ये हाइड कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ क्या करना है, उसके लिए क्या क्या स्टेप्स है मैं आपको समझाने वाला हूँ डिटेल में। तो यहाँ का पुराना फॉर्मूला मैंने डिलीट कर दिया यहाँ पे सिलेक्ट करके, और यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ अभी क्या है। यूनिक प्रोडक्ट करके एक कॉलम मैंने एक नया ऐड किया है। यहाँ पे एक कॉलम आप राइट क्लिक करके ऐसा कॉलम इंसर्ट करो और यहाँ पे कुछ काम करना है नए कॉलम में हमें। तो मैंने एक नया कॉलम इंसर्ट ऑलरेडी कर लिया है। मुझे क्या करना है कि यहाँ पे रिपीटेड है तो मुझे इनको unique ID, unique product ID देना है, यूनिक प्रोडक्ट नेम देना है, आई मीन टू से। तो यूनिक प्रोडक्ट नेम हम कैसे देंगे, क्या करेंगे उसके लिए, तो चलिए इस कॉलम में हम करने क्या वाले मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है। लेकिन इसके पहले मैं आपको एक काउंट if formula यहाँ पे बताऊंगा। काउंट if formula यहाँ पे हम कैसे अप्लाई करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे। Is equal to count if. अच्छा, काउंट if formula आपको नहीं आता है तो उसके ऊपर ऑलरेडी यूट्यूब पे मैंने वीडियो बनाए थे काउंट if से रिलेटेड, वो भी देख सकते हैं आप, या फिर मेरी वेबसाइट पे पूरे फॉर्मूलाज का कोर्स ही है excel का, जो कि मैंने इंट्रो पार्ट में ही आपको बताया था स्टार्टिंग में। अगर आप इंटरेस्टेड रहेगा तो काउंट इफ क्या है, काउंट इफ्स क्या है, सम इफ्स क्या है, सारे फॉर्मूलाज यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। लगभग आप देख सकते हैं यहाँ पे डेढ़ सौ से ज़्यादा ट्यूटोरियल आपको मिलने वाले हैं जो कि excel formula से रिलेटेड है और वो भी डिस्काउंट प्राइस में चल रहा है। तो जल्दी से इस कोर्स को इनरोल कीजिए learn more pro dot com website पर विजिट करके, राइट। तो Learn More Pro dot com की इस ऑफर को मिस मत कीजिए, बहुत कुछ आपको सीखने मिलने वाला है दोस्तों। और कम फीस में आपको डेढ़ सौ से ज़्यादा ट्यूटोरियल जिसमें तीस घंटे से प्लस वीडियोस, Certificate, सारी चीज़ें मिलने वाली, राइट। तो फिलहाल तो मैंने एडवर्टाइज छोटी सी कर दी, ज़रूरी था, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि काउंट इफ कैसे यूज़ करेंगे इसमें हम। काउंट इफ, अब हम यहाँ पे काउंट इफ लेते हैं। काउंट इफ में हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपको रेंज कोमा क्राइटेरिया ये देना है। तो मैं रेंज क्या ले रहा हूँ, मैं ये रेंज ले रहा हूँ। काउंट इफ करता क्या दरअसल आपको पता है, काउंट इफ क्या करता है, इस रेंज में एक चीज़ कितनी बार आ गई है वो काउंट करके देगा इस रेंज पे, राइट। लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ, इस पूरे रेंज में नहीं काउंट कर रहा हूँ, मैं बी टू टाइप करूँगा और बी टू के बाद मैं यहाँ पे कोलन टाइप करूँगा। याद रखिए मैं क्या कर रहा हूँ, दोबारा दिखाता हूँ, मैं इसको जूम करके ज़रूर बताना चाहूँगा। काउंट इफ ये फॉर्मूला मैं यहाँ पे दूंगा, काउंट इफ दे दिया मैंने, और उसके बाद मैंने बी टू सिलेक्ट किया, ये वाली सेल सिलेक्ट की, ध्यान से देखिए बी टू मतलब उसके सामने वाली सेल, और मैंने कोलन दे दिया। जैसे मैं कोलन दूंगा ना, शिफ्ट और कोलन प्रेस करूंगा तो यहाँ पे दोबारा बी टू आ जाएगा। लेकिन ये पहला वाला जो बी टू है ना, ये पहला वाला बी टू, इसको मैं एफ फोर प्रेस करके फिक्स कर दूंगा, समझे B two, I mean B two, okay, B two किसी का नाम हो सकता है, I am just joking, but B two ये आपको पहले वाला लॉक करना है, दूसरे वाला नहीं। और हम क्या ढूंढेंगे इसमें, बी टू से लेकर बी टू में हम बी टू ही ढूंढेंगे। क्या बात है, बी टू से लेकर बी टू में बी टू ढूंढेंगे और एंटर करेंगे। क्या होगा मैं आपको बताता हूँ, एंटर कीजिए और यहाँ पे आपको रिजल्ट आएगा। आप थोड़ा थोड़ा ड्रैग करके रिजल्ट देखिए। पहले आपने ये ड्रैग किया, आयोडेक्स एक ही बार आया है, टाइगर बाम ऊपर की लिस्ट में एक ही बार आ रहा है, मतलब क्या होगा ये देखिए फॉर्मूला में। अब यहाँ पे ये बी टू पहला वाला फिक्स है, दूसरा वाला नहीं है फिक्स। ध्यान से सुनिए, इसे ध्यान से समझिए। पहला वाला बी टू फिक्स है, दूसरा वाला बी टू फिक्स नहीं है, वो बी टू फिक्स नहीं इसलिए उसका बी थ्री हो चुका है। और ऑफकोर्स यहाँ पे लास्ट वाला भी बी थ्री, ये वाला भी फिक्स नहीं है तो वो भी बी थ्री। तो ये क्या कर रहा है, बी टू से लेकर बी थ्री रेंज में बी थ्री ढूंढेगा कितनी बार आ रहा है। आप नीचे ड्रैग करोगे ये आपको उस बी टू से लेकर बी फोर में बी फोर ढूंढेगा, यानी कि हमेशा ये वाली सेल उसकी ऊपर की रेंज में ढूंढी जाएगी। अब आपके पास जब डबल आ जाएगा ना कोई भी वैल्यू, ये देखिए आयोडेक्स, तो आयोडेक्स दो क्यों आ रहा है, क्योंकि आयोडेक्स ऊपर वाली रेंज में पहले से आ रहा है। इस आयोडेक्स को वन क्यों दिया, क्योंकि ये रेंज इतनी ही थी, इस फॉर्मूला में ये रेंज बी टू से बी टू ही थी, लेकिन इस वाले फॉर्मूला में रेंज है बी टू से बी सिक्स, यानी ये बी टू से लेकर बी सिक्स तक बी सिक्स वाली वैल्यू यानी आयोडेक्स वाली वैल्यू कितनी बार है, कितनी बार है, दो बार है। तो आयोडेक्स पहली बार आएगा तो एक ही बार आएगा, दूसरी बार आएगा तो दो बार आएगा, तीसरी बार आएगा तो तीन आएगा आपको। यहाँ पे देखिए टाइगर बाम तीन क्यों आ रहा है, क्योंकि टाइगर बाम इसके ऊपर की रेंज में बी टू से लेकर बी इलेवन रेंज में बी टू से लेकर बी इलेवन रेंज में टाइगर बम यहाँ पे भी है, टाइगर बम यहाँ पे दो तीन हो गए, राइट। तीसरा काउंट है इसका, मतलब उसको तीन दे देगा वो। सो काउंट टिप समझ में आया काम क्या कर रहा है। जब वो वैल्यू रिपीट होती है तो काउंट टिप उसको अगला नंबर देगा उसी वैल्यू को, क्योंकि हमने रेंज कौन से फॉर्मेट में रखी है, ये एक्सपांडेबल फॉर्मेट में रेंज रखी है मैंने, फिक्स नहीं है। एक को फिक्स रखा है और बी टू जो है एक्सपांडेबल है, जब ड्रैग होगा तो एक्सपांड होते जाएगा रेंज आगे, राइट। ये लॉजिक को समझो, ये काउंट इफ के लॉजिक को बहुत जगह पे यूज़ किया जा सकता है अलग अलग रिपोर्ट्स के लिए। तो इस लॉजिक को यहाँ पे समझो कि मैंने ये रिपीटेड वैल्यूज़ को डिटेक्ट करने के लिए यहाँ पे मैंने काउंट इफ को यूज़ किया है। डेफिनेटली आपको समझा होगा, repeated value count if count कर रहा है और उसको अगला नंबर दे रहा है, और वो ऊपर की रेंज में इस टाइगर बाम को दो ही नंबर क्यों दिया है वो आपको समझ में आया होगा, क्योंकि वो नीचे वाले रेंज में जो टाइगर बाम आ रहा है उसे नहीं काउंट कर रहा है। ये बी टू से लेकर बी सेवन में टाइगर बाम कितने हैं, तो उसने बोला कि टाइगर बाम इसमें दो है, ऊपर एक टाइगर बाम नीचे एक बाम, दो दो बाम। ये टाइगर बाम वर्ड लिखा है मैंने, बी ए एल एम। आप बोलोगे बालम, बालम नहीं है, एक स्टूडेंट ने पढ़ लिया था सर ये क्या है, राइट। तो <laughs> बालम क्या है, बालम नहीं है, बाम है, एल साइलेंट, राइट। ओके चलो ठीक है। अब आपको मैं बताऊं कि यहाँ पे मुझे करना क्या है। इस काउंट इफ को आप फॉर्मूला तो बता दिया, इस काउंट इफ में मैं क्या करूँगा, इस काउंट इफ के आगे इसको ज्वाइन करूँगा, इस बी टू को, इस बी टू के वैल्यू को। तो मैं क्यों ज्वाइन करूँगा वो आपको समझ में आ जाएगा इस काउंट इफ में, क्योंकि वो मुझे यूनिक यूनिक आईडी दे देगा ना हर एक का। अभी आपको क्या मिल रहा है, वन डब रिपीट रिपीट मिल रहा है, टू टू रिपीट मिल रहा है, लेकिन जब मैं यहाँ पे इसके आगे बी टू लिखूँगा, यहाँ पे बी टू और ज्वाइन करने के लिए एंड, बी टू मतलब वही सेल आयोडेक्स का नाम, बी टू एंड लिखा मैंने, बी टू एंड आगे काउंट इफ, राइट। ये आप फॉर्मूला आप देख सकते हैं क्या आएगा, आयोडेक्स वन आएगा क्योंकि बी टू उसके साथ ज्वाइन है, काउंट इफ का जो रिजल्ट है वो आना ही है, वन था, लेकिन आयोडेक्स नाम के साथ ज्वाइन होगा वो, और मैं ड्रैग करूँगा तो अभी देखिए टाइगर बम वन आ रहा है। ये वाला डिलीट कीजिए थोड़ी देर के लिए, यहाँ पे जो चीज़ फॉर्मूला दिया है उसे डिलीट कीजिए। ओके, तो यहाँ पे tiger balm one, tiger balm one, tiger balm one, tiger balm two, tiger balm three, सब यूनिक है, सब यूनिक, कोई एक सिमिलर नहीं है। अभी आपको आयोडेक्स वन एक ही बार मिलेगा, आयोडेक्स वन दोबारा नहीं मिलेगा, आयोडेक्स टू मिलेगा डायरेक्ट, राइट। तो आपको ये यूनिक प्रोडक्ट मिल गया, यूनिक प्रोडक्ट नेम मिल गया, आपने खुद बना लिया इसे और ये काउंट इफ की मदद से बना लिया, राइट। ओके, तो आपको ये तो पता चला कि कैसे बनाना है, इसको पहले सेपरेटली कर लो। अब आपको यहाँ पे आना है और यहाँ पे कुछ लॉजिक और बिल्ड करना है। यहाँ पे क्या लॉजिक बिल्ड करना है, यहाँ पे हमें करना क्या है, सिंपल है, हम देंगे vlookup पहले vlookup देंगे। यहाँ पे देखिए लुकअप वैल्यू पूछा जा रहा है। अब लुकअप वैल्यू हमारी लुकअप वैल्यू हमारी ये है, टाइगर बाम है। टाइगर बाम तो यहाँ पे पड़ा है, लेकिन ये टाइगर बाम रिपीटेड है, तो ये तो लुकअप टेबल नहीं है। अभी लुकअप टेबल, लुकअप वैल्यू हमारा ये जो ढूंढ रहे हैं हम, हम इसमें ढूंढने वाले, लेकिन यहाँ पे टाइगर बाम वन है, टाइगर बाम टू है, टाइगर बाम थ्री है।
राइट। अब आपको जो टाइगर बाम मिल रहा है वो टाइगर बाम नाम है, लेकिन यहाँ पे वन टू थ्री है, वो तो इस रो में है ही नहीं, तो कैसे करेंगे हम? इसके साथ एंड करेंगे, एंड, और इसके साथ अगर टाइगर बाम वन है तो वन लेंगे, टू है तो टू लेंगे, थ्री है तो थ्री, लेकिन वन टू थ्री ऐसा चेंज करने में टाइम जाएगा, तो हमारा वही रो वाला कंसेप्ट हम यूज़ करेंगे, क्योंकि इस फॉर्मूला को हम वर्टिकल ड्रैग करने वाले जितना भी रिपोर्ट्स आना है, तो हम यहाँ पे रो वाला कंसेप्ट यूज़ करें। अगर यहाँ पे मैं रो लिखूंगा, एंड करके रो लिखूंगा, इस जी टू के साथ रो ज्वाइन कर रहा हूँ मैं, तो रो क्या बताएगा, इसको सिलेक्ट कीजिए और एफ नाइन कीजिए और इसका जवाब देखिए, ये बताएगा कि पाँच, भाई पाँच बता रहा है, पाँच, राइट। एफ नाइन करेगा तो ये पाँच बताएगा, तो पाँच रो में आ रहा है, तो क्या करेंगे भाई, तो रो आपको पाँच बता रहा है, लेकिन पाँच तो मुझे नहीं चाहिए, तो मैं इसमें से माइनस करूँगा। कितना माइनस करना है मुझे यहाँ पे, रो ऑफकोर्स मुझे चाहिए यहाँ पे कितना, मतलब चार माइनस करेंगे तो वहाँ पे मुझे वन चाहिए, तो जी वन आएगा, ये जी वन यानी टाइगर बम वन, तो टाइगर बम वन कहाँ पे उसका रिपोर्ट आपको दिखाई देगा, राइट। इस रो के लिए वन आएगा। जब मैं इसे हॉरिजॉन्टल ड्रैग करूँगा तो ये रो की वैल्यू तो बढ़ने वाली है, रो पाँच थोड़ी रहने वाला है, रो छः सात आठ होने वाला है, तो छः में से चार माइनस हो जाएंगे तो दो आएगा, तो आपको टाइगर टू की वैल्यू नीचे के सेल में आ जाएगी, टाइगर बम टू की, टाइगर टू नहीं। सो यहाँ पे आपको डेफिनेटली ये समझा होगा इसका रिजल्ट क्या आने वाला है। अगर मैं माइनस फोर करूँ तो ये माइनस फोर मैंने क्यों किया है, क्योंकि ये रो है, रो नंबर पाँच में लिखा गया फॉर्मूला है ये रो, तो रो की वैल्यू पाँच बताएगा और पाँच में से चार गए तो रिजल्ट देखो क्या आएगा, वन, राइट। इसे एफ नाइन प्रेस करके मैंने दिखाया। तो हमें ये चाहिए टाइगर बम वन, ये हमारा ये पूरा रिजल्ट क्या आता है, ये पूरे को सिलेक्ट कीजिए, एक बार पूरा सिलेक्ट कीजिए, एफ नाइन प्रेस कीजिए, tiger balm one, yes exactly यही लुकअप वैल्यू हमें चाहिए और वो मिल गई, राइट। एफ नाइन प्रेस करके मैंने बताया, कंट्रोल जेड किया, कोमा, टेबल आ रही, किस टेबल में ढूंढना है, इस टेबल में ढूंढना है, मैंने इस टेबल को नाम नहीं दिया इसलिए मुझे सिलेक्ट करना पड़ेगा, आपको उस नाम देना चाहिए, लेकिन इस बार हम इससे काम चला लेते हैं, इसे फिक्स कर देते हैं, नाम नहीं दिया था। फिक्स करने के लिए आपको पता है एफ फोर प्रेस करना पड़ेगा, ए वन से डी इलेवन में। याद रखिए हमारा ये पूरा टेबल है, यूनिक रिकॉर्ड हमारा लुकअप वैल्यू है, तो यहाँ से ही होगा। ओके क्लियर। अब आपके पास है आगे टेबल एरे के बाद आता है कॉलम इंडेक्स नंबर, तो यहाँ पे तो हमें इस कॉलम को राइट में ड्रैग करना है क्योंकि जोन और सेल्स आने चाहिए, तो यहाँ पे फिर कॉलम वाली लॉजिक यूज़ करेंगे हम। यहाँ पे रो भी यूज़ हो रहा है, कॉलम भी यूज़ हो रहा है एक साथ, ये सारी चीज़ें एक साथ यूज़ होगी तभी तो ना vlookup में आप मास्टर बनोगे, एडवांस सीखोगे तभी तो मास्टर बनोगे, राइट। तो इसलिए ये सारे फॉर्मूलाज को अभी क्लब कर रहे हैं हम। अब कॉलम क्यों लिया मैंने और कैसे लेना है, ये ये फॉर्मूला हम टाइप कहाँ पे कर रहे हैं, ये फॉर्मूला हम जी कॉलम में टाइप कर रहे हैं। यहाँ पे प्रोडक्ट हमें चाहिए, राइट। तो प्रोडक्ट हमें चाहिए, जी कॉलम में हम टाइप कर रहे हैं, जी कॉलम का नंबर आता है one two three four five six seven, ऐसे काउंट करेंगे सेवन। सेवन में से अगर मैं माइनस, यहाँ पे देखिए सेवन में से माइनस फाइव करता हूँ तो टू आएगा।
सेवन में से माइनस फाइव करूँगा तो क्या आएगा, टू आएगा। तो टू मतलब क्या आएगा इसमें से, ये प्रोडक्ट आएगा और यहाँ पे प्रोडक्ट ही चाहिए हमें। तो सेवन में से माइनस फाइव करो, याद रखिए ये देखिए सेवन कॉलम नंबर है कि नहीं, उसे चेक करने के लिए एफ नाइन प्रेस कीजिए, ये टू आना चाहिए। टू आ गया आंसर, मतलब सेवन में से माइनस टू, हमें टू ही चाहिए ना column index number. Column index number हमें दो चाहिए क्योंकि दो नंबर में हमारे पास प्रोडक्ट पड़ा है इस टेबल में, ये दो नंबर पे है, ये तीन नंबर पे है, और वो आपको ऑटोमेटिक लेगा आगे क्योंकि माइनस फाइव है तो ऑटोमेटिक कॉलम बढ़ेगा तो माइनस फाइव हो जाएगा। और एग्जैक्ट मैच चाहिए, एग्जैक्ट मैच, राइट। हम यहाँ तक करेक्ट है ऐसा समझ के हम एंटर प्रेस करते, समझना नहीं है, करेक्ट ही है वैसे। तो यहाँ पे मुझे ड्रैग करना है और, और रिजल्ट गलत आ रहा है, और रिजल्ट इसलिए गलत आ रहा है क्योंकि हमने इस जी टू के साथ एक काम नहीं किया। आपने भी मुझे नहीं बताया, क्या बात है, जी टू को हमने फिक्स नहीं किया, हम यहाँ तक करेक्ट नहीं थे, कहीं ना कहीं पे गलत थे। और जो अब हमें पता चला है कि हमें इसे फिक्स करना चाहिए था, जो कि मैंने इसे फिक्स कर दिया, एंटर प्रेस किया। Now I am dragging it, drag it horizontally and get it the answer. Oh great, मिल गया। अब इसे वर्टिकली भी ड्रैग कीजिए, मिलता है कि नहीं आंसर? जवाब तो मिलना चाहिए, मिल गया है। लेकिन ये क्या आया है, ये मैंने एक्स्ट्रा क्यों लिया, क्योंकि ज़्यादा भी प्रोडक्ट हो सकते हैं इसके लिए। तो ये एक्स्ट्रा चीज़ों की जगह ऐसा आने वाला है। जब आपके पास टाइगर बम के अलावा यहाँ पे कुछ और है, आयोडेक्स है, तो आपको ये वाला भी इस तरह से दिखाई देगा क्योंकि यहाँ पे नहीं है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है मैंने आपको बताया है। ई पेरर वाला पार्ट आपने देखा होगा, ई पेरर, राइट, ई पेरर वाला पार्ट में हमने देख बताया, ई पेरर पार्ट यहाँ पे हुआ ना, ई पेरर, राइट, थर्ड पार्ट में। तो ई पेरर यहाँ पे फॉर्मूला डाल दो और इसके एंडिंग में कोमा देके, कोमा देके इन्वर्टेड कोमा में ब्लैंक दे दो बस। देखिए ये फॉर्मूला में मैंने क्या किया, इन्वर्टेड कोमा में लास्ट में मैंने ब्लैंक दे दिया है, ब्लैंक, राइट। और एंटर कीजिए, एंटर कीजिए, रिजल्ट देखिए, एंटर एंटर दो बार कीजिए और ई पेरर तो हमने डाल दिया है। अब इसे ड्रैग करके रख देते हैं। ग्रेट, अब आपने आयोडेक्स सिलेक्ट किया है, अगर आप, आप, आप टूथपेस्ट सिलेक्ट करो, टूथपेस्ट का रिजल्ट मिलेगा, टूथब्रश सिलेक्ट करो उसका रिजल्ट मिलेगा, जो सिलेक्ट करो उसका रिजल्ट मिलना ही चाहिए, मिलेगा ज़रूर। समझे झंडू बाम कैसे आया दिखाई दे रहा है आपको। I am just kidding guys. तो आपको ये डेफिनेटली समझा होगा। सो, अगर आपने ये सीख लिया होगा कि कैसे करना है तो बस आगे के पार्ट की तरफ बढ़ते हैं, राइट, पार्ट नंबर सिक्स की तरफ। और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अगर आपने लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कीजिए, किया है तो आपको मत कीजिए डबल लाइक। तो यहाँ पे पार्ट सिक्स में हम देखने वाले डबल वी लुकअप। अब डबल वी लुकअप कब यूज होता है ये सिनेरियो भी समझ लेते हैं। पहले सिनेरियो देखिए, और यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ भी है डबल vlookup के साथ आपको मैं बताऊंगा। यहाँ पे हमने एक लिस्ट तैयार करनी सीखी थी कि यहाँ पे हमने ड्रॉप डाउन लिस्ट तो आपको पता है कैसे बनानी है, राइट। ड्रॉप डाउन लिस्ट मैंने पहले भी बता दिया आपको, डेटा वैलिडेशन में जाकर कहाँ पे बताया था, इसमें बताया था, हाँ ना, Nested Vlookup में ड्रॉप डाउन लिस्ट कैसे बनाते हैं। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे लोगों को एक दिक्कत रहती है कि ड्रॉप डाउन लिस्ट में अगर आपके पास दो कॉलम में से लिस्ट है, जैसे मेरे पास मेरे केस में है, अब मेरे पास डबल vlookup मुझे यूज़ करना है इस पार्ट में, लेकिन डबल vlookup में मेरे पास दो प्रोडक्ट आईडी मतलब दो लुकअप वैल्यूज़ है, प्रोडक्ट आईडी भी है और बिल नंबर भी। अब ये दो लुकअप वैल्यू देखिए क्या मतलब है, इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। जब कभी भी आप प्रोडक्ट खरीदते हो तो प्रोडक्ट के ऊपर एक लेबल लगा रहता है, आपने देखा होगा, उस पर प्रोडक्ट आईडी लिखा रहता है और आपको एक बिल भी मिलता है जिस पे बिल नंबर रहता है। तो जब आपको उस प्रोडक्ट की वारंटी वेरीफाई करनी है या कुछ भी करना है वारंटी से रिलेटेड काम, तो आपको कंपनी पूछेगी कि भाई आपका बिल नंबर दो, आपने तो बिल गुम कर दिया, तो भाई आपके पास प्रोडक्ट है तो प्रोडक्ट आईडी डालो, राइट। प्रोडक्ट आईडी ऑनलाइन डालोगे तो आपको आप वारंटी स्टेटस मिलेगा, या फिर आपको बिल नंबर है, बिल नंबर फटाक से निकालो, बिल नंबर डालोगे तो आपको फटाक से प्रोडक्ट की डिटेल्स मिलेगी। तो आपको दो ऑप्शन है, दोनों में से कोई भी एक चीज़ डालो। अगर आपने कोई गवर्नमेंट की एग्जाम्स दी रहेगी तो आपको पता रहेगा, आपका बर्थ डेट डालो और या फिर पासवर्ड डालो। अगर आप बर्थ डेट नहीं जानते तो पासवर्ड डालो, पासवर्ड भूल गए तो बर्थ डेट डालो, ऐसी कुछ चीज़ें रहती है, या मोबाइल नंबर डालो, पासवर्ड डालो। तो दो चीज़ें हैं, दो लुकअप के बाद आपको रिजल्ट मिलना चाहिए, दोनों में से कोई भी एक। तो अगर मैं बिल नंबर सिलेक्ट कर चुका हूँ, यहाँ पे देखिए ड्रॉप डाउन में मैंने बिल नंबर और प्रोडक्ट आईडी रखा है, मैं प्रोडक्ट आईडी सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे सारे प्रोडक्ट आईडी आ रहे हैं। क्या बात है, देखिए ये प्रोडक्ट आईडी यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ये कैसे आई, एक नई चीज़ है, ये डेफिनेटली आपको मज़ा आएगा इससे सीखने के लिए। और अगर मैं यहाँ पे बिल नंबर लेता हूँ तो वही बिल नंबर लेता हूँ तो यहाँ पे देखिए क्या है, बिल नंबर आ रहे हैं, ओके। और बिल नंबर सिलेक्ट करते ही उसका डिटेल्स भी आ रहा है। ये तो vlookup का पार्ट है, ये वाला डबल vlookup का पार्ट है, इसे हम डिलीट मार देते हैं, यहाँ पे डबल vlookup करने वाले। लेकिन उसके पहले हम ये सीखेंगे कि भाई ये ड्रॉप डाउन मैं यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी सिलेक्ट करने के बाद इसमें प्रोडक्ट आईडी कैसे दिखाई देते हैं, ओके। तो इसे करने के तरीके होते हैं इनडायरेक्ट लिस्ट से, लेकिन मैं इनडायरेक्ट लिस्ट नहीं, यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ इंडेक्स और मैच। इंडेक्स और मैच, इंडेक्स और मैच आपके लिए काम कैसे करता है मैं आपको बता देता हूँ। मैच और इंडेक्स पहली बार आप देख रहे होंगे vlookup के अंदर, आगे भी vlookup के अंदर मैच एंड इंडेक्स सीखने वाले हैं हम, ओके। सो मैच करता क्या है ये पहले देख लेते हैं, पहली बार सीख रहे हो उनके लिए ही ये मैच, जिनको पहले से आता है वो लोग थोड़ा सा आगे भाग सकते हैं। Match, lookup value, lookup array, match type, तीन आर्ग्यूमेंट्स रहते हैं मैच में, तीन arguments, lookup value, lookup array, match, match type I mean to say. Lookup value हमें क्या ढूंढनी है, हमें ढूंढना है ये प्रोडक्ट आईडी। ध्यान से देखिए, मैं प्रोडक्ट आईडी ढूंढना चाहता हूँ। प्रोडक्ट आईडी ढूंढना है इस वाले टेबल में ध्यान से देखिए, इस वाले टेबल में मैं प्रोडक्ट आईडी ढूंढना चाहता हूँ। ओके, पूरा मैंने इस तरह से रेंज सिलेक्ट कर लिया है और कॉमा करके मैं एग्जैक्ट मैच देना चाहता हूँ। ये एग्जैक्ट मैच ही रहेगा हमेशा मैच में, यहाँ पे एग्जैक्ट मैच ही चाहिए हमें, अप्रॉक्स नहीं चाहिए, क्योंकि वहाँ पे जो लुकअप वैल्यू वो नंबर में है ही नहीं, कोई रेंज में नहीं है पर्टिकुलर। ओके, तो रेंज लुकअप तो है ही नहीं, रेंज में नहीं देख रहे हम, एग्जैक्ट देख रहे हैं। तो एग्जैक्ट मैच, एग्जैक्ट मैच मैंने यहाँ पे किया और मैंने इसे अभी क्या कर रहा हूँ, मैं सिंपली इसे करने के बाद मैं एंटर करूँगा और आपको दिखाई देगा कि ये प्रोडक्ट आईडी एक नंबर पे है। अगर मैं यहाँ पे बिल नंबर सेलेक्ट करता हूँ तो बिल नंबर उस वाली रेंज में दो नंबर पे है, राइट। आपको ये बता रहा है उसका कॉलम नंबर, क्या बता रहा है, कॉलम नंबर। अगर मैं यहाँ पे कुछ और टाइप करूँ तो वो नंबर बताएगा, सेल्समैन टाइप करूँगा तो सेल्समैन। फिलहाल ये डेटा वैलिडेशन में अगर मैं लुकअप वैल्यू यहाँ से लेता हूँ एच वन की जगह, एच वन की लुकअप वैल्यू है ना हमारी, अब अगर लुकअप वैल्यू मैं यहाँ से लेता हूँ और यहाँ पे मैं सेल्समैन लिख देता हूँ तो सेल्समैन का जो कॉलम नंबर है वो बताएगा तीन। मैं यहाँ पे प्रोडक्ट लिखता हूँ, प्रोडक्ट का कॉलम नंबर चार है। मैं यहाँ पे जोन लिखता हूँ, जोन का कॉलम नंबर पाँच है। तो कॉलम नंबर बताता है मैच। आपने जो रेंज सिलेक्ट की ए वन से एफ, ए वन से एफ में कितने कॉलम पे है, एग्जैक्टली कॉलम नंबर आपको वो बता रहा है, राइट। मैच तो आपको समझा कि मैच काम क्या कर रहा है यहाँ पे। यहाँ पे हम मैच को ऐसे रख देते फिलहाल के लिए, राइट। यहाँ पे मैच ने आपको बता दिया। यहाँ पे हमें फिलहाल चाहिए bill number. Okay, bill number का कॉलम नंबर है टू। अब मैं यहाँ पे इंडेक्स यूज़ करूँगा। तो अब इंडेक्स में क्या करेंगे हम, यहाँ पे मैं इंडेक्स फॉर्मूला दिखाता हूँ अलग सा टाइप करके। इंडेक्स फॉर्मूला कैसे लगाते हैं देखते हैं। इंडेक्स, इंडेक्स में एरे आता है, एरे में हमारे पास ये पूरा एरे है, राइट। ये पूरा टेबल है, ये हमारा एरे ए वन से लेकर ई इलेवन तक हमारा एरे है। क्लियर है गाइज, ये एरे। उसके बाद हमें क्या करना है, इस एरे को फिक्स करना है, हमेशा फिक्स ही रहता है जब हमें ड्रैग करना रहता है, कोमा। उसके बाद आएगा यहाँ पे रो नंबर। रो नंबर तो हमारे पास है ही नहीं क्योंकि हम कॉलम में ढूंढेंगे ना उसको, प्रोडक्ट बिल, ये कॉलम हेडिंग्स है, तो रो हमें जीरो देना है यहाँ पे। रो बिल्कुल नहीं, इंडेक्स में रो में से वैल्यू नहीं, हमें कॉलम में से वैल्यू चाहिए। और कॉलम में से कौन सा है, ये वाला कॉलम पिक करेंगे। ये वाला कॉलम यानी कि ये मैच में से आया है ना, ये बिल नंबर लिखा तो ये टू, तो टू नंबर कॉलम यहाँ पे दिखाएगा और टू नंबर की वैल्यू यहाँ पे बताएगा। लेकिन यहाँ पे फिलहाल वैल्यू आपको नहीं मिलेगी क्योंकि ये रेंज है, राइट। रेंज है तो आपको पता है ये रेंज आपको कंट्रोल शिफ्ट एंटर से लानी पड़ेगी, कंट्रोल शिफ्ट एंटर याद रखिए। तो ये देखिए बिल नंबर कॉलम की हेडिंग आ गई। आपने क्या एंटर किया इधर, कंट्रोल शिफ्ट एंटर करना है। अगर आप सिंपली एंटर करेंगे ये एरे है और array without control shift enter नहीं चलता है, तो आपको इसे ड्रैग करना है। ड्रैग कीजिए, मैं ड्रैग करके दिखाता हूँ। और now we are having problem actually. हाँ, एफ थ्री, एफ थर्टीन हमें यहाँ पे फिक्स करना पड़ेगा, इसे मैंने फिक्स नहीं किया था। एफ थर्टीन को फिक्स कीजिए और अभी ड्रैग कीजिए, you will get the answer.
ड्रैग करके रखिए, लेकिन याद रखिए कि इसे हमें करना है कंट्रोल शिफ्ट एंटर। ओके, मैंने क्या किया, ड्रैग किया। ड्रैग करने के बाद भी आप कर सकते हैं, ड्रैग किया पहले, अगर रिजल्ट नहीं आया तो आप F2 बटन प्रेस कर सकते हैं और control shift enter button press करें और फिर रिजल्ट देखिए क्या आता है। गॉट इट? तो रिजल्ट आपको मिल रहा है यहाँ पे कि सारी की सारी डिटेल्स। अगर आप बिल नंबर छोड़ के यहाँ पे बिल नंबर आ रहे हैं ना अभी, अगर आप यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी डालते हो, प्रोडक्ट आईडी ध्यान से देखिए, प्रोडक्ट आईडी, तो प्रोडक्ट आईडी की डिटेल्स, एक नंबर कॉलम की डिटेल्स यहाँ पे इंडेक्स ला के दे रहा है। इंडेक्स में एरे लिया है और ये कॉलम नंबर एक है तो वो एक को पिक करके यहाँ पे दे रहा है। और कंट्रोल शिफ्ट एंटर याद रखिए, कंट्रोल शिफ्ट एंटर मैंने यहाँ पे किया तो रिजल्ट आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। क्लियर है आपको? पहली बात तो आपको ये डेफिनेटली समझ में आएगा कि एरे इसमें ऐसा दिखाने के लिए कंट्रोल शिफ्ट एंटर होता है। और ये जो फॉर्मूला है ना, यहाँ पे अगर मैं एफ थर्टीन ऐसे अलग से लिखने से अच्छा कि मैं यहाँ पे मैच यूज़ करूँ, क्या यूज़ करूँ, मैच। मैच के लिए लुकअप वैल्यू हमारी ये रहेगी अभी, क्योंकि उससे काम करना है हमें, उससे रिलेटेड है। तो लुकअप वैल्यू वो लिया हमने, इसे भी हम फिक्स करेंगे लुकअप वैल्यू को, कॉमा मैच कहाँ पे ढूंढना है हमें, ये वाले दोनों में ही ढूंढना है ना, हमें यहाँ पे पूरा तो नहीं चाहिए, तो हमें ये दोनों को ही लेना है मैच में भी, क्योंकि A one to B one चाहिए ना हमें, यहाँ पे बिल नंबर और प्रोडक्ट आईडी दो ही चीज़ें चाहिए। तो A one to B one लिया, कॉमा और ज़ीरो, और ये भी हमें यहाँ पे फिक्स करना है A one to B one, तो ये भी हम फिक्स करेंगे। ओके, तो अब मैंने यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज किया, कंट्रोल शिफ्ट एंटर किया तो आंसर आने वाला है। अब मैं यहाँ से इसे हटा भी दूंगा तो भी चलेगा। आप यहाँ पे चेंज करो, अभी बिल नंबर की जगह आप यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी चेक करो, प्रोडक्ट आईडी जो है वो डिस्प्ले हो रहे हैं यहाँ पे, आप देखेंगे यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी जो आ रहे हैं। कंट्रोल शिफ्ट एंटर याद रखिए, ये फॉर्मूला एरे में कन्वर्ट होता है। जब आप इस फॉर्मूला को लिखोगे कंट्रोल शिफ्ट एंटर करना है, यहाँ पे देख सकते हैं ये फॉर्मूला है यहाँ पे। आप जब कंट्रोल शिफ्ट एंटर करते हो और इस पर कर्सर रखते हो तो यहाँ पे देखिए एक स्क्वायर करली ब्रैकेट आता है, करली ब्रैकेट, करली ब्रेसेस आ गया इस फॉर्मूला में, समझ जाओ ये एरे में कन्वर्ट हो चुका है। और फिर आप इसे ड्रैग करो, याद रखिए कंट्रोल शिफ्ट एंटर करना ज़रूरी है। अगर आप इतना पार्ट डिलीट करने जाओगे, you can't change part of an array, आपको ये पूरा डिलीट करना पड़ेगा। एक साथ पूरा डिलीट होगा, एक साथ पूरा एडिट होगा, नहीं तो आप एक एक वैल्यू डिलीट नहीं कर सकते, ऐसा होता है यहाँ पे। फिलहाल इसकी ज़रूरत तो हमें है ही नहीं है, ये फॉर्मूला की ज़रूरत है जो कि आपने यहाँ पे ले लिया है। ये फॉर्मूला पूरा का पूरा फॉर्मूला आपको दे रहा है एक रिजल्ट, एक लिस्ट दे रहा है, जैसे आप वहाँ पे ऊपर सेलेक्ट करोगे। इस फॉर्मूला को पूरा कॉपी कर लो, कॉपी कर लो इस फॉर्मूला को। ध्यान से देखिए मैंने क्या क्या किया। अब इस प्रोडक्ट आईडी में आएंगे हम, प्रोडक्ट आईडी इस कॉलम में आएंगे, डेटा वैलिडेशन में जाना है और इसमें हमें ये फॉर्मूला को पेश करना है, जो कि ऑलरेडी यहाँ पे मैंने पेश कर दिया है, जो कि आपको दिख रहा है ये फॉर्मूला मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लॉक नहीं लगाया, लॉक नहीं लगाया तो भी चलेगा। इसमें इस केस में आपको चल सकता है क्योंकि आपको यहाँ पे ड्रैग तो करना नहीं लिस्ट में, इसीलिए लॉक लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें ड्रैग नहीं करना है ना डेटा वैलिडेशन में, इसीलिए। तो इस फॉर्मूला को यहाँ पे पेश करना है, वही फॉर्मूला है, आप यहाँ पे पेश करोगे, लॉक के साथ पेश करोगे तो भी कोई बात नहीं है। ओके करो, यहाँ पे पेश किया मैंने वही फॉर्मूला, यहाँ पे आपको रिजल्ट दिख रहा है प्रोडक्ट आईडी का। अगर आप यहाँ पे बिल नंबर लेते हो तो यहाँ पे आपको बिल नंबर डिस्प्ले होंगे और यहाँ से आपने इस फॉर्मूला को अभी डिलीट किया तो भी चलेगा। सो इंडेक्स एंड मैच ये आपको एक डायनेमिक लिस्ट बना के देता है कि एक प्रोडक्ट आईडी सिलेक्ट करो, प्रोडक्ट आईडी सिलेक्ट करने के बाद उसके अंदर की जो चीज़ें हैं ये दिखाई देगी। अगर आप यहाँ पे बिल नंबर सिलेक्ट करते हो तो उसके अंदर का जो बिल नंबर से यहाँ पे दिखाई देगा। तो आप ऐसे कर सकते हैं इस तरह से ड्रॉप डाउन बनाने के लिए। और इनडायरेक्ट लिस्ट भी बनाया जाता है डेटा वैलिडेशन के अंदर, तो उसके लिए भी मैंने डेटा वैलिडेशन का जो है मेरे कोर्स के अंदर एक कंप्लीट वीडियो बनाया था डेटा वैलिडेशन का। लगभग आप अगर मेरे कोर्स में जाकर चेक करोगे 21 से 60 ट्यूटोरियल में, तो डेटा वैलिडेशन का लगभग 28 मिनट का वीडियो जिसमें मैंने इनडायरेक्ट डेटा वैलिडेशन भी पढ़ाया। इसमें बहुत बड़े बड़े कोर्स के वीडियोज़ है, आप देखोगे तो तो आपको बहुत सीखने के लिए मिलने वाला है इस कोर्स के अंदर। इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर इनरोल कीजिए, इस ऑफर को हाथ से मत जाने दीजिए, राइट। और इस कोर्स को खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है ऑलरेडी, डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं मेरी वेबसाइट को और सारी चीज़ों को चेक कर सकते हैं, आपको क्या क्या सीखने मिलेगा। फिलहाल तो आप यहाँ पे देखिए कि अभी हमें इस डबल vlookup का काम करना है। अभी हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ रहे हैं, डबल vlookup की तरफ बढ़ रहे हैं, क्योंकि अब तक हमने देखा था लिस्ट तैयार करना। अब हमें यहाँ पे ये चाहिए कि अगर मैं इसमें से ये वाला पार्ट सिलेक्ट करता हूँ तो मतलब बिल नंबर यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ तो इसके सामने जो डेटा है वो आना चाहिए, या फिर मैं प्रोडक्ट आईडी सिलेक्ट करता हूँ तो प्रोडक्ट आईडी। तो मैं पहला vlookup देना चाहूँगा और पहला vlookup मैं बिल नंबर का देता हूँ, चलिए। या फिर आप पहला vlookup प्रोडक्ट आईडी का दीजिए, बाहर का टेबल, क्योंकि हमारे पास एक दो टेबल है यहाँ पे, दो टेबल है। आप बोलोगे एक ही टेबल है, दो टेबल है गाइज। एक टेबल है प्रोडक्ट आईडी जिसको मैं नाम दे रहा हूँ, यहाँ पे नाम देख सकते हैं आप, मैं नाम यहाँ पे टाइप करूँगा, इसके लिए यहाँ पे ऊपर टाइप करना है, इसका नाम दे रहा हूँ मैं लिस्ट फाइव, मेरे पास लिस्ट नंबर फाइव का ये टेबल है। और फिर मैं इसको अभी दूसरा टेबल यहाँ पे रहेगा ये वाला। आप बोलोगे दूसरा टेबल, ये बिल नंबर से स्टार्ट हो रहा है, ये हमारा दूसरा टेबल है। यहाँ पे दो टेबल है, समझ लेना है पहले ही। तो दो टेबल, एक ही टेबल के अंदर दो टेबल है, इसको लिस्ट सिक्स नाम दे दिया, लिस्ट फाइव लिस्ट सिक्स। हमारे पास दो टेबल है, लिस्ट फाइव लिस्ट सिक्स, कौन कौन से मैंने सिलेक्ट करके नाम दे दिया। अब पहला वाला vlookup हम लिस्ट फाइव के लिए देंगे, vlookup ये वाला प्रोडक्ट आईडी मैं सिलेक्ट करता हूँ, एफ फोर प्रेस करेंगे, ध्यान से देखिए एफ फोर यानी कि फिक्स, आपको पता है फिक्स कर दिया मैंने, और एच थ्री आ गया वहाँ पे, फिक्स हो गया। लुकअप वैल्यू, टेबल एरे कहाँ पे टेबल हमारा लिस्ट फाइव, इजी है टेबल पूरा पूरा। प्रोडक्ट आईडी जिसमें हमारा लेफ्ट मोस्ट कॉलम है वही हमारा टेबल फाइव है, टेबल फाइव ये product ID left most column में है, ग्रेट। कॉमा कॉलम इंडेक्स नंबर, यहाँ पे ज़रा कंफ्यूज हो जाते हैं लोग, इसे ज़रा ध्यान से समझिए। कॉलम इंडेक्स नंबर हमें डायनेमिक चाहिए और हमें रो फॉर्मूला यूज, रो क्यों? क्योंकि हमें वर्टिकल ट्रैक करना है। तो रो क्या आंसर देगा? रो देगा पाँच, क्योंकि पाँच नंबर रो में ये फॉर्मूला लिखा जा रहा है। हमेशा देखना कि फॉर्मूला किधर लिखा जा रहा है। एफ नाइन प्रेस करके आप देख सकते हैं, एफ नाइन इसको सिलेक्ट करें, एफ नाइन करें, हाँ रो बता रहा है पाँच, और हमें क्या चाहिए? हमें पाँच चाहिए क्या? रो पाँच बता रहे हैं तो हमें पाँच नहीं चाहिए, तो हमें चाहिए माइनस करेंगे, हमें दो चाहिए क्या? हमें सेल्समैन चाहिए। सेल्समैन, सेल्समैन कितने नंबर कॉलम पे इस टेबल में? एक, दो, तीन नंबर है, तो हमें अभी दो नहीं चाहिए, हमें तीन चाहिए। हमें बिल नंबर नहीं चाहिए, यहाँ पे बिल नंबर नहीं पूछा है, यहाँ पे सेल्समैन पूछा है, वो देखना है। तो हमें चाहिए तीन, तो हम यहाँ पे लेंगे कितना है, पाँच में से अगर मैं दो माइनस करूँ तो तीन आ जाएगा। ओके, ये चीज़ यहाँ पे समझो। और यहाँ पे एग्जैक्ट मैच चाहिए जीरो। ओके, पहला vlookup तो हमने दे दिया, पहला vlookup के हिसाब से आंसर आना चाहिए। और यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, लिस्ट फाइव में से है रो, आ, रो में से रो कितने हैं हमारे पास, पाँच, पाँच में माइनस थ्री। ओके हाँ, गॉट इट, ये बराबर है। बस हमने यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी नहीं सिलेक्ट किया, हमने पुराना आईडी रखा है, मैंने प्रोडक्ट आईडी ऊपर लिया है, लेकिन यहाँ से हमें प्रोडक्ट आईडी तो सिलेक्ट करना पड़ेगा ना भाई। तो ये देखिए प्रोडक्ट आईडी डिफाइन हो रहा है और उसका रिजल्ट आ रहा है। पहला vlookup हो गया, डबल vlookup है ना, पहला vlookup हो गया। लेकिन अगर मैं यहाँ पे अभी प्रोडक्ट आईडी सिलेक्ट कर रहा हूँ तो आ रहा है, क्योंकि आपको सामने vlookup दे दिया प्रॉपरली। लेकिन अगर मैं प्रोडक्ट आईडी की जगह जाता हूँ बिल नंबर पे और मैं यहाँ पे बिल नंबर सेलेक्ट करता हूँ तो भाई नहीं आ रहा है, तो नहीं आ रहा है तो एरर आ रहा है, और एरर आ रहा है तो हम ई एरर लेते हैं, ई एरर लेते हैं, राइट, ई एरर, ई एरर मैंने लिखा कहाँ पे, ई एरर का मैंने एक अलग सा ट्यूटोरियल बना, मतलब यहाँ पे पार्ट बनाया है तो वो पार्ट आपने देखा होगा ज़रूर। ई एरर हमने लिखा vlookup और इसके बीच में, मतलब vlookup के पहले भी एरर लिखा। अगर इस vlookup में एरर आ रहा है तो आप एंडिंग में कोमा रखेंगे। अगर इस वाले vlookup में एरर है तो हम और एक vlookup डाल देंगे और उसके लिए हम vlookup दोबारा लिखेंगे, vlookup, ये दोबारा vlookup, डबल vlookup, समझ में आया? अब हम इसी को लुकअप वैल्यू बनाएंगे जो कि फिक्स रहेगी। देखिए इस वाले जो vlookup में है हम सेम vlookup वैल्यू लेंगे, लुकअप वैल्यू सेम रहेगी, टेबल एरे सेम नहीं रहेगा, ये लिस्ट सिक्स का टेबल रहेगा गाइज। ये लिस्ट सिक्स में ढूंढना है, लिस्ट सिक्स में, क्योंकि यहाँ पे लिस्ट सिक्स में बिल नंबर से लेकर सेल्स तक ही लिस्ट सिक्स है हमारा, तो उसमें हमारा लुकअप वैल्यू बिल नंबर, ये देखिए ये हमारा left most column, left most column of the table, look for the value in the left most column of the table. याद करिए vlookup की डेफिनेशन जो मैंने आपको बताई थी, राइट। और column index number, column index number की तो बारी है, और रो देना है, रो अगर देंगे तो रो बताएगा पाँच, क्योंकि पाँच नंबर रो में फॉर्मूला लिखा जा रहा है, याद रखिए। ये नीचे आ गया है क्योंकि आपको पता है यहाँ पे ये ये एक लाइन में आएगा, ऐसा करेंगे तो ओके, तो उसे छः मत समझ जाना, ये पाँच में लिख रहे हैं हम। पाँच में से माइनस करेंगे तीन, क्यों तीन, वहाँ पे दो, यहाँ पे तीन क्यों, क्योंकि यहाँ पे जो है आपको दो नंबर कॉलम में ही मिल रहा है। ये देखिए एक नंबर कॉलम आपके लिए बी है, ध्यान से सुनिए, बी आपके लिए इस टेबल के लिए एक नंबर कॉलम है, ये दो, ये तीन, चार, पाँच। आपका टेबल कौन सा है, लिस्ट सिक्स, लिस्ट सिक्स के लिए आपका लुकअप वैल्यू यहाँ पे है, तो ये एक नंबर कॉलम, ये दो नंबर, लुकअप वैल्यू से हमारा कॉलम इंडेक्स नंबर चालू होता है। तो हमें पाँच में से माइनस तीन करने हैं और यहाँ पे जीरो करना है और हम बन गए होंगे अभी हीरो। vlookup के आप डेफिनेटली हीरो बनने वाले हो यार। ऐसे ऐसे vlookup आप सीख रहे हो, डबल vlookup, एंटर कीजिए, एस कीजिए और आंसर देखिए। और आप प्रोडक्ट आईडी लीजिए, प्रोडक्ट आईडी से आंसर आ रहा है। आप बिल नंबर लीजिए, बिल नंबर से आंसर आ रहा है। आप जो मर्जी कीजिए, जो मर्जी मतलब अभी जो चल रहा है उसमें से बोल रहा हूँ। ओके, तो आपको डबल vlookup डेफिनेटली समझा होगा। अभी तो एग्जाम्पल छः ही कवर हुआ है, थकना नहीं दोस्तों, एक्सपर्ट बनना है तो आपको वीडियो एंड तक देखना है। और अब तक आप वीडियो देख रहे हो यानी कि आप एक्सपर्ट बनने की जिज्ञासा रखते हो। ज़्यादा ही शुद्ध हिंदी बोल दिया मैंने, लगता है एक्सपर्ट बनने की आप इच्छा रखते हो। ओके, ये ये सिंपल रहेगा, तो आप ज़रूर एक्सपर्ट बनेंगे। अगर मेरी मानिएगा आप इसके ऊपर प्रैक्टिस करेंगे तो एक्सपर्ट बनेंगे। So practice makes man perfect, किसी ने कहा है, पता नहीं किसने कहा, लेकिन आप प्रैक्टिस कीजिए। और अब आगे की पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। प्रैक्टिस के लिए फाइल मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, पहले से चेक कीजिएगा। वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन एक छोटी सी इंफॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा कि हमारी एक वेबसाइट है जो कि मैंने पहले ही बताया, Learn More Pro dot com, जिस पे चल रहे ढेर सारे कोर्सेज के ऑफर, तो ज़रूर उन कोर्सेज में इनरोल कीजिए। आपको सब कुछ ऑनलाइन मिलने वाला है, सब कुछ कम रेट में मिलने वाला है। तो download course videos and all, तो जाके खुद वेबसाइट चेक कीजिए जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, Learn More Pro dot com. चलिए अब बढ़ते हैं आगे के पार्ट की ओर। आगे का पार्ट है multi table VLOOKUP part number seven. ये पार्ट बहुत सिंपल है, इसमें हम सीखने वाले मल्टी टेबल vlookup. अब मल्टी टेबल vlookup होता क्या है, यानी कि आपके पास बहुत सारे टेबल पड़े हैं और उसमें से आपको vlookup लगाना है। भाई आपको अगर मैंने one zero zero one I D enter किया तो उस टेबल में जो उसके सामने रिकॉर्ड है वो आना चाहिए। अगर आप वन ज़ीरो इलेवन टाइप करते हो तो इसके सामने तो ये एलईडी है फोर्टी फाइव, वो आ रहा है, आ रहा है, ग्रेट। मैंने पहले से लगा दिया है एक्चुअली आपको प्रीव्यू दिखाने के लिए, डेमो दिखाने के लिए, आ, क्या बोल सकते हैं हम, ट्रेलर दिखाने के लिए, पिक्चर तो देखेंगे आगे, <laughs> राइट। तो ट्रेलर देखिए वन ज़ीरो थ्री ज़ीरो, तो इस टेबल में से वो पड़ा है तो इस टेबल में से आ रहा है। तो भाई इसके लिए क्या लॉजिक बन सकता है, क्या होगा फॉर्मूला जो कि हम इसके लिए यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो हमें लुकअप वैल्यू के अंदर ही कुछ करना पड़ेगा जुगाड़। अगर लुकअप वैल्यू में हम जुगाड़ करेंगे, क्योंकि लुकअप वैल्यू पे ही डिपेंड है ना, लुकअप वैल्यू कहीं पे, कहीं पे यहाँ पे देखिए लुकअप वैल्यू है तो कहाँ पे, यहाँ पे देखिए लुकअप वैल्यू अलग है, यहाँ पे लुकअप वैल्यू अलग। तो लुकअप वैल्यू यहाँ से है, यहाँ पे देखेंगे तो वन ज़ीरो वन ज़ीरो के नीचे है, यहाँ पे वन ज़ीरो टू ज़ीरो के नीचे है और यहाँ पे वन ज़ीरो थ्री ज़ीरो के नीचे है। तो हम वही कंडीशन लुकअप वैल्यू के अंदर देंगे और उसके हिसाब से हमारा टेबल यहाँ पे काम करेगा, right. Table one, table one, table two, table three. तो इस टेबल को मैंने नाम दे दिया है, टेबल को नाम दिया है data one, data two, data three. तो इस टेबल को इसको सिलेक्ट किया और डेटा वन नाम है, इस पूरे टेबल को सिलेक्ट किया, डेटा टू नाम है। आप यहाँ पे ध्यान, ध्यान दीजिए, मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, ओके। फोकस करना ज़रूरी है, फोकस तो मैं करके दिखा रहा हूँ आपको। और इसको सिलेक्ट किया मैंने और इसका नाम क्या है भाई, इसका नाम है data three, okay got it. So data one two three ऐसे नाम दे दो, पहले टेबल को दे दिया है। अब यहाँ पे आ जाओ फॉर्मूला देने के लिए। फॉर्मूला कैसे देना है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ कि लुकअप वैल्यू में काम करना है, मतलब लुकअप वैल्यू के लिए कंडीशंस वैसे रहेगी कि जो लुकअप वैल्यू उसके हिसाब से हम उसका टेबल असाइन करेंगे। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे is equal to V lookup, हमारा जो फॉर्मूला है वो लेंगे। लुकअप वैल्यू, ये लुकअप वैल्यू तो पहले देना ही है, उसके बाद उसको चेक करेंगे।
राइट, लुकअप वैल्यू हमने ले लिया। लुकअप वैल्यू लेने के बाद हम उसे चेक करेंगे टेबल एरे के अंदर अभी, राइट। अभी टेबल एरे के अंदर क्या चेक होगा ये हमें देखना ज़रूरी है। इसमें हम लिखेंगे इफ कंडीशन, क्योंकि लुकअप वैल्यू तो हमारी एफ सेवनटीन ही रहने वाली है और इसे फिक्स भी करना ज़रूरी है क्योंकि हमें इसे वर्टिकली ड्रैग भी करना है, तो इसे फिक्स भी करके रख दिया हमने, फिक्स कर दिया। ओके, एफ सेवनटीन फिक्स कर दिया, नो इश्यूज। इफ लिखा, open bracket, if open bracket, F seventeen के अंदर लिखी गई वैल्यू, एफ सेवनटीन के अंदर ध्यान से देखिए, एफ सेवनटीन के अंदर इसे भी फिक्स करो, एफ सेवनटीन के अंदर लिखी गई वैल्यू अगर less than equal to one zero one zero है, ओके, मैं इसे जूम करके दिखाना चाहूँगा, अगर वो एक हज़ार दस से कम है तो हम लिखेंगे भाई यहाँ पे आ, हमारा डेटा वन शो हो जाए, डेटा वन, हमारे रेंज का नाम है डेटा वन, हमारे टेबल का नाम है डेटा वन, तो डेटा वन हमारा जो पहला टेबल है उसमें नाम है data one, data one show हो जाए, डेटा वन टेबल एरे के लिए शो हो जाए, टेबल एरे में डेटा वन आ जाएगा। ये कंडीशन यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई है क्योंकि हमारे पास और भी कंडीशन है। अगर एफ सेवनटीन के अंदर लिखी गई, फिक्स करेंगे इसे, लिखी गई वैल्यूज़ वन ज़ीरो टू ज़ीरो से छोटी है, less than equal to, less than equal to मतलब वन ज़ीरो टू ज़ीरो भी इंक्लूड रहेगा, मैंने लेस देन इक्वल टू लिखा है और यहाँ पे आएगा डेटा टू, समझे बेटा, data two, okay data two. तो यहाँ पे हम लेंगे अभी comma if open bracket again, क्योंकि हमारे पास और एक कंडीशन है, वो कंडीशन है तीसरे टेबल के लिए। अगर इसमें लेस देन इक्वल टू one zero three zero है तो क्या है, तो डेटा थ्री। अब तो डेफिनेटली आपको समझा होगा कि data one, data two, data three, data one, data two, data three को इन्वर्टेड कॉमा में नहीं लिखना है क्योंकि वो एक रेंज है और रेंज ऑटोमेटिक यहाँ पे सिलेक्ट हो रही है। आपको ऊपर हाईलाइट दिख रही है टेबल अलग अलग कलर में। आपको उस फॉर्मूला आप करेक्ट लिखते हो तो कलर में आ जाता है और कलर तो आना ज़रूरी है, जब कलर में आता है तभी तो आपका फॉर्मूला करेक्ट रहता है, नहीं तो आपको वहाँ पे ब्लैक में आ रहा है तो रेंज सेलेक्ट नहीं है, रेंज को नाम डिफाइन नहीं है, ऐसा हो जाएगा। फिलहाल तो ये सारी चीज़ें पता चली। हमने टेबल को नाम पहले दिया है, याद रखिए, इसीलिए ये पॉसिबल है। और नाम कैसे देना हमने पुराने पार्ट में समझ लिया है कि रेंज को नाम कैसे देना है सिलेक्ट करके। ओके, इन सारी चीज़ों को हमने देख लिया और अभी हम यहाँ पे इफ का जो ब्रैकेट है वो क्लोज कर देंगे, लेकिन इफ में एक ब्रैकेट नहीं, दो ब्रैकेट नहीं, तीन ब्रैकेट क्लोज करने पड़ेंगे। देखिए ग्रीन और पर्पल और रेड, ये तीन ब्रैकेट मैंने इफ के यहाँ पे क्लोज कर दिए। अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे तो तीनों ब्रैकेट कंप्लीट होने के बाद ही हमारा टेबल एरे ये वाला जो टॉपिक है vlookup के अंदर का कंप्लीट हो चुका है। टेबल एरे डायनेमिक लेगा इफ कंडीशन के हिसाब से, टेबल एरे डायनेमिक लेगा इफ कंडीशन के हिसाब से, याद रखिए डायलॉग मैंने रिपीट बोला है। एंड कॉलम इंडेक्स नंबर यहाँ पे क्या चाहिए आपको पता है कि यहाँ पे अभी रो की जरूरत पड़ेगी हमें, रो लेंगे हम यहाँ पे, और रो लेने के बाद रो का नंबर देखिए 18 है जिसमें हम फॉर्मूला लिख रहे हैं, माइनस हम 16 करेंगे और कोमा ज़ीरो, क्योंकि वो ऑटोमेटिकली दो नंबर कॉलम का डेटा आपको बताएगा। 18 माइनस सिक्सटीन टू और enter, and now drag it, drag it and check it out. ओ यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ है, किसी को तो फिक्स करना भूल गए हम। एफ सेवनटीन को यहाँ पे हमने फिक्स नहीं किया, यहाँ पे फिक्स कीजिए, ओके, क्योंकि वो वैल्यू उसी में से आ रही है वैसे भी लास्ट वाले टेबल में से। और यहाँ पे रिजल्ट आ चुका है। आप वन ज़ीरो वन नाइन टाइप कीजिए, ग्रेट, वही आ रहा है एलईडी और थर्टी फोर। आप चेक कीजिए ना खुद ही, यार मैं क्यों आपको बताऊं कि कैसे चेक करना है, आपको दिख रहा है वहाँ पे वन ज़ीरो ज़ीरो एट। अगर वन ज़ीरो ज़ीरो एट में यहाँ पे जाके देखेंगे तो वही वही आ रहा है, देखिए one zero zero eight, right, okay, got it guys. तो ये था multi table V lookup, right. Definitely आपको समझा होगा कि भाई मल्टी टेबल में हम काम कैसे कर सकते हैं। तो अब बढ़ते हैं पार्ट एट की तरफ। अब पार्ट एट में क्या है मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा। पार्ट एट के अंदर हम देखने वाले हैं V lookup on multiple sheets. तो शीट्स कहाँ पे इसके लिए, तो शीट्स मैंने इसके लिए ऑलरेडी लेके रखी यहाँ पे ऑलरेडी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। शीट्स डेटा वन, डेटा टू और डेटा थ्री, मेरे पास तीन डेटा पड़े हैं, data one, data two, data three, वैसे ही है, अलग अलग शीट में है। तो हम मल्टीपल टेबल का vlookup कैसे लगा सकते हैं, यही कहना है मेरा। और मुझे क्या करना है कि यहाँ पे डेटा, सपोज डेटा वन में क्या लिखा गया है, बिल नंबर, मैं ये बिल नंबर को कॉपी कर लेता हूँ और मल्टीपल शीट के इसमें पेस्ट कर देता हूँ। मैं चाहता हूँ प्रोडक्ट आ जाए यहाँ पे, लेकिन प्रोडक्ट कहाँ पे, डेटा वन में पड़े हैं, राइट। और डेटा टू शीट में क्या पड़ा है, क्वांटिटी है। डेटा थ्री में क्या पड़ा है, जोन पड़ा है, ओके। तो ऐसे मुझे चाहिए, अभी कैसे उठाना है, तीनों टेबल में से मुझे यहाँ पे चाहिए। तो सिंपल है, इसके लिए भी बहुत सिंपल है। यहाँ पे चाहिए डेटा वन में और इस टेबल को एक नाम दीजिए, इसको सिलेक्ट करके इसको नाम दीजिए, राइट। ये हमारा प्रोडक्ट टेबल है तो हम इसे प्रोडक्ट टेबल नाम देते हैं, प्रोडक्ट टी ऐसा नाम देते हैं, प्रोडक्ट टेबल, प्रोडक्ट टी इस शीट को नाम दे देते हैं, मतलब इस टेबल को। टेबल को नाम देना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रेंज को हमेशा नाम दे दो ताकि आपको बार बार सिलेक्शन के लिए जाने की ज़रूरत नहीं है। दूसरे टेबल को नाम दे दो, क्वांटिटी है तो क्यू टी नाम दे दो इसको, Q quantity Q T Y नाम दे दिया, शॉर्ट नेम देते क्यू टी वाई टेबल। और तीसरे टेबल को जोन नाम देते, जोन नाम हमने ऑलरेडी दिया था तो इसको जोन टी नाम देते, zone table, product T, zone T and हमारे पास ये टी नहीं है, ये क्वांटिटी ऑलरेडी टी है उसमें, ओके। सो मल्टीपल इसमें आ जाएंगे और यहाँ पे vlookup का काम करेंगे। vlookup में आएगा lookup value guys, table array, column index number, range lookup. अब देखिए क्या है यहाँ पे। सबसे पहले हम लेंगे लुकअप वैल्यू। लुकअप वैल्यू को हम यहाँ पे फिक्स नहीं करेंगे क्योंकि हमें ड्रैग करना है और वर्टिकली आना चाहिए। ये लुकअप वैल्यू चेंज होती जा रही है ना, तो फिक्स नहीं करेंगे।
comma table array लेंगे हम यहाँ पे। सो टेबल एरे कहाँ पे मेरा? Table array, where is my table array? तो हमारे पास प्रोडक्ट के लिए टेबल एरे है प्रोडक्ट टी में। ओके, गॉट इट। और यहाँ पे हमें चाहिए कॉलम इंडेक्स नंबर दो में, सब में कॉलम इंडेक्स नंबर दो में ही आंसर है। और यहाँ पे चाहिए हमारा रेंज लुकअप एग्जैक्ट मैच, और हमारा यहाँ पे ये टेबल आ चुका है। Right guys, right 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 right. और यहाँ पे आपको मिल जाएगा इस तरह से ये, क्लियर है। और वैसे ही आपको इस फॉर्मूला को कॉपी करना है, पेस्ट करना है, यहाँ पे लिखना है Q T Y, that's it. यहाँ पे पेस्ट करना है और यहाँ पे लिखना है, आ, यहाँ पे क्या लिखेंगे टेल मी। यहाँ पे लिखेंगे हम zone T, zone T, okay D, right guys, हो गया हो गया हो गया। ये मल्टीपल शीट में से डेटा हमने यहाँ पे उठा के लाया। ये है multi table VLOOKUP sheets, that's it.
अब हमने ये तो देख लिया कि vlookup मल्टीपल शीट पे कैसे अप्लाई होता है। जैसे मेरे पास अलग अलग शीट में डेटा है और वो मैंने यहाँ पे ले लिया जो कि आपको दिखाई दे रहा है। अब इसी पार्ट में हम आगे बढ़ते हैं जो कि है vlookup on workbook. Part number आठ ही चल रहा है हमारा, क्योंकि पार्ट नंबर आठ में मैंने दो तीन एग्जाम्पल ऐड किए जो कि सिमिलर रहेंगे। तो vlookup ऑन मल्टीपल वर्कबुक करते हैं। इसके लिए मैंने ऑलरेडी वर्कबुक बना के रखी है, मैं इसे ओपन करूंगा। फाइल में जाओ, आपके पास पहले से वर्कबुक है जिसमें डेटा है, वहां से आपको डेटा लेना है। फाइल में जाकर ओपन में जाऊंगा और यहाँ पे रिपोर्ट वन और रिपोर्ट टू ऐसे मेरे दो वर्कबुक है, आपको दिखाई दे रहा है। रिपोर्ट वन में मेरे पास प्रोडक्ट का डेटा पड़ा है, वही डेटा लिया है मैंने एग्जाम्पल के लिए। और फाइल में जाऊंगा फिर से मैं और ओपन में जाऊंगा, आपको रिपोर्ट टू यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये रिपोर्ट वन और रिपोर्ट टू ये दो मेरी फाइल ओपन है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे मेरे पास लगभग तीन फाइल आपको दिखाई दे रही है अभी, राइट, रिपोर्ट वन, टू और थ्री। अब मैं क्या चाहता हूँ कि रिपोर्ट वन और टू के अंदर जो डेटा है, रिपोर्ट वन के अंदर प्रोडक्ट है, रिपोर्ट टू के अंदर क्वांटिटी है, तो प्रोडक्ट और क्वांटिटी का डेटा मुझे यहाँ पे मिले vlookup on multiple workbook में। मतलब मेरे दो वर्कबुक में अलग अलग डेटा है, वो मुझे इस वर्कबुक में चाहिए, ये वाली शीट में जहाँ पे हमने इस वाली शीट को क्रिएट किया है, right. Vlookup eight, VLOOKUP on multiple workbook इसमें चाहिए। तो यहाँ पे अपने प्रोडक्ट आईडी लिख दिए जितने भी है आपके। सपोज मैंने सीरियली ड्रैग किए जो भी है। अब यहाँ पे vlookup formula देने के पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप व्यू में जाओ और view workbook side by side, यहाँ पे देखिए व्यू मेनू में आपको एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम है व्यू साइड बाय साइड। ये जब आप क्लिक करोगे तो आपके वर्कबुक पूछा जाएगा कि कौन से वर्कबुक को साइड बाय साइड आपको करना है, ओके करना है। आपको दिखाई दे रहा है एक कोई भी वर्कबुक सेलेक्ट करके आप ओके कर दो, दो वर्कबुक साइड में आ रहा है, एक वर्कबुक बीच में आ रहा है, इसे भी आप डबल क्लिक कर लो और थोड़ा छोटा कर लो, ऊपर डबल क्लिक करना है टाइटल बार पे तो मिनिमाइज। आप इसे ऐसे भी एडजस्ट कर सकते हैं सभी वर्कबुक को, साइड बाय साइड रखने के लिए। दिखाई दे रहा है साइड बाय साइड का बेनिफिट ये होता है कि आप किसी भी वर्कबुक को किसी वर्कबुक मतलब किसी वर्कबुक का डेटा किधर भी ले सकते हैं, देख सकते हैं, आपको साइड बाय साइड व्यू मिल रहा है। ये देखिए ना, मेरा रिपोर्ट वन ऊपर देखिए टाइटल बार में अगर नोटिस करोगे तो ऊपर रिपोर्ट वन वाला ये वर्कबुक है, ये वाला रिपोर्ट टू वाला वर्कबुक है उसके साइड में, और उसके साइड में ये वाला vlookup का हमारा जो फाइनल वर्कबुक है जिसमें हम काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें फॉर्मूला देना है। जाहिर सी बात है इसको हम इधर ड्रैग भी कर सकते हैं, ओवरलैप कर सकते हैं, इधर उधर रख सकते हैं। साइड बाय साइड व्यू होता ही है, और नहीं हुआ तो आप ऐसे इस वर्कबुक को मैक्सिमाइज और मिनिमाइज करके उसके ऊपर काम कर सकते हैं। राइट गाइज, तरीका आप अपनाओ। यहाँ पे मिनिमाइज करो, मतलब इसका साइज मिनिमाइज कर, छोटा करो, रिस्टोर करो साइज़ को, रिस्टोर करके साइज़ को इस तरह से कम ज़्यादा कर सकते हैं माउस पॉइंटर बॉर्डर में लाको। ये तो बात पता चली आपको मैंने ऐसा क्यों किया। अब मुझे पहला डेटा लेना है रिपोर्ट वन में से, ये मेरी सीट रिपोर्ट वन में पड़ी है और यहाँ पे मेरा ये वाला वर्कबुक है, तो मैं यहाँ पे vlookup formula देना चाहूँगा। लुकअप वैल्यू ऑफकोर्स ये रहेगी और ये फिक्स नहीं रहेगी क्योंकि ये रैंडमली चेंज होती जा रही है। कॉमा टेबल एरे, यहाँ पे मुझे टेबल अभी दिख रहा है और मैं जाके ऐसा सिलेक्ट करूँगा। देखिए टेबल को मैंने नाम नहीं दिया है, कोई बात नहीं है। टेबल को मैंने सिलेक्ट किया, नाम दिया हो तो रेंज को नाम दिया तो आपको नाम आ जाएगा रेंज का। बट आपको एक नई चीज़ यहाँ पे देखने मिलेगी जो कि वर्कबुक का नाम है। मैं अगर इसे स्क्रॉल करके आपको बताऊँ तो यहाँ पे देखिए ये ए थ्री के बाद आपको दिखाई दे रहा है report one dot X L S workbook का नाम आ रहा है। शीट वन के अंदर शीट वन देखिए ये जो होता है ना वर्कबुक का नाम इस तरह से लिखा जाता है। ये ऑटोमेटिक फिलहाल आ रहा है क्योंकि हमने साइड बाय साइड व्यू किया। अगर आपको आपने साइड बाय साइड व्यू नहीं किया और आपको वर्कबुक का नाम पता है तो आप ऐसे लिख सकते हैं। वर्कबुक का नाम आपको स्क्वायर ब्रैकेट में लिखना है, उसके आगे रिपोर्ट मतलब वर्कबुक का नाम पूरा आएगा report one dot X L S, जैसे इस वर्कबुक का नाम है डॉट एक्स एल एस उसका extension X L S X, right, Excel का एक्सटेंशन। आगे शीट जो भी शीट है आपका शीट का नाम आएगा शीट वन और एक्सक्लेमेटरी मार्क, और उसके बाद आपकी रेंज आएगी वो भी फिक्स ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ रही है, तो आपको फिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी हमें फिक्स ही चाहिए। तो ये ऑटोमेटिक आ जाता है जब आप workbook side by side view करते हो, सिलेक्ट कर लेते हो, तो ये ईजी हो जाता है। अगर आप नहीं चाहते तो आपको ऐसा लिखना पड़ेगा, टाइप करना पड़ेगा, राइट। और ये मैंने टाइप किया है as a table array, column index number है दो और रेंज लुकअप है ज़ीरो। आंसर आता है कि नहीं देखते हैं, एंटर कीजिए, कीबोर्ड का आंसर आ रहा है और ये वन ज़ीरो ज़ीरो वन वाला कीबोर्ड ही है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वहाँ पे भी कीबोर्ड ही है, राइट। अगर आप इसे ड्रैग करके लेते हो तो रिजल्ट देखते हैं क्या आता है, और एग्जैक्टली आ रहा है जो हमें चाहिए था उस वर्कबुक में से। ग्रेट। अब क्वांटिटी मुझे किस वर्कबुक में चाहिए, इस वर्कबुक में। अभी ये वर्कबुक जब मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ तो ये दोनों एक दूसरे के साथ सिंक्रोनाइज है, क्योंकि रिपोर्ट वन को मैंने इसके साथ साइड बाय साइड व्यू किया था, तो मैं इधर स्क्रॉल करता हूँ बस एक ही, तो रिपोर्ट वन भी स्क्रॉल होगा, ये नहीं स्क्रॉल होगा क्योंकि इसके साथ हमने साइड बाय साइड व्यू नहीं किया था। जब हमने व्यू में साइड बाय साइड व्यू किया था तो रिपोर्ट वन को सिलेक्ट किया था।
ठीक है, अभी आपके पास रिपोर्ट टू भी वैसे भी दिख रहा है, इसको भी मैंने मिनिमाइज किया, नहीं तो आप व्यू में जाकर दोबारा साइड बाय साइड इसके साथ कर सकते हैं व्यू। तो वो जो भी साइड बाय साइड व्यू है वो एक ऑप्शन है बस आपको साइड में लेने के लिए, आप वैसे भी दोनों को रिस्टोर छोटी स्क्रीन करके भी कर सकते हैं। Vlookup, ये है lookup value, no this is not our lookup value, one zero zero one is our lookup value, right. ये लुकअप वैल्यू है हमारी। ये लुकअप वैल्यू के बाद हमारे पास कोमा आएगा। टेबल एरे इस बार है हमारा रिपोर्ट टू का डेटा। सो रिपोर्ट टू में जाएंगे और जो भी डेटा है रिपोर्ट टू का यहाँ से ले लो या फिर पूरा ले लो, जो भी आपके पास डेटा है उसे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आप अगर ध्यान से देखेंगे यहाँ पे तो इसका भी नाम, यहाँ पे मैं स्क्रॉल करके बताता हूँ, इसका भी नाम क्या आ रहा है, इस वाले चीज़ को ज़रा साइड में रख दो, ये बीच में आ रहा है भैया, report two dot X L S X sheet one A two से लेकर B twelve, right, report two dot X L S. ये देखिए ये स्क्वायर ब्रैकेट में। अगर आप चाहते हैं कि भाई मुझे ये ऐसा नहीं करना है, वहाँ से सिलेक्ट नहीं करना है, तो आपको सिंपली स्क्वायर ब्रैकेट लिखना है, उस शीट का नाम लिखना है, ये सब नाम याद रखना पड़ेगा। Report two dot X L S X, ये पूरा एक्सटेंशन, स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज, फिर शीट का नाम, शीट वन है उसमें, फिर एक्सक्लेमेटरी मार्क और फिर आपकी रेंज जो भी रहेगी। रेंज क्या है हमारी, ए टू से लेकर यहाँ पे बी ट्वेल्व तक या बी ट्वेल्व, हाँ बी ट्वेल्व है, और इसको हम फिक्स करेंगे, डॉलर साइन दे देंगे, इसको दे देना है तो एफ फोर बटन प्रेस करो, तो वही हो गया, right. Column index number two and range lookup zero. आपको इतना बड़ा, मतलब इतनी बड़ी चीज़ें करनी पड़ेगी, उससे अच्छा आप साइड बाय साइड व्यू करो और उसे देख लो। यहाँ पे कुछ गड़बड़ कर दिया मैंने, रिपोर्ट का नाम लिखते समय शायद रिपोर्ट टू नहीं लिखा है, रिपोर्ट टू नहीं आया था इसलिए नहीं आया था। ओके, रिपोर्ट टू टाइप नहीं हुआ यहाँ पे, तो मैंने टाइप किया अभी। ओके, डबल क्लिक करो और डबल क्लिक करके ड्रैग करो, ये भी आपको मिल जाएगा जवाब। तो इस तरह से आपको मिलेगा यहाँ पे मल्टी वर्कबुक, मल्टीपल वर्कबुक में काम करना समझ गए होंगे आप। ये हमारा डेटा है, vlookup on multi workbook हम सीख रहे हैं, और इसमें हमने मल्टीपल शीट का भी देखा इस पार्ट में, पार्ट आठ में, और, और पार्ट आठ में हमने ये भी देखा कि vlookup on multiple workbook कैसे होता है, राइट गाइज। इसका भी प्रैक्टिस कीजिए, और रिपोर्ट वन रिपोर्ट टू की भी फाइल प्रैक्टिस के लिए मैंने आपको दे दी है इसी के साथ। अब आपको आगे की तरफ बढ़ना है और वो है vlookup इंटरव्यू क्वेश्चन। एक इसी पार्ट में मैं कवर कर रहा हूँ, पार्ट एट के अंदर ही हम एक और एग्जांपल देख रहे हैं। एक छोटा सा इंटरव्यू क्वेश्चन आपको पूछा गया कि भाई मेरे पास यहाँ पे मिसिंग जो पार्टी है उनके लोकेशंस मुझे ला के दो। इसमें कुछ भी हो सकता है डेटा, लेकिन वो ला के दो। इसमें आपके पास हज़ारों पार्टीज़ हो सकती है और कुछ मिसिंग पार्टीज़ है। क्या होता है जब आपने पहले डेटा कलेक्ट किया तो उन्होंने अपना डेटा फिल किया, लेकिन बाद में जब डेटा कलेक्ट किया मैंने सब मेरे ऑनलाइन फॉर्म से वगैरह कुछ भी है, तो इन लोगों ने बाद में आपको डेटा दिया है, Sachin traders, Ganesh private limited, या इन लोगों ने बाद में डेटा दिया है। तो जिन्होंने जिन्होंने बाद में डेटा दिया, न्यू डेटा करके आपने एक अलग सी फाइल बनाई, कंपनी और लोकेशन, ये देखिए जिनका डेटा बाद में है उनका डेटा आपके पास है, लेकिन ये डेटा आपको इस टेबल में इस लोकेशन पे अरेंज करना है, राइट। सो मेरा क्वेश्चन ये है, अगर मैं आपका इंटरव्यू लेने वाला हूँ तो मैं आपको ये पूछूंगा कि भाई यहाँ पे मुझे डेटा फिल करके दो vlookup की मदद से। तो आप क्या यहाँ पे एक vlookup लगाओगे, यहाँ पे एक vlookup लगाओगे, यहाँ पे एक नहीं। आप यहाँ पे vlookup तो लगा नहीं सकते क्योंकि ये डेटा तो वहाँ पे अवेलेबल है ही नहीं है, मुंबई वगैरह जो मतलब मुंबई लोकेशन रिलायंस कंपनी का नहीं है। तो हमें जो मिसिंग डेटा है उसी का ही, मतलब मिसिंग जो ब्लैंक जो डेटा है उसी का ही मुझे यहाँ पे चाहिए, यहाँ से डेटा पुल करना है। तो आपको इस टेबल को एक नाम दे के रखो आप। इस टेबल को मैं लोकेशन नाम देता हूँ, सिलेक्ट किया मैंने, नाम कहाँ पे देना है गाइज, you know that, यहाँ पे नाम देते हैं हम लोकेशन। ओके, लोकेशन नाम दे दिया। लोकेशन नाम देने के बाद एंटर कर दिया और यहाँ पे आते हैं। अब मैं क्या करूँगा, सिंपली मैं इसके ऊपर फिल्टर अप्लाई कर देता हूँ, राइट। सो फिल्टर अप्लाई करने के लिए शॉर्टकट की बहुत सारी अलग अलग, या फिर आप डेटा में से भी जा सकते हैं। यहाँ पे फिल्टर ऑप्शन दिया गया है, फिल्टर डेटा में फिल्टर, ओके फिल्टर पे क्लिक कीजिए, फिल्टर अप्लाई हो गया। आपको पता है यहाँ पे फिल्टर में एक ऑप्शन रहता है, जब आप स्क्रॉल करोगे सेकेंड कॉलम के लिए मैं फिल्टर कर लगा रहा हूँ, इस कॉलम के लिए लोकेशन के लिए, यहाँ पे आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन है कि भाई आप ब्लैंक्स को भी शो कर सकते हैं। किसको शो कर सकते हैं? ब्लैंक्स को। ऑफकोर्स अब क्या होगा कि अब मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, सिलेक्ट ऑल अनचेक करूँगा, पूरे अनचेक, और ब्लैंक्स को अगर मैं चेक रखता हूँ ना, देखिए ब्लैंक्स को मैंने चेक रखा तो आपको क्या होने वाला है, ब्लैंक ही शो होने वाले हैं। ग्रेट, अब आपके पास ब्लैंक आ गए हैं। अब आप इसमें vlookup लगा दो आराम से, आराम से मतलब फटाफट लगा दो vlookup. यहाँ पे क्लिक करो लुकअप वैल्यू और कोमा, टेबल एरे आपके पास टेबल का नाम है लोकेशन, जो कि हमने ऑलरेडी टेबल का नाम दिया है टाइम सेविंग के लिए। कॉलम इंडेक्स नंबर वहाँ पे दो है जिसमें लोकेशन लिखा गया है और ज़ीरो। तो हमारा काम हो गया। vlookup एक छोटा सा फॉर्मूला है जो कि हमने लगा दिया, ये तो आपको डेफिनेटली अभी आता ही होगा vlookup. और आप ड्रैग कीजिए, ये ब्लैंक में ही ड्रैग होगा। देखिए चेन्नई सूरत आ गया और इस फिल्टर को आप हटा दीजिए, clear filter location, clear filter from location. तो ओ ग्रेट, राइट, समझ में आपको? ये देखिए ना आ गया ना डेटा भाई, आपको मुंबई का डेटा है, मुंबई मतलब मुंबई का डेटा पहले से था, जो जो ब्लैंक है वहाँ पे भी लुकअप आ चुका था, आ चुका है, I mean to say blank है वहाँ पे भी लुकअप आ रहा है और बाकी सब तो अपने पुराने डेटा पे ही है। सो, इस तरह से एक ट्रिक अपना के आप कुछ प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। एक लॉजिक बिल्ड करने का तरीका मैंने आपको बताया, राइट, ओके। और यहाँ पे पुणे पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे फिल्टर पे क्लिक करता हूँ तो पुणे का डेटा आपको दिखाई दे रहा है। ये फिल्टर आइकॉन यहाँ पे कैसे आई ये मैंने आ, मेरे Learn More चैनल के आ, पुराने वीडियो में पता है। इसके पहले जो वीडियो मैंने अपलोड किया था वो ज़रूर चेक कीजिएगा, उसके ऊपर मैंने बताया कि ये फिल्टर आइकॉन यहाँ पे कैसे आया, ऑटो फिल्टर इसे बोलते हैं, और कैसे आया वो वीडियो में ज़रूर चेक कीजिए, आपको इंटरेस्टिंग लगेगा। फिलहाल तो हम बढ़ेंगे पार्ट नंबर नाइन की तरफ।
सो अब पार्ट नंबर नाइन में है reverse lookup with choose formula. Vlookup reverse में करना है हमें। रिवर्स में क्यों, मैं आपको बताऊं कि vlookup हमेशा सीधा काम करता है। सीधा यानी लेफ्ट टू राइट, सीधे का मतलब लेफ्ट टू राइट। मैंने आपको कहा था कि लेफ्ट साइड में जो कॉलम रहेगा वो आपका यूनिक वैल्यूज से भरा हुआ रहना चाहिए और वही आपकी लुकअप वैल्यू रहेगी। जैसे कि प्रोडक्ट आईडी हमेशा लेफ्ट में रखते थे हम, इस बार मैंने प्रोडक्ट आईडी राइट में रख दिया है, तो क्या vlookup काम करेगा? vlookup तो काम नहीं करता है, तो इसमें कुछ जुगाड़, हिंदी में बोले तो जुगाड़ करना पड़ेगा हमें। यहाँ पे कुछ लॉजिक अप्लाई करना पड़ेगा और वो हम चूज फॉर्मूला की मदद से करेंगे। चूज फॉर्मूला vlookup के अंदर ऐड करेंगे और हम यहाँ पे इसका सोल्यूशन निकालेंगे कि भाई अगर वैल्यू इस तरफ भी लिखी गई है तो भी हम इस वाले रो में जो डेटा पड़ा है वो कैसे निकाल पाएंगे। ये हमारे लिए यहाँ पे एक सोल्यूशन यहाँ पे बनाना है इसका। तो चलिए उसके लिए क्या करेंगे, प्रोडक्ट आईडी हम यहाँ पे लिख देते हैं, प्रोडक्ट आईडी वन टू थ्री वन लिख दिया। ये है राइट साइड में और मैं चाहता हूँ कि रिवर्स जाए, इसी को हम रिवर्स लुकअप बोलेंगे ना। हम लेफ्ट का डेटा चेक कर रहे हैं, राइट साइड में हमारा पास यूनिक कॉलम पड़ा हुआ है जो लुकअप वैल्यू का है और हम लेफ्ट साइड का डेटा चेक कर रहे हैं, तो उसी को हम रिवर्स लुकअप बोलते हैं। लेकिन रिवर्स लुकअप डायरेक्टली vlookup तो काम नहीं कर रहा है, उसके लिए इसके लिए vlookup के अंदर चूज फॉर्मूला काम करता है। चूज फॉर्मूला बेसिकली जिनको पता नहीं मैं बता दूं, चूज फॉर्मूला आपको अलाउ करता है कि कौन से कॉलम को फर्स्ट रखना है, कौन से कॉलम को सेकंड रखना है। तो वही हम यहाँ पे करने वाले हैं vlookup के अंदर चूज फॉर्मूला। तो vlookup के अंदर पहले लुकअप वैल्यू तो हमेशा की तरह हम दे देंगे और इसे फिक्स करेंगे। अब एक बार लुकअप वैल्यू दी है और उसके अकॉर्डिंग हमें सर्च करना है तो इसे फिक्स तो करना पड़ेगा, राइट। लुकअप वैल्यू दे दी, उसके बाद comma table array, you know that table array कहाँ पे है हमारा, ये टेबल एरे है। लेकिन अब मैं टेबल एरे ऐसा सिलेक्ट करूंगा तो मतलब नहीं, vlookup को कुछ भी पता नहीं चलेगा कि भाई टेबल एरे में से लेफ्ट राइट क्या करना है। तो इसी के लिए हम टेबल एरे को चूज़ फॉर्मूला के अंदर लेने वाले। चूज़, यहाँ पे मैंने चूज़ टाइप किया और जब चूज़ टाइप करोगे तो चूज़ में आता है index number, value one, value two, value three. Value one, value two, value three में आएगी रेंज और इंडेक्स नंबर में आएगी रेंज का पोजीशन। रेंज का पोजीशन वन कोमा टू। देखिए रेंज का पोजीशन मैंने क्या लिखा, वन कोमा टू। लेकिन जब भी आप रेंज का पोजीशन लिखोगे ना इंडेक्स में तो आप करली ब्रेसेस में लिखो। Curly braces, you know curly braces कैसे देना है, ओके, स्क्वायर ब्रैकेट जो होता है वहाँ पे शिफ्ट बटन प्रेस करके करोगे कीबोर्ड पे तो आपको करली ब्रेसेस मिल जाते हैं। सो करली ब्रेसेस में वन कोमा टू ये है हमारा इंडेक्स नंबर, आ गया गाइज। ओके, अब इंडेक्स नंबर देने के बाद हमें देना है कोमा। आगे क्या करना है, इंडेक्स नंबर के अकॉर्डिंग जो इंडेक्स नंबर में वन है उसकी पोजीशन पे आपको किसका रेंज चाहिए, राइट। ध्यान से देखिए, वन और टू उसकी पोजीशन पे मुझे क्या करना है, इसकी इसकी रेंज चाहिए। मैं यहाँ पे वन और टू नहीं लिखूंगा, आगे भी लिखना है मुझे, मैं बस एक एग्जांपल समझा रहा हूँ आपको वन और टू का पहले। तो पहले पोजीशन पे मुझे ये प्रोडक्ट आईडी जो है इसकी रेंज चाहिए। याद रखिए आप प्रोडक्ट आईडी कॉलम के साथ लेंगे तो भी चलेगा। प्रोडक्ट आईडी की रेंज हमें चाहिए पूरी की पूरी पहले पोजीशन पे, मतलब एक नंबर इंडेक्स में ये वाली रेंज रखी है वैल्यू, मतलब एक नंबर का कॉलम ये हो गया हमारे लिए अभी, कॉमा। दूसरी पोजीशन पे चाहिए हमें ये वाला कॉलम सेल्समैन का, फिलहाल के लिए। और यहाँ पे हमारा ये चूज़ का ब्रैकेट जो हो जाएगा ना, क्लोज हो जाएगा। चूज़ में क्या किया है दोबारा देखिए, एक नंबर दो नंबर मैंने ऐसे इंडेक्स की पोजीशन रखी, ये इंडेक्स पोजीशन से, और एक नंबर पे मैंने लिया ये कॉलम। अभी जो हमारा लेफ्ट साइड राइट साइड में कॉलम है, सॉरी प्रोडक्ट आईडी वो लास्ट में है, तो उसे मैंने एक नंबर पे डिफाइन किया। ये देखिए एक नंबर रेंज में डाल दिया। दो नंबर पे हमने डाला सेल्समैन का, ये कॉलम डाल दिया। और उसके बाद हमारे पास आ रहा है कॉलम इंडेक्स नंबर। आपको उस कॉलम इंडेक्स नंबर हमें क्या देना है यहाँ पे, फिलहाल तो दो देना है, क्योंकि एक नंबर कॉलम हमने इसे डिफाइन किया है। अभी हमारा एक नंबर कॉलम ये है प्रोडक्ट आईडी, और दो नंबर में हमारे पास सेल्समैन है। ये देखिए ना, दो नंबर पोजीशन पे जो रखा है यहाँ पे ये वाली रेंज है। ये पहले पहला जो दिया है ये रेंज, ये रेंज यानी कि प्रोडक्ट आईडी। दूसरा जो दिया है मैंने इंडेक्स नंबर, इसका मतलब ये वाला रेंज को अभी दो नंबर असाइन कर दिया है चूज ने, चूज असाइन कर रहा है इसको दो नंबर। अब हम यहाँ पे दो देंगे, इसका मतलब ये हो गया कि मुझे सेल्समैन दिखाई दे, और कॉमा जीरो। अब देखिए मैं एंटर कर रहा हूँ फिलहाल के लिए, आप देखिए इसका रिजल्ट क्या आ रहा है, शक्तिमान आ रहा है। अगर one three one two three two type करता हूँ तो यहाँ पे आयरन मैन आ रहा है। प्रॉपर है, लेफ्ट साइड का नंबर, लेफ्ट साइड का जो टेक्स्ट है वो ट्रैक हो रहा है राइट साइड के नंबर एंटर करने के बाद। नंबर यहाँ पे इस कॉलम में मैं एंटर कर रहा हूँ इधर, और ये लुकअप हो रहा है और डायरेक्टली लेफ्ट साइड के इस कॉलम को ट्रैक कर रहा है। अब मुझे सबके लिए करना है, एक के लिए थोड़ी नहीं करना करना है, ये मुझे ड्रैग भी तो करना है इसे। तो मैं यहाँ पे दो नहीं, यहाँ पे कितने दो ही लिए थे ना मैंने अभी आपको, मैंने बस बताया था कि पोजीशन डिसाइड कर रहा है। तो ये मैं, मुझे मेरे पास कॉलम कितने, तीन चार पाँच, पाँच कॉलम है मेरे पास। पांडव कितने थे, पाँच। हाथ की उंगली कितनी है, पाँच। और डैडी एक ही है भाई, पाँच मत बोलो। <laughs> मैं क्लासेस में ऐसा सवाल पूछता हूँ तो स्टूडेंट बोलते पाँच। <laughs> ओके, तो यहाँ पे देखिए फिलहाल ये एक छोटा सा जोक आपके लिए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे करना क्या है, पाँच मैंने लिखे हैं तो तीन नंबर पोजीशन पे आपको क्या चाहिए, प्रोडक्ट चाहिए, ये आपको लेना है। चार नंबर पोजीशन पे आपको कौन सा कॉलम चाहिए, आपको जोन चाहिए। पाँच नंबर पोजीशन पे आपको कौन सा चाहिए, सेल्स चाहिए। तो आपको चूज फॉर्मूला को ये बताना है कि भाई इंडेक्स नंबर जो जैसे दिए हैं उसके हिसाब से कॉलम को अरेंज करो। अब इंडेक्स नंबर के हिसाब से चूज फॉर्मूला आपके लिए काम कर रहा है। यहाँ पे चूज फॉर्मूला बता रहा है कि पहले नंबर पे आपने लिया है product ID E one to E eleven, पहले नंबर पे E one to E eleven, यहाँ पे दूसरे नंबर पे आपका ए वन मतलब सेल्समैन, तीसरे नंबर पे प्रोडक्ट, चौथे नंबर पे सेल्स जो भी है मतलब जैसे भी, तो ऐसे आ रहे पूरा का पूरा सेल्स नहीं जोन, और उसके बाद सेल्स लास्ट नंबर पे। तो ये पांच इंडेक्स नंबर ऑटोमेटिकली इस कॉलम को अरेंज हो रहा है। ये आपका टेबल बन रहा है, ये नया टेबल फॉर्म हो गया। आपके पास ऐसा टेबल है और यहाँ पे एक वर्चुअल टेबल बन जा रहा है। ये जो है ना, ये चूज फॉर्मूला आपको एक पूरा वर्चुअल टेबल बना के दे रहा है, याद रखिए। तो यहाँ पे मैंने F9 प्रेस किया, अभी F9 प्रेस किया चूज फॉर्मूला को सिलेक्ट करके, तो आपको दिख रहा है पहले आ रहा है प्रोडक्ट आईडी, उसके बाद product ID, salesman, product, zone और सेल्स कॉलम के हेडिंग दिख रहे हैं आपको।
आपको मिल रहा है। उसके बाद डेटा भी दिखा दे रहा है, पहले कॉल पहले रो में जो डेटा है उसके अंदर, दूसरे रो में जो डेटा है यहाँ पे दिख रहा है। लेकिन अभी ये नया टेबल आपको दिख रहा है। ये टेबल में देखिए प्रोडक्ट आईडी ये पहला कॉलम है आपके लिए, सेल्समैन दूसरी जगह पे, प्रोडक्ट तीसरी जगह पे, जोन और सेल्स। आप F9 press करके देख सकते हैं। तो vlookup के अंदर चूज इसलिए यूज़ किया गया है क्योंकि चूज टेबल के अंदर की कॉलम की पोजीशन आपको आपके हिसाब से अरेंज करके देगा। अगर आपको लगता है कि यार प्रोडक्ट आईडी मेरा तीन नंबर पे है, तो आप यहाँ पे जो प्रोडक्ट आईडी पहले सिलेक्ट करोगे और उसको यहाँ पे लाके रख दोगे, बराबर ना। तीन नंबर पे तो तीन नंबर का प्रोडक्ट आईडी यहाँ पे लोगे, मतलब सी कॉलम आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे। आपका प्रोडक्ट आईडी जहाँ पे भी है उसको इस पोजीशन पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पे उसको एक नंबर देना है। एक नंबर की रेंज एक नंबर पोजीशन पे। ये नया टेबल यहाँ पे फॉर्म हो चुका है, वर्चुअली बना है। ये टेबल कहीं पे ऐसे कॉलम में है नहीं है, लेकिन इसने वर्चुअली आपको बना के दिया है। अब यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर तो दो ठीक है, लेकिन अभी आप इसके लिए सेल्समैन के लिए दो लेंगे ठीक है, लेकिन सबके लिए तो थोड़ी है। तो कॉलम इंडेक्स नंबर कैसे रहना चाहिए? यहाँ पे कॉलम अभी फिलहाल के लिए दो आनी चाहिए। सो कॉलम माइनस वन करते, ओह कॉलम नहीं, रो माइनस वन, क्योंकि वर्टिकल ड्रैग करना है ना गाइस, तो वर्टिकल ड्रैग करना है तो हमेशा रो लेना है, रो माइनस वन। अभी हमारा रो माइनस वन क्यों लिया? क्योंकि तीन नंबर रो में हम ये फॉर्मूला टाइप कर रहे हैं और हमें चाहिए जवाब दो, कॉलम इंडेक्स नंबर जो आती है वो दो आनी चाहिए। तो अभी इसका आंसर क्या आ रहा है? दो आ रहा है। देखिए रो माइनस वन, एंटर कीजिए, आगे तो ऑटोमेटिकली काम करने वाला है वो। ड्रैग कीजिए और चेक इट आउट कीजिए। यहाँ पे सेल्स का कुछ गड़बड़ हो गया, we have to check it out कि रो माइनस वन तो बराबर है। यहाँ पे क्या आ रहा है? आयरन मैन आ रहा है। हमें इसमें कुछ तो चेक करना पड़ेगा। D one to D eleven बराबर है, चौथी रेंज पे है। ब्रैकेट क्लोज किया है हमने चूज़ का, फिर रो का फॉर्मूला दिया है एंड एंटर किया है। तो यहाँ पे एक गड़बड़ हमें नोटिस हो रही है जो we have to find out that problems. हाँ, यहाँ पे रेंज फिक्स नहीं है, ओके <laughs> सभी की यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस फॉर्मूला में क्लिक करो, हमने किसी की भी रेंज फिक्स नहीं की, तो यहाँ पे तुरंत नोटिस हो गया कि भाई ये नीचे जा रहा है। हमने रेंज को नाम तो मतलब अलग अलग कॉलम्स लिए ना, तो ये हर एक कॉलम को हमें यहाँ पे फिक्स करना पड़ेगा। जब हमें ड्रैग करना है तो आपको फिक्स करना पड़ेगा, नहीं तो लास्ट कॉलम के लिए वो डेटा पिक नहीं कर पाएगा या कोई ना कोई कॉलम में एरर तो ज़रूर आते रहेगा। ओके, तो मैं सभी को फिक्स कर दूंगा। ये हमारा छोटा सा एरर है जो कि हमने यहाँ पे फाइंड आउट कर लिया और सबको मैं F4 करूँगा यहाँ पे और यहाँ पे डॉलर साइन अप्लाई कर रहा हूँ। एंटर करूँगा और ड्रैग करूँगा। Now I get it, got it. अब मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप करता हूँ जो कि राइट साइड के नंबर है तो भी वो डेटा आपको लेफ्ट साइड से उठा के दे रहा है। चूज फॉर्मूला आपके लिए यहाँ पे काम कर रहा है दोस्तों। अब इंडेक्स एंड मैच के लिए मैंने अलग सा पार्ट बनाया, तो मैं यहाँ से इसे फिलहाल डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे नए पार्ट में मैंने उसे रखा है। तो यहाँ पे आपको ये समझ में आया होगा कि भाई चूज़ फॉर्मूला करता क्या है काम। चूज़ फॉर्मूला आपके लिए एक वर्चुअल टेबल बना के दे रहा है जिसमें आप कॉलम की पोजीशन खुद डिसाइड कर सकते हैं। याद रखिए, कॉलम की पोजीशन डिसाइड करना यानी ये वाली चीज़। तो चूज़ फॉर्मूला काम क्या करेगा ये देखना है। ये ज़रूरी है कि चूज़ फॉर्मूला काम कैसे करता है, क्योंकि आप आपके डेटा के ऊपर इसे अप्लाई करो।
राइट तो आपको जो कॉलम पहले लेना है उसका रेंज यहाँ पे सिलेक्ट होना चाहिए और यहाँ पे A one two three four five लिख दो और उसका रेंज पहले सिलेक्ट करो और उसके बाद जो कॉलम चाहिए वैसे ऑर्डर देते जाओ और उसके हिसाब से यहाँ पे वो डेटा आपको ला के देगा। रिवर्स लुकअप डेफिनेटली आपको समझा होगा, बहुत सारे लोगों का सवाल रहता है कि क्या vlookup रिवर्स में काम कर सकता है, तो ऑफकोर्स कर सकता है, अगर हम कुछ जुगाड़ करेंगे तो कर ले जुगाड़ भाई, राइट। फिलहाल तो टेन नंबर यानी कि रिवर्स लुकअप हम इंडेक्स मैच के साथ कैसे करेंगे इसकी तरफ बढ़ने वाले हैं। सो, यहाँ पे इंडेक्स एंड मैच के अंदर इंडेक्स और मैच ये फंक्शन प्रॉपरली आपको यूज़ करना आना चाहिए, पहले मैं बता देता हूँ। और ये कैसे काम करेगा इसे हम प्रैक्टिकली ज़रूर देखना चाहेंगे। यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि हमें दो चीज़ों की ज़रूरत है इंडेक्स के अंदर। अगर आप इंडेक्स फॉर्मूला लेते हो, यहाँ पे हम समझेंगे इंडेक्स में हमें रो नंबर की भी ज़रूरत है और कॉलम नंबर की भी ज़रूरत है। देखिए इंडेक्स में एरे आता है, रो नंबर आता है, कॉलम नंबर आता है। तो यहाँ पे हमारे पास एरे भी है, रो नंबर भी है और कॉलम नंबर भी है, तीनों भी चीज़ें हैं। रो नंबर कौन सा है हमारा, ये प्रोडक्ट आईडी वन ज़ीरो ज़ीरो क्या था, वन ज़ीरो ज़ीरो नहीं, वन टू थ्री वन, ये हमारे रो नंबर्स हैं। इस रो नंबर के अकॉर्डिंग मुझे लेफ्ट साइड का डेटा पुल करना है, यहाँ पे ला के रखना है, राइट। ये हमारे पास रो नंबर पड़े, रो नंबर तो आपको समझ में आई, रो नंबर मिला। तो इस रो इसका रो नंबर ढूंढना है पहले तो, इसका जो भी इंटर किया है मैंने वन टू थ्री टू इंटर किया, तो इस रेंज में रो नंबर कितने नंबर पोजीशन पे रो नंबर ढूंढेंगे। तो इसका रो नंबर ढूंढने के लिए हम मैच लेते हैं, ध्यान दीजिए मैच, यहाँ पे लुकअप वैल्यू, ये लुकअप वैल्यू है। रो नंबर ढूंढने के लिए क्या करते हैं देखिए मैच, उसके बाद लुकअप वैल्यू, सिंपल वही तरीका हम यूज़ करेंगे। रो नंबर पहले ढूंढने के लिए बता रहा हूँ। लुकअप एरे, हम ये वाला एरे लेंगे, राइट, इसमें ढूंढना है कोमा जीरो, पहले रो नंबर ढूंढते हैं। रो नंबर मैं आपको ढूंढ के बता रहा हूँ कि उसका रो नंबर क्या है, ये बताएगा तीन नंबर रो में आपका ये वैल्यू है। अगर आप यहाँ पे वन टू थ्री फाइव लिखते हो तो ये है पाँच नंबर, छः नंबर वैल्यू, छः नंबर रो में, ये देखिए छः नंबर रो में। तो रो नंबर मैच से कैसे ढूंढा जाता है, मैच पहले वही काम करता है कि आपको रो नंबर और कॉलम नंबर देगा, क्योंकि इंडेक्स में हमें दो चीज़ें चाहिए, रो नंबर और कॉलम नंबर। तो इसका रो नंबर हमने ढूंढ लिया, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मैच, दोबारा देखिए मैच, इसे सिलेक्ट किया, कॉमा इस रेंज को सिलेक्ट कर लो, comma exactly match zero, exact match. Match इस तरह से मैच में लुकअप वैल्यू देना पड़ता है, मैच में टेप लुकअप एरे देना पड़ता है और मैच में ये लास्ट में एग्जैक्ट मैच दीजिए। नाउ यू गॉट इट कि सिक्स मिल रहा है मुझे रो नंबर इस वैल्यू का। तो आगे क्या करना है मुझे अभी, आगे इसमें मुझे अभी इंडेक्स यूज़ करके इसका ये जो ये जो कॉलम लिखे है ना, क्योंकि कॉलम वाइज भी चाहिए ना मुझे, तो ये कॉलम का मुझे क्या करना है, इस कॉलम में कॉलम नंबर फाइंड आउट करना है। तो इज इक्वल टू मैं कॉलम नंबर के लिए भी मैच यूज़ करूँगा। यहाँ पे देखिए ये रो नंबर मैंने लिया और ये कॉलम नंबर मैं यहाँ पे लेता हूँ, कॉलम नंबर। तो कॉलम नंबर क्या करूँगा मैं यहाँ पे मैच, दोबारा देखिए इस वाली वैल्यू को लुकअप करना है, कॉमा इस रेंज में लुकअप करना है, समझ में आपको? इस वाले वैल्यू को ये वाले रेंज में देख रहे हैं और जीरो एग्जैक्ट मैच अभी उसका कॉलम नंबर बताएगा। देखिए प्रोडक्ट आईडी इसमें कितने नंबर की पोजीशन पे, पाँचवें नंबर की पोजीशन है। आप अगर यहाँ पे इस रेंज को फिक्स रख देते हो, थोड़ी देर के लिए इस रेंज को फिक्स रखो और एंटर करो और ये सबकी पोजीशन आपको बता देगा। पाँच, एक, दो, तीन, चार, मुझे वैसे भी प्रोडक्ट आईडी की पोजीशन नहीं चाहिए, लेकिन इसकी पोजीशन आ रही है। सेल्समैन की पोजीशन है एक, इसकी प्रोडक्ट की पोजीशन है दो, जोन की पोजीशन है तीन और सेल्स की पोजीशन है चार। तो यहाँ पे vlookup बिल्कुल यूज़ नहीं हो रहा है, बस हमारे मैच में हमने पहले फाइंड आउट किया है कि कॉलम कौन कौन सी, इसका पोजीशन क्या है, इस कॉलम का, इस कॉलम का क्या है, इस कॉलम का क्या है, इस कॉलम का क्या है। कॉलम की पोजीशन मैंने फाइंड आउट कर ली, मैंने रो की भी पोजीशन फाइंड आउट कर ली। यहाँ पे जो भी रो इंटर होगा उसकी पोजीशन हमें यहाँ पे पता चल जाएगी। तो वही हम इंडेक्स में करेंगे। इंडेक्स, इंडेक्स में हम देंगे पूरा एरे, ये रहा पूरा एरे दे दीजिए, ये है ना हमारा array A one two E eleven. आपको हमें इसे ड्रैग करना है तो हमें इसे फिक्स तो करना ही पड़ेगा। अब रो नंबर पूछा गया, देखिए पूरा एरे दे दिया है मैंने। रो नंबर पूछा गया कि मैंने बोला कि रो नंबर सिक्स में जाके, ओह एरे सेलेक्ट नहीं हुआ प्रॉपरली, मैंने कोमा नहीं दिया, मतलब एरे दे दो और बाद में कोमा दो, कोमा देने के बाद ही रो नंबर वहाँ पे आ जाएगा, राइट। सो एरे दिया, कोमा दिया, रो नंबर ये है, रो ऑफकोर्स वो रो नंबर है क्योंकि रो नंबर छः पे हमारी वैल्यूज़ ढूंढनी है हमें छः में, और कॉलम नंबर ये है। तो मैंने ये फॉर्मूलाज इधर यूज़ किए, फिलहाल हम इसके अंदर भी यूज़ करेंगे। हम यहाँ पे सिंप्लीफाई कर रहे हैं, एंटर कर रहे हैं। तो बैटमैन आ रहा है और कॉलम नंबर ए वन में वो बता रहा है कि यहाँ पे बैटमैन है छः नंबर रो पे। वो ग्रेट, ये देखिए वन टू थ्री फाइव पे। अगर ये वन टू थ्री टू रहता तो यहाँ पे आयरन मैन है, राइट, उसी रो में दिखाई दे रहा है सेल्समैन में आयरन मैन है। तो इंडेक्स काम कर रहा है हमारा, क्या बात है, इंडेक्स काम कर रहा है। एरे दिया है पूरा का पूरा टेबल, जे टू में दिया है रो नंबर, के थ्री में दिया है कॉलम नंबर, और ये जे टू और के थ्री अगर मैं यहाँ पे जो यूज़ कर चुका हूँ वो मैं अगर यहाँ पे यूज़ करूँगा तो, तो चलेगा ना। तो हम इंडेक्स का फॉर्मूला दोबारा लगा देते हैं। अब थोड़ा सा बड़ा लगेगा इंडेक्स का फॉर्मूला, अभी छोटा लग रहा था क्योंकि हमने अलग सेल में उसको रेफरेंस दिया था। अब हम यहाँ पे कॉमा करते हैं। Where is my row number guys? Row number क्या है? मैच, ध्यान से सुनिएगा इसे। मैच में ये वाली, ये वाली रेंज पहले फिक्स कर दीजिएगा। अभी आपको यहाँ पे फिक्स भी ध्यान रखना है क्या क्या करना है, कैसे करना है। ये है हमारा लुकअप वैल्यू। पहले हम रो नंबर ढूंढ रहे हैं, इसलिए मैच के अंदर इसका पोजीशन ढूंढेंगे, इसको फिक्स करेंगे, कोमा। किस एरे में ढूंढना है हमें? ये वाले एरे में ढूंढना है। इसमें स्टार्टिंग से पूरा सिलेक्ट करेंगे क्योंकि हमने इंडेक्स पूरा सिलेक्ट किया है, और इसे भी हम फिक्स रखेंगे, कोमा जीरो। ये पहले हमें रो नंबर मिल गया। ये देखिए ये रो नंबर बता देगा। इसको सिलेक्ट करके आप F9 करिए चेक करने के लिए, अपने आप को क्रॉस चेक कीजिए हमेशा। वन टू थ्री टू, ये तीन नंबर रो में है, एग्जैक्टली तीन नंबर रो में है, गुड।
अंडू कीजिए, कंट्रोल जेड। हमने मैच से इसे चेक कर लिया कि भाई इसका जो पोजीशन है वो कहाँ पे है। पहले ये फॉर्मूला हमने समझ लिया, कोमा कॉलम में होगा फिर से मैच, कॉलम में फिर से मैच, कितनी बार मैच खेलेंगे भाई। यहाँ पे देखिए लुकअप वैल्यू, लुकअप एरे और मैच, इसका भी लुकअप वैल्यू देना है, ये है लुकअप वैल्यू, बट ये फिक्स नहीं रहेगा क्योंकि ये चेंज होते जा रहा है, तो इसे हम फिक्स नहीं करेंगे। इसमें क्या फिक्स करना है क्या नहीं मैंने पहले ही बताया, ध्यान से देखिए। एच थ्री बिल्कुल फिक्स नहीं रहेगा, कोमा, क्योंकि हम ड्रैग करेंगे तो प्रोडक्ट होगा, कभी कभी जोन होगा, कभी सेल्स होगा, तो एच थ्री को मत फिक्स करो। लेकिन ये लुकअप एरे जो होगा ना, ये वाली चीज़ यहाँ पे फिक्स रहेगी क्योंकि इसी कॉलम में मुझे उसका कॉलम पोजीशन ढूंढना है। तो एफ फोर बटन, जब आप लुकअप एरे करते हो A one to E one, तो ये मैंने एफ फोर करके फिक्स किया है, याद रखिए फिक्स किया किया, फिक्स क्या नहीं किया है। ब्रैकेट क्लोज हो गया और एक ब्रैकेट क्लोज इंडेक्स का, इंडेक्स का काला ब्रैकेट जो है वो क्लोज होना चाहिए, दिख रहा है ना इंडेक्स का ब्लैक ब्रैकेट। तो यहाँ पे फाइनली हमारा ये फॉर्मूला हो गया है और हमें इन सपोर्टिंग सेल्स की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, फिलहाल उसे रहने दो। लेकिन यहाँ पे रिजल्ट देखो, यहाँ पे अगर आपने इसे डिलीट भी किया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये कैसे आया, इंडेक्स ऑफ मैच, राइट। इसको मैंने अंडू कर दिया फिलहाल के लिए, इसलिए क्योंकि वो आपको प्रैक्टिस के लिए रहे जब मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो इंडेक्स पहले एरे करेगा और मैच क्या करेगा, उसका रो नंबर ढूंढेगा, कौन से रो में है कॉलम, उसका कॉलम नंबर ढूंढ के वो देगा और उसी कॉलम के अकॉर्डिंग उसकी वैल्यूज़ यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो आप यहाँ पे इंडेक्स के अंदर जो रो नंबर है उसमें भी मैच यूज़ कर सकते हैं, कॉलम नंबर है उसमें भी मैच यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे vlookup तो है नहीं है, लेकिन ये रिवर्स काम ज़रूर कर रहा है, राइट। तो ये रिवर्स vlookup का एक रिवर्स लुकअप का एक एग्जाम्पल है, एक्चुअली vlookup नहीं बोल सकते इसे हम, राइट। वहाँ पे तो हमारे पास vlookup रिवर्स करा था हमने यहाँ पे चूज़ के साथ, लेकिन यहाँ पे एक रिवर्स डेटा का लाने के लिए आप इंडेक्स एंड मैच यूज़ कर सकते हैं और चूज़ भी यूज़ कर सकते हैं। करिए चूज़ यूज़, या फिर आपको लगता है कि आपके पास ऑफिस 365 है तो आप एक्स लुकअप यूज़ कीजिए, मेरा कोई कहना नहीं, क्योंकि एक्स लुकअप रिवर्स ऑटोमेटिक काम करता है, वो तो प्रॉब्लम उन्होंने सॉल्व कर दिया है, लेकिन उसके लिए ऑफिस 365 का सब्सक्रिप्शन चाहिए, राइट। फिलहाल अगर आपके पास यही ऑफिस है तो इसमें ही आगे बढ़िए और नेक्स्ट पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। पार्ट 11 जो कि है हमारा Vlookup plus match guys. Vlookup plus match यहाँ पे क्यों क्यों लिया है मैंने, इसके लिए बैकअप डेटा भी लिया है। हर एक शीट के लिए कुछ ना कुछ यहाँ पे नया डेटा हमारे पास पड़ा है। यहाँ पे डेटा है मेरे पास प्रोडक्ट और 12 महीने का रिकॉर्ड है, और ये 12 महीने का रिकॉर्ड मैं इस वाले शीट में देखना चाहता हूँ। जैसे मैं मंथ चेंज करूँ तो वो रिकॉर्ड आना चाहिए, मंथ चेंज करूँ तो वो रिकॉर्ड आना चाहिए। तो वो क्या कर रहा है कि सितंबर मंथ है तो मुझे सितंबर मंथ के कॉलम का रिकॉर्ड ला के दे रहा है। जनवरी मंथ सेलेक्ट किया है तो यहाँ पे बैकअप डेटा में जनवरी मंथ में जो डेटा पड़ा है वो मुझे यहाँ पे ला के दे रहा है, राइट। आपको मुझे ये vlookup से सॉल्व करना है इस प्रॉब्लम को। तो हम क्या करेंगे, इसके लिए क्या-क्या सॉल्यूशन हमें करना पड़ेगा ये मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो हम एक बैकअप डेटा में जाएंगे, इस डेटा को एक नाम दे देंगे क्योंकि हमें वहाँ पे इस शीट में बार-बार जाने की ज़रूरत ना पड़े। तो एक तो रेंज हमें इसे डिफाइन, वैसे तो जाना पड़ेगा हमें उस शीट में, लेकिन एक तो रेंज हमें यहाँ पे डिफाइन कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम इस नेम को, इस रेंज को नेम देते हैं मतलब month data. Okay, month data करके मैंने इसे नाम दे दिया है, इस पूरे डेटा को सिलेक्ट करके मंथ डेटा। अब यहाँ पे आते हैं vlookup में और और एक रेंज हमें चाहिए क्योंकि यहाँ पे जो ड्रॉप डाउन हमने बनाया ना, एक बार एक बार यहाँ पे ड्रॉप डाउन कैसे बनाया मैं आपको दिखा देता हूँ। डेटा वैलिडेशन में ये मैंने सिलेक्ट किया, ये देखिए डेटा वैलिडेशन में जाओ और ये जो डेटा है ना आप जाके ऐसा बेटा सिलेक्ट कर लो, राइट। ये है हमारा ड्रॉप डाउन, ये जैन दिखाई दे रहा है ना, जैन पे ये ड्रॉप डाउन बन चुका है। करना है ना डेटा वैलिडेशन में लिस्ट में जाकर करना है, ये लिस्ट और यहाँ से ये करना है, ये मैंने आपको पहले बताया। अब यहाँ पे vlookup के बारे में जानेंगे, vlookup कैसे काम करेगा। ये है हमारी लुकअप वैल्यू। अब यहाँ पे जो लुकअप वैल्यू दी है ना, उसको ज़रा ध्यान से देखिए। यहाँ पे मैंने लुकअप वैल्यू अगर मैं यहाँ पे लेता हूँ जून, जून वाली लुकअप वैल्यू, तो ठीक है, कोमा टेबल एरे कौन सा है हमारा पास, टेबल एरे हमारे पास है बैकअप डेटा में हमने जो मंथ डेटा नाम का जो टेबल डिफाइन किया है उसे मतलब नाम दिया है रेंज को, रेंज डिफाइन किया है, तो इस रेंज को हम लेंगे यहाँ पे। देखिए B one comma month data range को डिफाइन किया है मैंने already, B one comma month data, और यहाँ पे आएंगे टेबल एरे के बाद कॉलम इंडेक्स नंबर, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे लिए। अब तक हमें पता चला कि हमारे पास लुकअप वैल्यू है, लुकअप वैल्यू जो कि फिक्स है, फिक्स करेंगे हम। मंथ डेटा डेटा तो ऑलरेडी मैंने वहाँ से ले लिया, उस शीट में से डेटा हमने ऑलरेडी डिफाइन किया है, जाके सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और range lookup sorry column index number यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसमें ये कॉलम बदलते ही उस कॉलम में जो उसका पोजीशन है वो आना चाहिए। ध्यान से सुनिए मैं क्या बोल रहा हूँ। यहाँ पे मैं जून की जगह जुलाई करता हूँ तो उसका पोजीशन मुझे चाहिए, तो मैं यहाँ पे अगर फिलहाल जून का पोजीशन सिक्स लिख दूंगा, सिक्स है जून का पोजीशन वहाँ पे आपको, कॉमा जीरो नहीं सेवन है जून का पोजीशन, सेवन क्यों मैं बता रहा हूँ, जीरो, और मैं एंटर करूँगा तो यहाँ पे रिपोर्ट तो नहीं आ रहा है, कुछ तो गड़बड़ है हमारे डेटा में, और that we have to find out. जून का रिकॉर्ड यहाँ पे क्यों नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे vlookup का फॉर्मूला कैसे अप्लाई करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें करना क्या है, हमारी लुकअप वैल्यू देनी vlookup का, ये हमारी लुकअप वैल्यू है, हमें इनका डेटा ढूंढना है और इस मंथ का ढूंढना है। तो आपको इस मंथ की पोजीशन तो पता होनी चाहिए ना कि ये मंथ कौन से पोजीशन पे है। जून है यहाँ पे सेवेंथ पोजीशन पे, one A B C D E F G, right, G seven position में ना, one two three four five six seven. वैसे तो जून छः नंबर पे आता है जैन से, लेकिन हमारे इस कॉलम से स्टार्ट करेंगे तो जून सेवन पोजीशन पे है, राइट। इस तरह से आपको दिखाई दे रहा है जून है सेवन पोजीशन पे। तो आपको वही करना है कि जून की पोजीशन पहले निकालनी है। तो जून की पोजीशन हम किससे निकालते हैं भाई, मैच से। मैच यहाँ पे ज़रूरी पड़ेगा हमें। यहाँ पे देखिए बी वन, इसकी पोजीशन मैं निकाल के दिखा रहा हूँ। बी वन जून को सिलेक्ट करके कहाँ पे जाना है, बैकअप डेटा में, इस वाले रेंज में, ये पूरी रेंज मैं लूँगा स्टार्टिंग से, प्रोडक्ट आईडी से लेकर यहाँ तक, ओके, क्योंकि हमारे vlookup में पूरा रेंज हम ले रहे हैं। और उसके बाद कोमा करेंगे, ऊपर फॉर्मूला बार में कंटिन्यू हो जाइए। अभी जब आप दूसरे शीट पे आते हैं ना तो आपको फॉर्मूला बार में फॉर्मूला दिखता है और यहाँ पे कंटिन्यू करना है आपको। दिखाई दे रहा है आपका मैच है बी वन, आपका लुकअप वैल्यू है, बैकअप डेटा में आप आ चुके हैं, ये शीट का नाम है और उसमें ये रेंज आपने सिलेक्ट की और एग्जैक्ट मैच जीरो कीजिए, यहाँ पे कंटिन्यू कीजिए फॉर्मूला को और एंटर करते आप उस शीट में वापस आ जाएंगे। और यहाँ पे आपको बता रहा है कि ये फॉर्मूला है। दोबारा देखिए मैंने क्या किया, मैच, मैं एक क्विक रिकैप दिखाता हूँ। लुकअप वैल्यू ये है, कोमा हम जा रहे हैं इस शीट में बैकअप डेटा में, हम यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलेक्ट कर रहे हैं। इसका पोजीशन निकालने के लिए हम यहाँ पे फॉर्मूला बार में क्लिक कर रहे हैं आगे और कोमा दे रहे हैं और जीरो कर रहे हैं। ये आपको करना है ऐसे एंटर, क्योंकि हमने उस छोटी वाली रेंज को डिफाइन नहीं किया। छोटी वाली रेंज मतलब हमने इसको एक रेंज डिफाइन किया होता तो हमें वहाँ पे जाने की ज़रूरत नहीं, इसको भी हम नाम दे सकते हैं मंथ लिस्ट वगैरह ऐसा कुछ भी, तो वो मैंने नहीं किया था तो कोई बात नहीं, वो हम ऐसे भी कर सकते हैं। अगर आपने उस डेटा को नाम दिया है तो हमारा ये पोजीशन बच जाएगा, मतलब आपने इतना सिलेक्ट किया इसे और इसको भी एक नाम दे दिया इस लिस्ट को, इतना एक लिस्ट है ना एक, आपको एक से ज़्यादा सेल सिलेक्ट होती तो वो लिस्ट ही हो जाएगी, तो मतलब एक रेंज भी हो जाएगी। तो इसको मंथ लिस्ट करके नाम देते हैं, मंथ लिस्ट। तो हमने इसमें दो डेटा दिया है नाम, मंथ डेटा और मंथ लिस्ट, दो रेंज यहाँ पे डिफाइन की। अब यहाँ पे मुझे जाने की ज़रूरत नहीं उस शीट में, बस यहाँ पे vlookup होगा, ये अपना टाइम सेविंग होगा अभी। Comma month list, month list comma zero, wow great, उसकी पोजीशन वो बता देगा किसको सिलेक्ट किया है मैंने। Lookup value June month list comma zero, oh V lookup नहीं, मैच को लेना। तो यहाँ पे मुझे बस करना क्या है, मैच टाइप करना है और लुकअप वैल्यू, मैच के लिए lookup value comma month list, हमारे लिए ये रहेगा लुकअप एरे, और मैच में हम ढूंढेंगे इसे। अब देखिए मैच बताएगा उसकी पोजीशन सेवन। अगर आप यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं जैन दो नंबर, फेब्रुआरी तीन नंबर, मार्च चार नंबर, राइट। इस तरह से आपको मिल जाएगी पोजीशन मैच से। ग्रेट, अभी आपको ये समझा होगा मैच से आपको पोजीशन मिल गई। अब हम वही तो काम करेंगे, यहाँ पे vlookup में जाएंगे, ये है हमारी, ओ ये है हमारी लुकअप वैल्यू जिसे हम फिक्स करेंगे। ओ no no no, this not, this will be not fix. तो क्यों ये, क्योंकि ये ड्रैग हो रहा है तो अलग अलग होगी, ये फिक्स नहीं रहेगी, राइट, ये याद रखिए। Comma table array, table array कौन सा है, हमने उस टेबल में ऑलरेडी नाम दिया है तो हमें उधर जाने की जरूरत नहीं है। Time save. Month data, month data ये नाम दिया है, ओके, मंथ डेटा ऑटोमेटिक वहां से आएगा। कॉलम इंडेक्स नंबर में आएगा आपका मैच। आपका मैच क्यों आएगा, क्योंकि इस कॉलम के अकॉर्डिंग, इस कॉलम को हम फिक्स करेंगे यहाँ पे, राइट, क्योंकि इस कॉलम को यहाँ पे ड्रैग करेंगे तो वही रहेगा, और वो हम ढूंढेंगे मंथ लिस्ट के अंदर इसकी पोजीशन एग्जैक्टली मैच। तो मैच कहाँ पे यूज़ किया गया है, मैच vlookup के कॉलम इंडेक्स नंबर में भी यूज़ किया जा सकता है। और ये यहाँ पे एक एग्जांपल मैं बता रहा हूँ, और हमने यहाँ पे यूज़ किया, और vlookup का जो जीरो है वो देना मत भूलो। ये देखिए आप फॉर्मूला बड़ा बड़ा हो रहा है, लेकिन आप कुछ बड़ा सीख रहे हो तो बड़ा सीख रहे हो तो थोड़ा सा बड़ा सा लॉजिक या बड़ा सा दिमाग खर्चा करना पड़ेगा भाई, राइट। तो आप यहाँ पे देखिए V lookup A two month data match B one और मंथ लिस्ट, ये जो है ना मैच, ये क्या है, वही फॉर्मूला जो हमने अभी किया था। और इसे एफ नाइन करेंगे तो आपको बताएगा कि इस मार्च की पोजीशन वहाँ पे चार नंबर पे है और चार नंबर कॉलम का डेटा आपको दे देगा, वही चाहिए हमें, ओके। और यहाँ पे ये बाकी का vlookup को तो आप जानते ही है, पहले से, मतलब अभी आप अच्छे से जान चुके होंगे स्टार्टिंग से देख रहे हो तो। ये देखिए डेटा आ चुका है। मार्च की जगह अगर आप जैन का देखना चाहते हो तो भाई जैन, फेब का देखना चाहते हो तो भाई फेब, आप किसका देखना चाहते हो बोलो, बस ऑर्डर करो आ जाएगा, इसका काम खत्म। ये वाली चीज़ डिलीट कर दो फिर आपको नीचे, तो फिलहाल मैं रख देता हूँ। तो मैंने जो चीज़ें की है ना, ये आपको बस एक्सप्लेन करने के लिए की है ये सारी चीज़ें साइड में, लेकिन आप नहीं करेंगे तो भी चलेगा। आपको अगर समझ में आया तो आप डायरेक्ट ये करो। फॉर्मूला बड़ा बड़ा होते जा रहा है लेकिन बड़े अच्छे होते हैं। हाँ, मैं फॉर्मूला की बात कर रहा हूँ, वो काम की चीज़ होती है। <laughs> तो यहाँ पे फिलहाल हम बढ़ते हैं अब नेक्स्ट पार्ट की तरफ, पार्ट नंबर 12। सो पार्ट 12 के अंदर और एक एग्जांपल है vlookup का जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आपके सामने एक प्रॉब्लम है, जो कि प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी इस तरह से दिए गए हैं। प्रोडक्ट आईडी के अंदर प्रोडक्ट आईडी तो है ही है, लेकिन कुछ और भी अनाप शनाप नंबर यहाँ पे मिक्स है, जो कि आप देख सकते हैं। प्रोडक्ट आईडी इसमें है, कहीं ना कहीं पे प्रोडक्ट आईडी है और कुछ और नंबर भी एक्स्ट्रा है इसके साथ। आगे तो एज यूजुअल बाकी का रिकॉर्ड है, जैसे ब्रांच, प्रोडक्ट आईडी, दूसरा वाला, और यहाँ पे प्राइस, ये प्रोडक्ट का आईडी, प्रोडक्ट का नंबर भी कुछ भी हो सकता है व्हाटएवर। बट मुझे क्या करना है, यहाँ पे जो प्रोडक्ट दिखाई दे रहे हैं इस तरह से प्रोडक्ट के कोड से या कुछ भी है, तो ये कोड जो है यहाँ पे दिए गए हैं इसमें से ही है, ये कोड इसमें से ही है। तो जो कोड है उसके अकॉर्डिंग मुझे डेटा यहाँ पे निकालना है, जो कि ऑलरेडी निकाला है, आपको दिखाई दे रहा है। तो वो कैसे आया मैं आपको दिखाऊंगा। ये कोड इसके अंदर है, है कि नहीं ये देखना है पहले हमें। ये जो कोड मैंने यहाँ पे एंटर किया है इस लिस्ट में वो है कि नहीं है वो चेक करना है हमें, और है तो उसके सामने जो डेटा लिखा हुआ है वो यहाँ पे दिखाई दे। Vlookup से हम डेटा आपको ले सकते हैं, लेकिन ये प्रोडक्ट आईडी इसमें कैसे ढूंढेंगे ये हमारे लिए एक चैलेंज है और वही तो हम देखने वाले हैं। तो हम vlookup में फाइंड यूज़ करना सीखने वाले हैं। नेस्टिंग कर रहे हैं हम अलग अलग फार्मूला का एक दूसरे के साथ, और नेस्टिंग में एक और फार्मूला हमारे पास आ रहा है फाइंड। अब फाइंड दरअसल काम क्या करता है इसे अलग सा मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा, या फिर एक काम करते हैं इधर ही लेते हैं फाइंड को अलग सा यहाँ पे, मतलब फाइंड को पहले बता देता हूँ मैं आपको। मैंने ब्रांच कॉलम में कर्सर रखा है, इज इक्वल टू किया है और मैंने फाइंड लिख दिया है। फाइंड लिखने के बाद फाइंड का जो सिंटैक्स आ रहा है उसकी तरफ ज़रा ध्यान से देखिए। Find text, within text, start number, ये जो तीन आर्ग्यूमेंट्स है सिंटैक्स के अंदर। अब फाइंड टेक्स्ट, कौन सा टेक्स्ट फाइंड करना है मुझे, ये वाला टेक्स्ट फाइंड करना है। टेक्स्ट इन द सेंस अभी तो हमारे पास नंबर है, फिलहाल हम टेक्स्ट के तौर पे इसे ले रहे हैं। इसे फाइंड आउट करना है कोमा, कौन से, एक ही बार कोमा दे दो, मैंने कोमा दे दिया। वो पूछ रहा अभी विद इन टेक्स्ट, कौन से टेक्स्ट में ढूंढना है आपको, इस टेक्स्ट में। और इंस्टेंट पोजीशन कौन सी, मतलब स्टार्ट कौन सा करना है, स्टार्ट नंबर। तो स्टार्ट नंबर हमें वन से स्टार्ट करना है फाइंड करने के लिए, एक नंबर कैरेक्टर से फाइंड होगा। तो मैं यहाँ पे एंटर करूँगा तो ये बताएगा कि भाई ये वाला नंबर जो है ये यहाँ पे अवेलेबल है, राइट। आप एक काम कीजिए, यहाँ पे आपने ये जो फॉर्मूला दिया है ये ऐसा रहने दीजिए और एक बार ड्रैग करके देखिए।
आपको दिखाई दे रहा है ये यहाँ पे एक नंबर पोजीशन पे वो नंबर वहाँ पे मिल रहा है, राइट। अब जब कभी भी आप देखोगे, सपोज यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, मैंने यहाँ पे कुछ और नंबर लिख दिया और यहाँ पे कोमा करके और रख दिया, कोमा और स्पेस भी दे दिया, तो यहाँ पे आ रहा है कि ये नंबर यहाँ पे है सेवेंथ पोजीशन पे। ये जो दिखाई दे रहा है ना सेवेंथ पोजीशन के बाद है। इसमें अगर आप ध्यान से देखोगे वन फाइव जी टू ज़ीरो कहाँ गया, हाँ one five two zero, look at there, one five two zero comma और उसके बाद स्पेस है, तो ये छः कैरेक्टर छोड़ रहा है। वन फाइव टू ज़ीरो चार कैरेक्टर है, कोमा एक पाँचवा और स्पेस एक छः छठा और सात नंबर से हमारा नंबर चालू है, तो वो बता रहा है कि सात की वे पोजीशन पे ये नंबर अवेलेबल है, राइट। ये नंबर है मतलब वहाँ पे। लेकिन अभी ये जो नंबर है, सपोज ये नंबर यहाँ से मैंने ये नाइन हटा दिया, ये यहाँ पे आपको नाइन दिख रहा है, राइट, और ये नाइन यहाँ से हटा दिया तो ये बता रहा है कि भाई ये वाला जो नंबर है, नाइन हटाया ना मैंने, तो इस लिस्ट में वो है ही नहीं है कहीं पे, क्योंकि वो नंबर यहाँ पे मैंने एक चेंज किया तो एरर बताएगा। तो आपको ये समझ में आया कि वो नंबर कहीं पे भी रहने दो, उसको वो कुछ ना कुछ नंबर देगा। अगर वो सात नंबर की पोजीशन है, अगर ये जो नंबर है यहाँ पे देखिए, इसके पहले लिखा है एटी फाइव कॉमा और एंटर, अभी ये चार नंबर की पोजीशन पे है, दिखाई दे रहा है आपको, मतलब कहीं पे भी आपको वो नंबर शो कर रहा है, आपको फर्स्ट पोजीशन पे रहेगा, सेकंड पोजीशन पे रहेगा, थर्ड पोजीशन पे रहेगा, जो भी पोजीशन पे है वहाँ पे बता रहा है आपको। यहाँ पे तो दिख रहा है ये नंबर जो दिखाई दे रहा है as it is number one number position पे है, इन सभी में वन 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 है, यहाँ पे सेवन नंबर पोजीशन पे हमने रखा है और यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको चार नंबर पोजीशन पे। तो नंबर है तो उसकी पोजीशन कुछ ना कुछ आने वाली है, नंबर नहीं है तो वहाँ पे आपको एरर आ जाएगा, राइट, एरर आ रहा है तो हमें नंबर मिल रहा है यहाँ पे, ये तो पता चला। तो ये फाइंड में हमें नंबर मिला। अगर हम ये ऐसा करते इफ, ध्यान से देखिए, इफ लगा देते इसमें, if if formula मैं इस फाइंड के पहले ऐड करता हूँ, एक कंडीशन ऐड करेंगे हम, इसके ज़रिए क्या करने वाले आपको पता चलेगा। इफ फाइंड, हम ये नंबर फाइंड करेंगे, अगर इस फाइंड का नंबर में जो भी रिजल्ट आता है, if it is greater than zero, अगर वो ज़ीरो से ज़्यादा है तो, तो क्या होगा, तो हमें ये नंबर का जो है ना, ये नंबर ही यहाँ पे हम लेंगे, ब्रांच में यही नंबर डिस्प्ले करेंगे। और नहीं है ग्रेटर देन ज़ीरो, अगर वहाँ पे ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं कुछ और है तो हम यहाँ पे ब्लैंक रखेंगे। हम यहाँ पे क्या रखेंगे, blank. Look at there, formula क्या है ज़रा अच्छे से देखिए। इफ फाइंड के अंदर जो आने वाला रिजल्ट है वो जीरो से ज़्यादा है तो उसमें हम ए टू ये शो करेंगे, नहीं तो हम उसे ब्लैंक शो करेंगे। अब ये थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लगेगा समझने के लिए, लेकिन एंटर करके इधर रिजल्ट देखिए क्या हो रहा है। ओके, अब आपको ये पता चल रहा है, मुझे इसकी साइज़ बढ़ाने की ज़रूरत पड़ेगी आपको। यहाँ पे वो सभी नंबर्स आ रहे हैं जो यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं आपको, सभी के सभी डेटा यहाँ पे दिखाई दे रहा है एज इट इज़, पूरा का पूरा डेटा यहाँ पे आ रहा है। लेकिन अगर ये नंबर सपोज ये वाला नंबर फिर से मैं नाइन हटा देता हूँ तो यहाँ पे क्या आ रहा है, एरर, आपको एरर बताएगा।
तो यहाँ पे वो एरर बता रहा है, कोई बात नहीं, एरर को हटाने के लिए हमारे पास IFERROR Formula है। अगर मतलब यहाँ पे ये तो ये समझ में आया कि जीरो से ज़्यादा है तो आपको वही नंबर यहाँ पे वो दिखा रहा है जो यहाँ पे लिखा गया है, राइट। आपको समझ में आया, वो कौन सी भी पोजीशन पे रहने दो, यहाँ पे फिलहाल नाइन ऐड कर दो, नाइन ऐड किया, ये देखो यहाँ पे वो कौन सी भी पोजीशन पे रहने दो, वो नंबर यहाँ पे एज इट इज़ आपको शो कर रहा है, जो नंबर यहाँ पे है वो एज इट इज़, क्योंकि हमने कंडीशन ही वैसे दी कि फाइंड क्या करेगा, फाइंड ढूंढेगा, उसमें वो नंबर उसे मिला, कोई भी पोजीशन पे मिला, ये जीरो से ज़्यादा ही रहेगा आपको उस पोजीशन मिला तो, और पोजीशन जीरो से ज़्यादा है तो वही नंबर यहाँ पे मुझे दिखाई दे और वही नंबर शो करेंगे। अब ये नंबर यहाँ पे मैंने क्यों शो किया, क्योंकि ये हमारा जो नंबर है इस टेबल के अंदर, ये जो टेबल है हमारा, इसका नाम दे देते हैं अभी, इसको सिलेक्ट करते हैं, इस टेबल को हम नाम देते हैं यहाँ पे कुछ यूनिक नाम तो हमें देना पड़ेगा। यहाँ पे, यहाँ पे हम इसको नाम देंगे suppose price table, okay price table ही नाम देते हैं, प्राइस टेबल या प्राइस, प्राइस नाम देते हैं, क्योंकि यहाँ पे प्राइस है उससे रिलेटेड आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। अब ये प्राइस टेबल के अंदर मुझे ये वाला लुकअप वैल्यू, ये लुकअप वैल्यू है, लुक एट there guys, ये लुकअप वैल्यू है ब्रांच वाला, ये यहाँ पे लुकअप वैल्यू है और इस प्राइस टेबल के अंदर है कि नहीं, वो है ऑफकोर्स है, ये वाला नहीं है, ध्यान से देखिए, लेकिन इस वैल्यू के अकॉर्डिंग जो जो लुकअप वैल्यू बन रही है वो मैंने निकाली इस टेबल के लिए, राइट। अभी यही फॉर्मूला लगाया ना हमने, अब ये एंटायर फॉर्मूला जो है ना, ये लुकअप वैल्यू का काम करेगा हमारा, ये entire formula, look at there, मैं क्या बता रहा हूँ, ये पूरा का पूरा फॉर्मूला जो है ये लुकअप वैल्यू का काम करने वाला है। कैसे, इधर दिखाता हूँ मैं आपको। इसके आगे मैं vlookup लिखूंगा। Vlookup में सबसे पहले आता है लुकअप वैल्यू, जो कि हम इस फॉर्मूला को ले रहे हैं। अगर मैं इस फॉर्मूला को सिलेक्ट करके एफ नाइन प्रेस करूंगा तो आपको पता है कि ये फॉर्मूला क्या बताने वाला है, ये फॉर्मूला वो पूरी पूरी लुकअप वैल्यू बताने वाला है जो वहाँ पे है, राइट। एफ नाइन प्रेस किया मैंने, कंट्रोल जेड प्रेस किया, ये फॉर्मूला दोबारा दिखाया आपको। तो vlookup के अंदर लुकअप वैल्यू हो गई इतनी बड़ी। अब टेबल आ रहे तो हमने इसको नाम दे दिया है ऑलरेडी, टेबल को नाम देना बहुत यूज़फुल होता है जब आप राइट फास्ट काम करना चाहते हो तो, हमेशा की तरह। प्राइस नाम दे दिया मैंने, प्राइस और कोमा, नाम वही है ना, प्राइस नाम दिया था टेबल को, वही सिलेक्ट किया, पूरा टेबल सिलेक्ट हो गया। उसके बाद कॉलम इंडेक्स नंबर, आपको उस कॉलम इंडेक्स नंबर हमें यहाँ पे वर्टिकल हॉरिजॉन्टल ड्रैग करना है, आई मीन टू से, तो हॉरिजॉन्टल ड्रैग करना है तो यहाँ पे मुझे कॉलम इंडेक्स नंबर तो देना पड़ेगा, तो उसके लिए हम कॉलम ही लेंगे, कॉलम लेंगे। कॉलम कौन सा है ये, जिस कॉलम में हम फॉर्मूला लिख रहे हैं वो एच कॉलम है, ध्यान से सुनिएगा, जिस कॉलम में मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ एच है। एच की पोजीशन अगर काउंट करेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ है। और हमें कितना चाहिए रहता है, कॉलम इंडेक्स नंबर दो चाहिए रहता है। अगर मुझे ब्रांच डिस्प्ले करनी है इसमें से, तो ब्रांच का कॉलम क्या है इस टेबल में, प्राइस टेबल में, प्रोडक्ट एक नंबर पे, ब्रांच दो नंबर पे, तो column minus six, got it, column minus six ये मुझे करना होगा और मैंने कर लिया। अब ये इसके बारे में पहले ही लॉजिक हमने बहुत बार क्लियर किया है, वो क्यों लेते हैं हम। यहाँ पे ज़ीरो करना है और एंटर करना है, रिजल्ट आ रहा है दिल्ली, वाओ वेरी गुड। लेकिन इसे ड्रैग करना है हॉरिजॉन्टल, तो इसमें कुछ चीज़ें चेंज करनी पड़ेगी क्योंकि इसे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों ड्रैग करना है, राइट। तो इसमें क्या चेंजेस करना पड़ेगा, ये नीचे का फॉर्मूला ज़रा डिलीट कर दो थोड़ी देर के लिए, क्योंकि यही फॉर्मूला हम नीचे ड्रैग करने वाले हैं।
तो यहाँ पे जी टू में जो लॉक करना है, अगर मैं यहाँ पे एफ फोर प्रेस करूँगा तो ये रो और कॉलम दोनों लॉक हो रहे हैं। अब मुझे यहाँ पे वर्टिकल भी ड्रैग करना ही है, तो रो और कॉलम लॉक करके चलेगा क्या? जी टू फिक्स रख के चलेगा क्या? नहीं, क्योंकि इसको वर्टिकल ड्रैग करना है तो आपको इसमें रो चेंज होते जाएगा। फॉर्मूला हमें नीचे भी ड्रैग करना है ना, यहाँ पे आपको पता है 12, 13, 14, 15, 16, 17 सभी प्रोडक्ट का रिकॉर्ड निकालना है। तो आपको क्या करना है, एफ फोर फिर से प्रेस करना है। यहाँ पे तो डॉलर टू ऐसा आ रहा है, मतलब दो लॉक हो गया, दो नहीं लॉक करना है हमें, कॉलम लॉक करना है। ध्यान से सुनिए, अब कॉलम क्यों लॉक करना है, क्योंकि जब हॉरिजॉन्टल हम ड्रैग करेंगे, याद रखिए हॉरिजॉन्टल का मतलब, मेरा कहने का मतलब है ऐसा हम ड्रैग करेंगे, इस तरफ जाएंगे जी से आ, मतलब एच कॉलम में हमारा फॉर्मूला आई में जाएंगे तो ये जी से एच नहीं होना चाहिए, आगे नहीं आना चाहिए, तो जी कॉलम लॉक रहेगा क्योंकि प्रोडक्ट जी में लिखा गया है, तो कॉलम लॉक रहेगा, रो अनलॉक रहेगा क्योंकि वर्टिकल ड्रैग होना ज़रूरी है। अब दूसरी बारी यहाँ पे आ रहा है ए टू, अभी ए टू कहाँ पे लिखा गया है, इसमें भी वर्टिकल चेंज होते जा रहा है, तो इसमें भी सेम चीज़ आपको करना है कॉलम लॉक, ए कॉलम को लॉक करना है, यानी ए के पहले डॉलर साइन आएगा। ये कैसे होता है देखिए, पहले ए टू पे क्लिक कीजिए, F four F four F four, याद रखिए तीन बार एफ फोर प्रेस किया मैंने, तो पहले दोनों को डॉलर साइन आता है, बाद में रो को आता है, फिर कॉलम को आता है। कॉलम को लॉक रखिए, इसमें क्यों रखा मैंने आपको बताया। अब आप जब यहाँ पे ड्रैग करेंगे, एक ही ड्रैग करके मैं दिखाता हूँ, तो ये मुंबई रिकॉर्ड ले रहा है। आप इसमें देखोगे तो ये वैल्यू देखिए वर्टिकली चेंज हो रही है, और आप इसे हॉरिजॉन्टल ऐसा ड्रैग करते हो तो ये देखिए यहाँ पे यही वैल्यू फिक्स रहेगी, जी कॉलम वही फिक्स रहेगा, जी का एच कॉलम नहीं होगा बिल्कुल भी। इसलिए हॉरिजॉन्टल ड्रैग करने के लिए कॉलम तो यहाँ पे लॉक रखना जरूरी है। देखो जी जी ए ए कॉलम वही है, बदला नहीं है, तो हॉरिजॉन्टल भी ड्रैग कर सकते हैं, वर्टिकल भी ड्रैग कर सकते हैं। इसीलिए ये जो फिक्स रेफरेंस है ना, लॉक यानी फिक्स रेफरेंस, एक्चुअली लॉक ऐसा वर्ड नहीं है एक्सेल में, लेकिन उसे हम लॉक बोलते हैं, फिक्स करना। फिक्स कर दिया है मैंने इस रेफरेंस को, ओके, याद रखिए। ताला लगाना बोलते हैं ना हम लोग, ताला लगा दिया हम इसे। तो भाई ये तो यहाँ पे फिक्स हो गया जी कॉलम, और यहाँ पे ये पूरा रिजल्ट आ चुका है, और हमारे प्रोडक्ट आईडी के हिसाब से आ रहा है, जो इंडिविजुअल प्रोडक्ट आईडी है उसने चेक किया कि वो प्रोडक्ट आईडी है कि नहीं वहाँ पे। अगर वो प्रोडक्ट आईडी नहीं है तो ऑफकोर्स एरर आने वाला है, और एरर से हटना है, एरर को हटाना है आई मीन, तो एरर को हटाना है तो आपको इसके आगे ईप एरर ऐड करना है, और जिसके बारे में हमने ऑलरेडी जाना है पुराने एग्जाम्पल में। अगर आप यहाँ पे ईप एरर लिखते हैं तो इसमें आने वाला एरर जो है उसकी जगह आपको ब्लैंक चाहिए या कुछ लिखना है कि आईडी नॉट अवेलेबल, तो इस इन्वर्टेड कॉमा में आप लिख सकते हैं, नो आईडी नॉट अवेलेबल ऐसा कुछ लिख सकते हैं, invalid, invalid ID, invalid ID करके आप लिखो, और जहाँ एरर है वहाँ पे वो इनवैलिड आईडी करके आपको शो करेगा। अगर आप इसे ड्रैग करते हैं डबल क्लिक, और now you can check it out, ID यहाँ पे अभी अवेलेबल है, मैं इसको नाइन हटाता हूँ और एरर है तो इनवैलिड आईडी, राइट। इसमें भी आपको फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा, सेम फॉर्मूला, मतलब ड्रैग करना पड़ेगा फॉर्मूला को इस तरह से, और इसे भी डबल क्लिक कीजिए, ये देखिए इनवैलिड आईडी आ रहा है। अगर आईडी अवेलेबल है तो कोई बात नहीं, आ रहा है, उसके सामने जो रिकॉर्ड है वो आ जाएगा। तो फाइंड क्या कर रहा है यहाँ पे, एग्जैक्टली उस नंबर को ढूंढ रहा है उस रेंज में है कि नहीं है, तो उसको एक नंबर दे रहा है जो भी पोजीशन पे हो, चार नंबर पोजीशन पे, तीन नंबर पे, दो नंबर पे, एक नंबर पे, तो वो पोजीशन उसको हमेशा ज़ीरो से ज़्यादा मिलेगी और ज़ीरो से ज़्यादा मिल रही है इसका मतलब ही कि वो वैल्यू वहाँ पे अवेलेबल है, इसलिए उस वैल्यू को हमने लुकअप वैल्यू के तौर पर यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। So got it guys, if error, V lookup, E find, इन सबको मिला के एक ये फॉर्मूला बन गया है। मैंने पहले ही बोला कि फॉर्मूला बड़े बड़े हो रहे हैं, लेकिन काम के फॉर्मूला है भाई। तो बने रहिएगा इस पार्ट में, इस सीरीज में बारह नंबर कवर हो चुका है। अब बढ़ते हैं पार्ट नंबर तेरह की तरफ। सो एग्जाम्पल नंबर थर्टीन में यहाँ पे है कुछ इंटरेस्टिंग टू लुकअप्स वैल्यू है। मतलब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि आपके ये कॉलम के अंदर भी नेम ऑफ स्टूडेंट रिपीट हो रहे हैं, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है अजय शर्मा है, राज जाधव डबल डबल आ रहा है, अनिल कुमार भी डबल डबल है, विकास सिंह भी डबल डबल है, लेकिन यहाँ पे उसका एक्सेल कोर्स है, यहाँ पे उसका टैली कोर्स है। तो अब दोनों जगह पे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है अलग अलग कोर्स। यहाँ पे डेटा में थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। अनिल कुमार टैली कोर्स है, Raj Jadhav Excel course, Vikas Singh Tally, Vikas Singh का यहाँ पे एक्सेल है, अनिल कुमार का यहाँ पे एक्सेल है, राज जाधव यहाँ पे टैली। ऐसे स्टूडेंट के नाम रिपीटेड है, लेकिन उसके कोर्स भी वहाँ पे इन कोर्स भी अलग अलग है जब उसका नाम रिपीट हो चुका है तो, और कोर्स भी कोर्स कॉलम में अपने रिपीटेड है। तो ऐसे रिपीटेड वैल्यू में लुकअप लगाना है मुझे। तो अभी आपको मुझे दो लुकअप वैल्यू मुझे देखनी है, मतलब मैं विकास सिंह का एक्सेल कोर्स का फीस कितना पेड है वो देखना चाहता हूँ, या विकास सिंह का ही मैं टैली कोर्स का फी फीस कितना पेड है वो देखना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ड्रॉप डाउन बना दिए हैं दो, राइट, ड्रॉप डाउन बना दिया है डेटा वैलिडेशन की मदद से। लेकिन ये कैसे आ रहा है, ये आंसर कैसे आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे दो लुकअप वैल्यू है, दोनों को मैं भी जो भी चेंज करूँगा, मैं एक्सेल चेंज करूँगा तो उसके एक्सेल का फीस आ जाएगा, टैली चेंज करूँगा तो उसका टैली का फीस आ जाएगा। अगर मैं यहाँ पे स्टूडेंट चेंज करता हूँ, विकास सिंह की जगह राज जाधव, तो राज जाधव का टैली का फीस आ जाएगा, एक्सेल करूँगा तो एक्सेल का फीस आ जाएगा, इस तरह से। तो ये जो फॉर्मूला लगाया गया है यहाँ पे, कौन सा फॉर्मूला है vlookup की मदद से, तो मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने सबसे पहले क्या किया। यहाँ पे एक कॉलम हाइड है, ए कॉलम, तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, अनहाइड। हमेशा की तरह मैंने एक सपोर्ट कॉलम लिया है और इस सपोर्ट कॉलम की मदद से मैंने ये किया है। अब ये सपोर्ट कॉलम में मैंने क्या किया है मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सबसे पहले मैंने क्या किया, इज इक्वल टू किया, इस वाले सेल पे क्लिक किया और एक ज्वाइन का साइन दिया, जिसको एम्परसन या एंड बोलते हैं। एंड अगर आप देते हो और दूसरी सेल पे क्लिक करते हो तो ये दोनों ज्वाइन हो जाते हैं। हमें मिल गया अजय शर्मा एक दूसरे के साथ ज्वाइन, अजय शर्मा और टैली, एक नया कॉलम हमारे पास मिल गया और ये हमारी लुकअप वैल्यू के लिए काम करेगा, राइट। ये नया जो कॉलम मैंने किया है ये लुकअप वैल्यू के लिए काम करेगा। अब इस पूरे टेबल को मैं एक नाम देना चाहूँगा, इस पूरे टेबल को मैं सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पे इस टेबल को नाम देता हूँ मैं सपोर्ट, या फिर कुछ भी नाम दे दो यहाँ पे अभी कोर्स डिटेल करके, कोर्स डी करके नाम देता हूँ मैं इसको, कोर्स डी करके इस पूरे टेबल को, क्योंकि ये हमारा टेबल है अभी, क्योंकि ये सपोर्ट कॉलम भी हमारे लिए सपोर्ट करेगा। हाँ, इस कॉलम को हम बाद में हाइड करेंगे, ज़रूरी नहीं होगा, लेकिन फिलहाल तो हमारा कोर्स डी से ये पूरा टेबल है। और यहाँ पे ड्रॉप डाउन हमने बनाया, तो अब क्या करेंगे vlookup से देखिए, V lookup, lookup value, lookup value क्या है, ये वाला है, क्योंकि सपोर्ट कॉलम में लुकअप वैल्यू। अभी ये दोनों कॉलम में देखिए ना, रिपीट रिपीट अजय शर्मा, लेकिन जब आप यहाँ पे देखोगे तो ये यूनिक मिलेगा, क्योंकि कभी अजय शर्मा ने टैली लिया है तो कभी विकास सिंह ने टैली एक्सेल लिया है, मतलब विकास सिंह ने कभी एक्सेल है तो विकास सिंह ने कभी टैली है, क्योंकि वो दोनों ज्वाइन होंगे तो अलग अलग कोर्स ही मिलेंगे उसके उस नाम के आगे। तो हम क्या करेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे एंड इसको सिलेक्ट करेंगे, दोनों को ज्वाइन करेंगे, कॉन्कैटनेट। लुकअप वैल्यू में देखिए, लुकअप वैल्यू में यहाँ पे कुछ और चीज़ हम कर रहे हैं, लुकअप वैल्यू में इन दोनों को ज्वाइन कर रहे हैं, और ज्वाइन करने के लिए आपको पता है एम्परसन या एंड साइन यूज़ होता है। कॉमा करेंगे और आगे क्या है, आगे हमारा जो कोर्स डी करके है ना, कोर्स डी जो टेबल हमने डिफाइन किया वो हम लेंगे, कोर्स डेटा या कोर्स डी करके मैंने टेबल लिया था, वो पूरा टेबल आ गया, कॉमा। वही उसमें लुकअप वैल्यू ये है, दोनों का ज्वाइन है ऑफकोर्स, राइट। और अभी कॉलम इंडेक्स नंबर हमें चाहिए यहाँ पे, अभी देखिए यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर हमें काउंट करना पड़ेगा, हमें एक नंबर कॉलम ये नहीं आंसर चाहिए, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर कॉलम का आंसर चाहिए, क्योंकि पेड फीस हमने चार नंबर कॉलम में दिया है, तो चार नंबर कॉलम आएगा और ज़ीरो, एक ही आंसर चाहिए चार नंबर, इसलिए डायरेक्ट चार इंटर करो, एंटर करो, आंसर मिल गया। अब इस कॉलम को आप हाइड भी करेंगे तो कोई इशू नहीं होता है दोस्तों, हाइड कीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं। आप यहाँ पे राज यादव या विकास सिंह का टैली कोर्स का देखना चाहते हैं, विकास सिंह का एक्सेल कोर्स का फीस देखना चाहते हैं कितना पेड है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये रिपीटेड वैल्यू जब आती है तो दो कॉलम को मर्ज करके आप इसे कर सकते हैं, दो कॉलम को merge in the sense join करके, मर्ज यानी मर्ज एंड सेंटर वाला मर्ज नहीं। तो ये एक चीज़ याद रखो, एक नई चीज़ है आपको सीखने के लिए, जब आप इसे F9 करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि विकास सिंह एक्सेल करके ये ढूंढ रहा है, और यहाँ पे देखिए विकास सिंह एक्सेल यही वो वहाँ पे दिखा दिखा रहा है, और विकास सिंह एक्सेल जब यहाँ पे आ रहा है तो यही वो यहाँ पे शो करेगा आपको, राइट गाइज। सो फाइनली 13 के अंदर हमने देखा कि दो लुकअप वैल्यू के ऊपर भी हम कैसे अपना लुकअप चला सकते हैं सपोर्ट कॉलम की मदद से, राइट। अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक की ओर पार्ट 14 में, और एग्जाम्पल 14 में कुछ और इंटरेस्टिंग सीखेंगे। तो एग्जाम्पल 14 में यहाँ पे देखिए, solve these queries using V lookup. So V lookup की मदद से आपको ये क्वेरी सॉल्व करनी है, और vlookup में हम एरे का इस्तेमाल करने वाले हैं, राइट। यहाँ पे ये आंसर ऐसे नहीं आएगा, एरे के साथ ही आएगा। अब ये कैसे आएगा मैं आपको ज़रूर दिखाना चाहूँगा। अब है क्या प्रॉब्लम ये पहले सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन वन, क्वेश्चन टू और क्वेश्चन थ्री, छोटे छोटे क्वेश्चन है, समझ में आएगा आपको। क्वेश्चन एकदम सिंपल है कि ये फर्स्ट नेम यहाँ पे अलग लिखा गया है, ये लास्ट नेम यहाँ पे अलग लिखा है और उसकी टोटल सैलरी यहाँ पे लिखी गई है। तो अब चाहते क्या है कि जो इंटर मतलब डेटा हमें चाहिए इस तरह से इंटर चाहिए डेटा। यहाँ पे देखिए अगर रवि स्पेस वर्मा करके मैं एंटर करूंगा तो रवि स्पेस वर्मा, तो भी ये इसके सामने जो डेटा लिखा गया है रवि स्पेस वर्मा के सामने, वो यहाँ पे आपको दिखाई देना चाहिए, रवि स्पेस वर्मा के सामने जो डेटा। या हम रवि वर्मा को ऐसे लिखेंगे, यहाँ पे राजेश कुमार लिखा गया है, राजेश कुमार मतलब स्पेस हटा दिया है। अगर आप इसमें रवि वर्मा भी लिखोगे तो भी चलेगा, स्पेस हटा दिया है। यहाँ पे स्पेस दिया तो भी रिजल्ट आना चाहिए उसके सामने का। यहाँ पे स्पेस नहीं दिया, राजेश कुमार कहाँ गया, राजेश कुमार ये रहा, स्पेस नहीं दिया तो भी उसके सामने का रिजल्ट आना चाहिए। और यहाँ पे दो अलग अलग जगह पे लुकअप वैल्यूज़ डाली गई है तो भी उसका यहाँ पे रिजल्ट आना चाहिए। तो दो अलग अलग जगह पे रिजल्ट वैल्यूज़ डाली है तो रिजल्ट कैसे आएगा, ये कैसे आएगा और ये कैसे आएगा, ये भी हमें देखना है। हमने दरअसल इसके बारे में तो देखा था, तभी हमने सपोर्ट कॉलम का हेल्प लिया था, लेकिन अभी सपोर्ट कॉलम के बिना हेल्प लेके हम भी कर सकते हैं। इसके लिए हमें चूज़ यूज़ करना पड़ेगा और थोड़ा सा एरे का यहाँ पे काम है। तो चलिए हम इसे कर लेते हैं। सबसे पहले हम vlookup के अंदर आ, कैसे चूज़ फार्मूला यूज़ करके इसे सॉल्व कर पाएंगे ये हमें देखना है, क्योंकि हमें यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा कि भाई कौन सा नया टेबल वर्चुअली क्रिएट होता है। चूज़ फार्मूला, चूज़ फार्मूला आपको हेल्प करता है नया वर्चुअल टेबल बनाने के अंदर vlookup जब आप तैयार करेंगे तब उसके लिए। तो चलिए लेट्स बिगिन। यहाँ पे देखिए, ध्यान से देखिए मैं क्या कर रहा हूँ। रवि वर्मा, ये दो अलग अलग कॉलम में मुझे पता है। मैं यहाँ पे vlookup formula ले रहा हूँ। Vlookup formula लेने के बाद मेरे पास लुकअप वैल्यू है ये वाली, राइट, एच सिक्स मेरी लुकअप वैल्यू है, डन, कॉमा। टेबल एरे मेरे पास ये टेबल एरे जो दिखाई दे रहा है वो नहीं लेना है। चूज फार्मूला से हमें वर्चुअल टेबल तैयार करना है। अब कैसे होगा वर्चुअल टेबल मैं आपको बताता हूँ। चूज फार्मूला मैंने यहाँ पे लिया, मैंने यहाँ पे करली ब्रेसेस दिया वन कॉमा टू। अब यहाँ पे मेरे पास तीन कॉलम है, लेकिन मैं दो ही क्यों ले रहा हूँ, दो ही कॉलम क्यों ले रहा हूँ? क्योंकि आखिरकार रवि वर्मा का एक कॉलम मुझे बनाना है, रवि और वर्मा का ये दोनों का ए बी का एक कॉलम मुझे बनाना है। ध्यान से सुनिए मैं क्या कह रहा हूँ, क्योंकि आप देखोगे तो हमें क्या करना है, यहाँ पे रवि वर्मा कंबाइन में लिखना है सर्च में, लुकअप वैल्यू में। तो ये कंबाइन में लिखा गया तो हमारे हिसाब से ए और बी का डेटा का एक ही कॉलम है, ए और बी के डेटा का एक ही कॉलम है, और सी कॉलम में लिखा हुआ जो डेटा है उसका दूसरा कॉलम है। मतलब हमारा जो वर्चुअल टेबल चूज में बनता है, चूज के लिए मैंने पहले भी एग्जाम्पल में बताया, वर्चुअल टेबल एक नया टेबल आपके लिए बना रहा है, वो यहाँ पे बस vlookup के अंदर ही बनेगा, वो अलग सा नहीं बनेगा, वर्चुअल टेबल इसलिए हम उसे बोल रहे हैं। तो यहाँ पे वन कॉमा टू ये दो ही कॉलम हम मेंशन करेंगे। पहले कॉलम के अंदर वन के अंदर क्या देना है वो हमें यहाँ पे इंडेक्स नंबर के बाद कॉमा करके मेंशन करना है। तो पहले कॉलम के अंदर हमें ये वाला रेंज पूरा चाहिए, ये दिखाई दे रहा है, ये वाला फर्स्ट वाला जो रेंज है ये एज इट इज चाहिए। ओके, ए टू से लेकर ए फिफ्टीन तक रेंज हमें चाहिए, ये पहले कॉलम के अंदर का रेंज है, ये हमें पता है। और इस रेंज के साथ एंड करेंगे हम। ध्यान से देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, इस रेंज के साथ एंड का यूज़ क्या होता है हमने पहले भी जाना है। एंड मतलब ज्वाइन करना। इस रेंज के साथ हम ज्वाइन करेंगे, लेकिन हम ज्वाइन करते समय बीच में एक स्पेस रखेंगे। अब मैं स्पेस क्यों रख रहा हूँ आपको पता चलेगा, क्योंकि रवि और वर्मा के अंदर स्पेस है गाइज। रवि और वर्मा, रवि का जो कॉलम है और वर्मा का जो कॉलम है, उस दोनों के बीच में रवि वर्मा यहाँ पे जो लुकअप वैल्यू में लिखा है हमने, उसमें स्पेस है यहाँ पे लिखा हुआ रवि वर्मा में। तो इसीलिए हमने यहाँ पे जब दो कॉलम ज्वाइन कर रहे हैं हम, तो उसमें भी हम स्पेस ऐड करेंगे और एंड ऐड करेंगे, राइट। तो देखिए A one to A fifteen, A two to A fifteen and space दे दिया मैंने, और सेकेंड वाले कॉलम को ज्वाइन कर दो इसके साथ। ये दोनों ज्वाइन हो रहे हैं, ये एरे के अंदर ही ज्वाइन होगा, एक के बाद एक वैल्यू एरे के अंदर ही ज्वाइन हो सकते हैं, आपको पता है। हम इसे कंट्रोल शिफ्ट एंटर करने वाले हैं, ऑफकोर्स एरे है इसलिए। तो ये पहले हो गया एक कॉलम, अब हमारा ये दो कॉलम का मिलके ये हो गया एक नंबर का कॉलम। ये देखिए एक नंबर कॉलम, ये पूरा रेंज हमने दे दिया, वैल्यू वन दिख रहा है ना, चूज में वैल्यू वन हमारा ये पूरा हो गया। अगर आप इसे चेक करेंगे बाद में तो ये वैल्यू वन ही रहेगा पूरा पूरा, मैं आपको दिखाऊंगा। कॉमा करो, अब जब कॉमा करेंगे तो हमारी बारी आती है वैल्यू टू एंटर करने की। वैल्यू टू में आपको हमारे पास ये कॉलम है पूरा का पूरा, राइट। वैल्यू टू भी मिल गया हमें, तो चूज फॉर्मूला यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अभी हमारे पास दो कॉलम मिल गया हमारे चूज चूज फॉर्मूले में, दो कॉलम, एक नंबर एक कॉलम ये है जो कि स्पेस के साथ रवि और सिंह या रवि वर्मा जो भी नाम है ना यहाँ के, वो स्पेस के साथ आने वाले, और दूसरा कॉलम तो बस टोटल सैलरी का है। कॉमा कीजिए, कॉलम इंडेक्स नंबर कितना, आपको उस कॉलम इंडेक्स नंबर दो आएगा और जीरो, क्योंकि हमारे पास दो ही कॉलम है चूज़ के अंदर। याद रखिए चूज़ फॉर्मूला में दो ही कॉलम है, तीन नहीं है अभी, ये वर्चुअल टेबल है यहाँ पे। अगर आप चाहिए तो ये चूज़ फॉर्मूला को सिलेक्ट करके एफ नाइन करके देखिए, ये चूज़ फॉर्मूला को प्रॉपरली सिलेक्ट कीजिए, एफ नाइन प्रेस कीजिए। Now will check it out. अभी आपको पता चल जाएगा कि चूज़ फॉर्मूला काम कैसे कर रहा है। Look at there guys, you will find out Ravi and Singh के बीच में you will see the space, Ravi and Singh के बीच में यहाँ पे स्पेस है। उसके बाद उसके आगे जो वैल्यू दिखाई दे रही है आपको, लुक एट there also, तो यहाँ पे रवि और सिंह में से स्पेस तो आ ही रहा है, लेकिन उसके आगे जो वैल्यू आ रही है सेकेंड कॉलम की वैल्यू है वो है टोटल सैलरी की। रवि और वर्मा के बीच में स्पेस आ रहा है, उसके आगे जो वैल्यू आ रही है वो है नेक्स्ट कॉलम की। रवि तिवारी के बीच में स्पेस आ रहा है, दिखाई दे रहा है, तो ये एक कॉलम बन रहा है आपके लिए, एक वैल्यू बन रही है दोनों मिलके, और आगे जो वैल्यू आ रही है वो नेक्स्ट कॉलम की है। एफ नाइन प्रेस करके मैंने आपको दिखाया, ये काम कर रहा है चूज। ये वर्चुअल टेबल है यहाँ पे, देखिए ना आप एफ नाइन प्रेस करके आपको पता चल रहा है ये टेबल आपका नया बन रहा है, पहला कॉलम दूसरा कॉलम, जो टेक्स्ट है वो इन्वर्टेड कॉमा में आ रहा है, आपको उस नंबर है तो इन्वर्टेड कॉमा नहीं आ रहा है, उसके लिए इतना ही है। और कंट्रोल जेड कर देता हूँ, मैंने एफ नाइन करके दिखाया आपको। फाइनली vlookup हो गया है, लेकिन इसे एंटर करने से रिजल्ट नहीं आएगा, एरर आ जाएगा। आप बोलोगे क्यों? क्योंकि ये एरे मैंने पहले ही बोला था, कंट्रोल शिफ्ट एंटर कीजिए तभी आपको रिजल्ट मिलेगा। अब ये रवि वर्मा लिखिए या यहाँ पे रवि सिंह लिखिए, लेकिन स्पेस होना ज़रूरी है उसके बीच में, राइट। रवि सिंह लिखेंगे तो भी चलेगा, रवि वर्मा लिखेंगे तो भी चलेगा, स्पेस होना ज़रूरी है। उसके सामने जो वैल्यू है वही vlookup आपको शो करेगा। वाओ, चूज फॉर्मूला बहुत ही इंटरेस्टिंग काम करता है, आपको वर्चुअल टेबल देता है। और कंट्रोल शिफ्ट एंटर यानी एरे एरे जब आप करोगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि भाई ये आ रहा है ब्रैकेट में, दिखाई दे रहा है ना, curly braces, look at there, curly braces आ रहा है, यानी कि ये ब्रैकेट में है तो ये एरे है। अब आपको आइडिया तो आ चुका है कि करना क्या है इस फॉर्मूला के लिए, तो आप इसके अंदर भी वही लॉजिक अपना सकते हैं। मैं दिखाता हूँ क्या लॉजिक है दोबारा, ये फटाफट हो जाएगा क्लियर आपको। Vlookup, this is our lookup value, लेकिन यहाँ पे स्पेस नहीं, इतनी बात याद रखनी है। कोमा, ऑफकोर्स यहाँ पे हमें अभी वर्चुअल टेबल तैयार करना है, ये हमें पता है। ओके, तो हम यहाँ पे चूज़ फॉर्मूला को ले लेंगे, दोबारा चूज़ फॉर्मूला यहाँ पे लिया। चूज़ फॉर्मूला के अंदर हम जाएंगे पहले इंडेक्स की तरफ। इंडेक्स में हम देंगे, मेंशन करेंगे करली ब्रेसेस के अंदर वन और टू, दो ही कॉलम हमें लेने हैं, तीन कॉलम है, इसके दो कॉलम में हम कन्वर्ट कर रहे हैं नया वर्चुअल टेबल के लिए। कॉमा वैल्यू, पहले टैब पहले कॉलम के लिए वैल्यू ढूंढ रहे हैं हम, ये ये सीरीज सिलेक्ट करेंगे और इसके साथ विदाउट स्पेस एंड करके ये वाला बाइंड कर देंगे। देखिए अभी मुझे यहाँ पे विदाउट स्पेस डायरेक्टली करना है तो मैंने इन्वर्टेड कॉमा में स्पेस नहीं दिया बीच में, बिल्कुल ही नहीं दिया। तो आप डायरेक्टली एंड करके उसे बी टू से बी फिफ्टीन करिए इस तरह से, राइट, एंड करके कीजिए। और कॉमा नेक्स्ट वाला कॉलम जो है ये है, ये हमारे दो कॉलम बन गए। अब आप इसे ब्रैकेट क्लोज करके चूज़ को देखना चाहते तो रिजल्ट देखिए, वर्चुअल टेबल का रिजल्ट। एफ नाइन प्रेस कीजिए बस, रवि तिवारी दिख रहा है, उसकी वैल्यू आ रही है, सबकी वैल्यू आ रही है इस तरह से। ओके, गॉट इट, सबकी वैल्यू पहले कॉलम में आपको ये पता चला है। कंट्रोल जेड करता हूँ मैं, और यहाँ पे मुझे एक काम करना है अभी, वो है कि मुझे यहाँ पे लगाना है कोमा और column index number two comma zero, V lookup हो गया फिनिश, और कंट्रोल शिफ्ट एंटर जो आपको रिजल्ट देगा। राजेश कुमार जो रिकॉर्ड है उसके सामने जो रिकॉर्ड है वो मिल रहा है आपको, और वही मिलेगा, आप नाम चेंज करके देखोगे तो भी मिलेगा। अब तीसरा है कि भाई रवि और पांडे अलग अलग कॉलम में लिखा है, ये क्वेश्चन आपको पूछा गया इंटरव्यू में, तो आप क्या करोगे? तो मैंने ऑलरेडी फॉर्मूला लिखा है और उसके अंदर ये तरकीब यूज़ की है। आप चाहिए तो इसे खुद से सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हैं। वही चीज़ है, इन दोनों को बाइंड किया है। चलो इसे मैं करके भी दिखाता हूँ क्योंकि आपके मन में कोई सवाल ना रहे। इज इक्वल टू, आप भी ट्राई कीजिए, लेकिन इसे V lookup, okay, V lookup lookup value, ये रहा lookup value, right. Lookup value के बाद हम यहाँ पे करेंगे एंड, गाइज लुकअप वैल्यू के बाद यहाँ पे करेंगे हम एंड, और ये वाली वैल्यूज़ हम ज्वाइन करेंगे इसके साथ, क्योंकि एंड करना है ना, इन दोनों को ज्वाइन करेंगे तभी तो ना सोल्यूशन मिलेगा हमें इसका, तभी तो सोल्यूशन मिलेगा, राइट। तो यहाँ पे लुकअप वैल्यू और इस तरह से मैंने दिया। अब यहाँ पे मैं टेबल एरे, ओके, और टेबल एरे के अंदर हम क्या करेंगे, टेबल एरे के अंदर हमें ये नया वर्चुअल टेबल यहाँ पे चूज़ करना होगा। चूज़ का, चूज़ में हम देंगे कोमा वन टू, दो ही कॉलम हमें चाहिए, तो हमने यहाँ पे दे दिया उसका इंडेक्स नंबर कॉलम का। फिर वैल्यू वन में हम ये लेंगे एंड करके हम इसी को दोबारा लेंगे, सेम है, क्लियर, राइट। और अब हम कोमा करेंगे। अब कोमा के बाद हमारे पास आती है नेक्स्ट वैल्यू कॉलम की, तो ये आएगी, और फिर ब्रैकेट क्लोज, चूज फार्मूला ख़त्म, और दो नंबर में जो वैल्यू वो चाहिए, और ये vlookup भी यहाँ पे काम करेगा, लेकिन मैंने कंट्रोल शिफ्ट एंटर नहीं प्रेस किया था, आ गया। तो आप इसे चेंज करो, आ जाएगा। यहाँ पे आपको ये डेफिनेटली समझा होगा vlookup काम कैसे करता है, राइट गाइज, ग्रेट। तो ये था पार्ट नंबर 14। अब बढ़ते हैं एग्जाम्पल नंबर 15, यानी कि हमारा लास्ट एग्जाम्पल। पार्ट 14 के बाद अब बारी है पार्ट 15 की, और आखिरी पार्ट है, और आखिरी पार्ट आप देख रहे हो तो आप तो मास्टर बन ही गए दोस्तों, राइट। तो जैसे कि मैंने कहा कि हम इसमें सीखने वाले vlookup में हम एम I S report create करना। मैंने एक एम I S report create किया, आपके सामने है। मेरे पास Delhi branch, Mumbai branch, Pune branch और नागपुर ब्रांच का ईयर 2017 और 2020 का रिकॉर्ड है। अगर मैं कंपेयर करना चाहता हूँ 2019 के साथ तो 19 आ चुका है, 18 के साथ 17 का रिकॉर्ड कंपेयर करना चाहता हूँ ईयर 2020, या फिर मैं चाहता हूँ ईयर 2018 यानी कि 2018 का 2020 के साथ कंपेयर करना चाहता हूँ, 2019 का 2020 के साथ कंपेयर करना चाहता हूँ। मैं यहाँ पे भी ईयर चेंज कर सकता हूँ, मतलब ब्लू वाला जो चार्ट दिख रहा है इसका भी ईयर मैं चेंज कर सकता हूँ, और ये ऑरेंज वाला चार्ट जो दिख रहा है आपको उसका भी ईयर चेंज होते हुए आपको दिखाई देगा। तो आपको ये बहुत ही सिंपल तरीके से करना है और उसके लिए आपको vlookup का इस्तेमाल करना है। तो चलिए, अब मैंने डेमो तो मतलब ट्रेलर तो दिखा दिया, अब आपको करना क्या है, इसके बैक एंड में क्या है, क्योंकि जब भी आप एम I S report या ऐसा कुछ प्रेजेंटेशन बनाते हो तो बैक एंड में बहुत कुछ रहता है, जो कि हमारा vlookup वगैरह है यहाँ पे। तो इसी को एक्सप्लेन करते हैं। इस चार्ट को हम रख देते हैं साइड में, इसके अलावा हम दूसरा एक चार्ट बनाएंगे इसी की तरह, वो कैसे बनाए वो हम जानेंगे। चाहिए तो मैं इसे कर देता हूँ डिलीट, क्योंकि ज़रूरी नहीं है हम बनाने वाले हैं, तो इसको भी हम डिलीट कर देते हैं, इस, इस बॉक्स को भी हम डिलीट करते हैं। सारी चीज़ें हम यहाँ से डिलीट करके हम फिर से दोबारा देखेंगे कि हमने किया क्या है इस चीज़ों के लिए, राइट। तो वो आपको समझ में आ जाएगा कि भाई मैंने क्या क्या फॉलो किया था। तो ये ब्लैंक डेटा आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा, तो अच्छी बात है। तो सबसे पहले मैं करूँगा क्या, सारे फॉर्मूलाज मैंने यहाँ से कर दिए, डिलीट हटा दिए हैं थोड़ी देर के लिए। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा मैं आपको बताता हूँ। आपको यहाँ पे इस तरह से डेटा लिखा गया है, आपको ईयर 17 और 18, 19 और 20 का रिकॉर्ड दिया गया हर एक ब्रांच का। आपको कंपैरिजन के लिए चार्ट बनाना है तो आप क्या करोगे, सबसे पहले आप ईयर जो होता है आप दोनों में से एक, एक दो ईयर यहाँ पे ले लो, कॉपी पेस्ट कर लो। सबसे पहले कोई भी दो ईयर ले लो, हम इसे डायनेमिक बनाएंगे, कैसे मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे ईयर चेंज करते ही मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे 17 है, इसकी जगह अगर मैं 19 करूँ, 20 करूँ, या यहाँ पे भी 19 20 कुछ भी करूँ, अलग 17 भी करूँ, तो यहाँ पे उससे रिस्पेक्टिव डेटा जो है वो यहाँ पे दिखाई दे।
तो इसके लिए हम पहले vlookup का यूज़ करेंगे और डेटा पहले पुल करेंगे हमारे इस टेबल में से। ये जो टेबल यहाँ पे है, ये पूरा का पूरा टेबल है, इसमें से डेटा हम यहाँ पे लेके आएंगे। तो उसके लिए हम करेंगे क्या, सिंपल है, आपको पता है vlookup का फॉर्मूला हमें देना पड़ेगा। हमारी लुकअप वैल्यू है ये दिल्ली में पड़ी हुई है, राइट। दिल्ली लुकअप वैल्यू हमारी दिल्ली के अकॉर्डिंग हमें डेटा लेना है। कॉमा, हम इसमें क्या फिक्स करेंगे ये भी जानेंगे। पहले टेबल एरे देखिए क्या है, पूरा टेबल है, गुड। अब हमारे पास कॉलम इंडेक्स नंबर की बारी आती है। अब मैंने जो कि बोला आपको कि कॉलम इंडेक्स नंबर हमें इन दोनों कॉलम में ही बदलने हैं, तो मैं यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर वन टू ऐसा कुछ भी लिख के नहीं चलेगा, या कॉलम फार्मूला देख के भी नहीं चलेगा। यहाँ पे हमारा मैच फार्मूला ही काम करेगा जिसको हमने सीखा था ऑलरेडी। तो मैच फार्मूला यहाँ पे लेंगे, किसके अंदर, कॉलम इंडेक्स नंबर के अंदर मैच फार्मूला ले रहे हैं हम, और ये मैच फार्मूला आपको इस जगह पे जो भी वैल्यू रहेगी उसका इंडेक्स नंबर बताएगा ऑफकोर्स, राइट। तो मैं यहाँ पे इसे सिलेक्ट करूँगा एच टू को और इस रेंज में फाइंड आउट करेंगे हम ब्रांच से लेकर, देखिए ब्रांच से इधर तक क्यों, क्योंकि हमारा टेबल एरिया इतना बड़ा है। तो इसका कॉलम नंबर वन है, इसका टू थ्री फोर एंड फाइव, तो ऑटोमेटिकली वो डिटेक्ट करेगा यहाँ पे जो भी वैल्यू लिखी है उसका कॉलम इंडेक्स नंबर वो बताएगा। वहाँ पे सेवनटीन अभी लिखी है फिलहाल, कब एटीन भी कर सकते हैं आप, वहाँ पे नाइनटीन ट्वेंटी कुछ भी कर सकते हैं, वैल्यू चेंज कर सकते हैं। तो मैच क्या करेगा अब देखेंगे आप, मैच अभी एफ नाइन करो उसका नंबर क्या बता रहा है, कॉलम इंडेक्स नंबर दो बता रहा है क्योंकि ईयर 2017 के अकॉर्डिंग है। अगर मैं यहाँ पे 18 करूँ तो उसके अकॉर्डिंग आ जाएगा, 19 करूँगा तो उसके अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग शो करेगा, ठीक है। कॉमा Range Lookup हमें चाहिए, यहाँ पे रेंज लुकअप हमने ले लिया है zero, range lookup exact match के लिए जीरो। तो vlookup formula तो हो गया, लेकिन ये vlookup ड्रैग कर सकते हैं क्या हम? नहीं कर सकते अभी ड्रैग, ड्रैग करेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो पहला जी थ्री को फिक्स करना पड़ेगा, लेकिन जी थ्री कैसे फिक्स करेंगे? ये वाला फिक्स चलेगा क्या? यानी दोनों साइड डॉलर साइन दिया मैंने, जी को भी डॉलर साइन, थ्री को भी डॉलर साइन, नहीं चलेगा गाइज। इसे ज़रा ध्यान से समझिए। ये इसलिए नहीं चलेगा क्योंकि आपको दिल्ली से मुंबई, पुणे और नागपुर में आना है जब आप वर्टिकल फार्मूला को ड्रैग करोगे तो ये नहीं चलेगा क्योंकि आपको नीचे स्क्रॉल करना है। तो तीन का डॉलर साइन तो नहीं चलेगा क्योंकि तीन का चार करना है हमें, राइट। तो तीन का डॉलर साइन आप हटा दो, आप एक तो बैक स्पेस करो या एफ फोर प्रेस करके पता है आपको आगे जा सकते हैं। तो मैंने तीन का तो डॉलर साइन हटा दिया, आपको दिख रहा है। नेक्स्ट क्या है, अभी तीन का डॉलर साइन हटा दिया, लेकिन जी को डॉलर साइन रखना ही नहीं रखना है, जी को रखना है क्योंकि जब आप हॉरिजॉन्टल ड्रैग करोगे तो जी कॉलम से दिल्ली से आगे एच कॉलम में नहीं आना है, तो जी को डॉलर साइन यहाँ पे ज़रूर रखिए। याद रखिए यहाँ पे कॉलम चेंज नहीं हो रहा है, बस रो चेंज हो रहा है, इसलिए रो का मैंने डॉलर साइन हटा दिया। इस रेंज को पूरा का पूरा डॉलर साइन आएगा, डॉलर साइन यानी कि एफ फोर, मैंने एफ फाइव प्रेस किया गलती से, ओके एफ फोर आप देख सकते हैं यहाँ पे डॉलर साइन आ चुका है। अब एच कॉलम के साथ क्या होगा, मतलब एच कॉलम में हमें क्या करना पड़ेगा मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे मैं एफ फोर अगर प्रेस करता हूँ तो ये पूरा फिक्स हो जाएगा, लेकिन इसे हमें राइट में ड्रैग करना है, नीचे तो ड्रैग नहीं करना है। तो इसमें यहाँ पे जी के अलावा, मतलब जी में जैसा था उसके उल्टा करेंगे, जी में जी कॉलम फिक्स था, एच में एच कॉलम फिक्स नहीं रहेगा, रो फिक्स रहेगा, क्योंकि रो नंबर टू में ही ये 17 और 18 लिखा गया है। आप देखेंगे तो रो नंबर टू में ये 17 18 नीचे नहीं है, तो रो नहीं बदलना चाहिए। तो रो को फिक्स करने के लिए डॉलर साइन रो को ही दे दो, यहाँ पे कॉलम को मत दे दो। याद रखिए ये फिक्स रेफरेंस बहुत ही कमाल की चीज़ है और यहाँ पे तो पूरा फिक्स करना है आपको, राइट। ए वन से लेकर ई वन ये पूरी रेंज यहाँ पे फिक्स हो जाएगी, रेंज तो पूरी फिक्स रहेगी। आप इसे ऐसे ड्रैग करो, आप इसे ऐसे ड्रैग करो, रिजल्ट तो आपको मिलने वाला है। ईयर 2017 का रिकॉर्ड आ रहा है। अगर आप चाहते इसे ईयर ट्वेंटी नाइनटीन का रिकॉर्ड यहाँ पे, तो 2019 का रिकॉर्ड यहाँ पे आ रहा है। अभी 2019 का रिकॉर्ड यहाँ पे पुल होके आ रहा है क्योंकि मैच अपना काम कर रहा है और मैच है, इसीलिए कॉलम इंडेक्स नंबर डायनेमिक बना है, जो कि ऊपर की वैल्यू के ऊपर डिपेंड है, डायनेमिक बना है, राइट। तो एम आई एस रिपोर्ट के लिए हमें इस तरह से कुछ चाहिए कि ये वैल्यूज़ डायनेमिक चाहिए, लेकिन ये वैल्यूज़ हमें क्या करनी है कि डायनेमिक और बनानी है, तो हमें डेवलपर टैब की ज़रूरत है। अब डेवलपर टैब आप पहली बार अगर देख रहे हो यहाँ पे मेरे एक्सेल में, आपके एक्सेल में नहीं दिख रहा है आपको, so don't worry, right click कीजिए टैब के ऊपर, कस्टमाइज द रिबन। याद रखिए कस्टमाइज द रिबन. बहुत सारे लोगों को डेवलपर टैब भी लाना नहीं पता होता है, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ, जिनको पता है वो लोग आगे भागिए, मतलब भगाइए <laughs> ओके। तो यहाँ पे डेवलपर टैब को आपको चेक रखना है, डेवलपर टैब पे चेक रखिए और ओके। डेवलपर टैब कैसे लाया, राइट क्लिक कस्टमाइज रिबन में ये बॉक्स आता है, इसमें डेवलपर टैब मेरा चेक है रिबन को कस्टमाइज करने के लिए। और इसके अंदर आप आएंगे इंसर्ट में, इंसर्ट में ये वाला बॉक्स लेता हूँ, यहाँ पे आपको कॉम्बो बॉक्स मिलेगा, जिससे आप क्लिक करोगे तो ऐसे बॉक्स मिलेगा। लिस्ट भी ले सकते हैं, कॉम्बो बॉक्स भी ले सकते हैं, लेकिन लिस्ट में कैसे कि सारे नाम एक साथ दिखाई देंगे। अब कॉम्बो बॉक्स के लिए मैंने क्या किया, यहाँ पे एक लिस्ट बना के रखी है, यही जो लिस्ट है उसे वर्टिकल मैंने यहाँ पे टाइप करा है बस। अब ये लिस्ट इस कॉम्बो बॉक्स के ऊपर राइट क्लिक करना है। देखिए कॉम्बो बॉक्स डेवलपर टैब से ड्रॉ किया है, developer insert combo box click and drag, आपको जितना बड़ा चाहिए उतना ड्रॉ कर सकते हैं आप, मैंने छोटा ड्रॉ किया इतना। आप इसे राइट क्लिक कीजिए, यहाँ पे फॉर्मेट कंट्रोल करके एक ऑप्शन आ रहा है, फॉर्मेट कंट्रोल, इस पर क्लिक करना है। जब आप उस कॉम्बो बॉक्स पे राइट क्लिक करते हैं, इसमें इनपुट रेंज में आपको ये रेंज देनी है। देखिए इनपुट रेंज में मैंने क्या दिया है, आप ज़रा ध्यान से देखिए। इनपुट रेंज, इनपुट रेंज में मैंने दिया है ईयर, कौन सा ईयर, 17, 18, 19, 20 सारे। और सेल लिंक में यहाँ पे कर्सर रखिए, सेल लिंक में कर्सर रखिए और आप यहाँ पे कहीं पे इसका सेल लिंक कीजिए, ब्लैंक सेल में कहीं पे भी एक लिंक कीजिए। मैंने यहाँ पे ऊपर ऑलरेडी एक ब्लैंक सेल उसके लिए रखा है, तो यहाँ पे मैंने ब्लैंक सेल उसको लिंक कर दिया एच वन में। इससे होगा क्या, मैं आपको दिखाता हूँ। सिंपली जब कभी भी आप इस कॉम्बो बॉक्स को हिट कर देते हो, मतलब चेंज करते हो उसके, ओके करो पहले, इसके अंदर कुछ भी वैल्यू आप चेंज करते हो तो वहाँ पे वन ईयर है तो इसका नंबर वहाँ पे बताएगा, two great, three great, four great. अब इस कॉम्बो बॉक्स को एक बार डुप्लीकेट कीजिए, कंट्रोल डी कंट्रोल डी, और इसको यहाँ पे इस साइड रख दीजिए, चलेगा। इसको राइट क्लिक कीजिए, फॉर्मेट कंट्रोल, और बस इसमें एच वन की जगह यहाँ पे एच टू कर दीजिए, एच वन की जगह, और इसे भी ओके कीजिए। देखिए मैंने एच वन की जगह, सॉरी एच टू नहीं, I one कीजिए, मतलब आगे का कॉलम लीजिए। अब यहाँ पे आप कुछ सिलेक्ट करते हो, ग्रेट, समझ में आप, आपने यहाँ पे सिलेक्ट किया 19 तो उसका नंबर बता रहा है, यहाँ पे आपने सेवनटीन सेलेक्ट किया तो उसका नंबर यहाँ पे बता रहा है। तो ये नंबर अगर आ गया तो ये वैल्यू जो हमने मैन्युअली टाइप की है यहाँ पे, इसको हम इंडेक्स की जगह इंडेक्स यूज़ करेंगे, मतलब यहाँ पे इंडेक्स, ये है हमारा एरे, इतना ही ले लेंगे एरे क्योंकि हमारे पास इतने में ही वैल्यू है। ये हमारा एरे, ध्यान से देखिए, इंडेक्स के लिए array B one to E one लिया है क्योंकि इसमें हमें ढूंढना है कॉमा रो नंबर या कॉलम नंबर वो पूछ रहा है। रो नंबर में तो वैल्यू हमारी है ही नहीं है, हमारी कॉलम नंबर में वैल्यू है, तो हम कॉलम नंबर देंगे ये और एंटर करेंगे। तो अभी आपको दिख रहा है कि वन टू थाउजेंड सेवनटीन यहाँ से सिलेक्ट किया, एटीन तो एटीन यहाँ पे आ रहा है। अगर आप नाइनटीन सेलेक्ट करते हो तो नाइनटीन यहाँ पे आ रहा है। वाह, वेरी गुड। अब यहाँ पे भी वैसे करते हैं, देखिए इंडेक्स सेम फॉर्मूला, ये है हमारा एरे, राइट, कॉमा, उसके बाद हमारे लिए रो नंबर बिल्कुल नहीं है ज़ीरो, और कॉलम नंबर हमारे पास ये है, ये कॉलम नंबर ही ढूंढ रहे हैं ना, इसमें हम कॉलम नंबर ढूंढ रहे हैं, तो उसका जो भी कॉलम है वो नंबर यहाँ पे पिक होगा, उसके हिसाब से हमारा रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ पे 19 है, यहाँ पे 19 दिखाई देगा, यहाँ पे आप 20 करते हो 20 दिखाई देगा। ग्रेट गाइज, हो गया। अब तो आप समझ गए होंगे मैंने क्या किया। और इसके पीछे आपको थोड़ा सा वाइट कलर दे देना है, यहाँ पे जाकर आप ऐसे वाइट कलर दे दीजिए यहाँ से, बस। अब यहाँ पे आपको करना क्या है कि इसको सिलेक्ट कीजिए और चार्ट इंसर्ट कीजिए। इंसर्ट में जाइए, एक सिंपल सा कॉलम चार्ट लीजिए, यहाँ पे इंसर्ट कर दिया, क्लस्टर कॉलम ले लिया मैंने। इंसर्ट में क्लस्टर कॉलम, चार्ट सिंपल है, इंसर्ट टैब में क्लस्टर कॉलम, कॉलम में क्लस्टर कॉलम में क्लिक कर देना है, बस। ओके गाइस, चार्ट आ गया, नीचे रखा। चार्ट का टाइटल डिलीट कीजिए। चार्ट में ये जो नंबर है उसे फिक्स करने के लिए, क्योंकि बार बार चेंज ना हो जाए, ये वैल्यू ज़ीरो टू टू थाउजेंड के बीच में हमें पता है, तो इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए, फॉर्मेट एक्सिस, ये करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि ये चार्ट नहीं तो क्या होगा, कम ज़्यादा होते रहेगा, कम ज़्यादा तो होना ही, लेकिन वो उसका साइज़ भी डिफरेंस आते रहेगा। तो इसके लिए साइज़ फिक्स करेंगे कि भाई मिनिमम वैल्यू हमारी ज़ीरो तक ही है और यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू टू थाउजेंड, जो वैल्यूज़ है वही हम यहाँ पे टाइप करके एंटर करेंगे, जो कि यहाँ पे आपको रीसेट नाम दिखाई देगा। एम एस रिपोर्ट में बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे रीसेट नाम आना चाहिए, जिससे चार्ट ऊपर नीचे होता नहीं है बार बार, मतलब चार्ट की वैल्यूज़ कम हो गई तो चार्ट का जो पोजीशन है वैसे रहता है, इधर उधर होता नहीं है, ऐसा है। तो यहाँ पे आपको ये ग्रिड लाइंस डिलीट करनी है, ये नंबर्स भी फिक्स किए, डिलीट करो। और आपको क्या करना है, ये लीजेंड जो नीचे दिया है मैंने, ये उसे ऊपर ला के रख देना है। ओके दैट्स इट, आपके पास चार्ट बन गया ऑलमोस्ट, एंड चार्ट को आपको थोड़ा सा नीचे रख देना है प्रॉपरली। तो अभी आप यहाँ से चेंज करोगे तो कुछ हो रहा है कि नहीं, 19 और 19 के साथ कंपेयर आएंगे करेंगे तो सेम ही आएगा, ईयर 17 और 19 का कंपेयर आ रहा है। तो एम आई एस रिपोर्ट तो हमारा बन गया। यहाँ पे vlookup से वैल्यू लिया, यहाँ पे इंडेक्स से वैल्यू यहाँ पे लिया, ये कॉम्बो बॉक्स ऐड किया और चार्ट भी ऐड करके हमने एक एम आई एस रिपोर्ट जनरेट कर लिया। और इसी तरह के एम आई एस रिपोर्ट अगर आपको बनाने सीखने हैं तो हमारा Learn More pro dot com पे एक एम आई एस का कोर्स है, एक्सेल एम आई एस का कोर्स आप देख सकते हैं, या फिर M I S plus power query का एक कंबाइंड कोर्स है जिसमें ये पावर क्वेरी भी आपको सीखने मिलेगा। अगर इस कोर्स को आप खरीदना चाहते हैं तो पहले ये देख लीजिए कि इस कोर्स में आप क्या सीखने मिलेगा। तो यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें इस कोर्स में आने वाली है। पाइवट टेबल तो कंप्लीट आने वाला है, साथ में इंफोग्राफिक चार्ट्स आने वाले, ट्रेंड चार्ट आने वाला है, मैप चार्ट आने वाला है, चार्ट विथ हाइपर लिंक आने वाला है, सी सॉ चार्ट है, M I S hyperlink with column and pie chart है, डैशबोर्ड से बहुत सारी चीज़ें और पावर क्वेरी के अंदर आपको ढेर सारे डेटा रिफाइन करने के टूल्स पढ़ाए जाते हैं। तो एक्सेल में मास्टर बना है, एम I S executive का जॉब अगर आपको चाहिए तो M I S plus power query का इस कोर्स को ज़रूर इनरोल कीजिए, क्योंकि इसमें मैंने बहुत मेहनत ली इस कोर्स को बनाने के लिए। Definitely you will become a master after learning this course. तो ये कोर्स में अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इनरोल कीजिए, ऑफर चल रहा है, जल्दी से इनरोल कीजिए। Learn more pro dot com की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है आपके लिए, और ढेर सारे और भी कोर्सेज है, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वो पैकेज भी आप वहाँ से खरीद सकते हैं। सो दैट्स इट. मैंने आपको बताया कि vlookup के अंदर भी एम I S report कैसे बनाते हैं, ये हमने कंप्लीटली जान लिया। ये कंप्लीट vlookup का एक बड़ा वीडियो मैंने आपके लिए बनाया दोस्तों। कैसे लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। कमेंट आपके मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे जितने भी चैनल उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, ऐसे ही कुछ लंबे से बड़े से वीडियो के अंदर आपको मास्टर बना के ही छोड़ूंगा दोस्तों। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.